Bulgasal korean drama एक नेटफ्लिक्स सीरीज है जिधर bulgasal का मतलब होता है एक मॉन्स्टर जो अमर है, मतलब कभी मर नहीं सकता। इसी वजह से अपने परिवार के मरने का बदला लेने के लिए bulgasal 600 साल उसकी तलाश में रहता है। सो bulgasal अपना बदला कैसे लेगा या फिर इतने साल के बाद बदला भूल जाएगा, ड्रामा देख के ज़रूर जाने। भले ड्रामा स्टार्टिंग में उतना इंटरेस्टिंग ना लगे, बट जैसे जैसे आगे देखेंगे तो सस्पेंस लेवल बढ़ता जाएगा, इसलिए ड्रामा ज़रूर पूरा देखें। सो ड्रामे की शुरुआत होती है मेन लीड से, जो बताता है कि इसी ज़मीन पे, मतलब इसी धरती पे 600 साल पहले मॉन्स्टर रहते थे जो इंसान को खाते थे, बट अब सारे मॉन्स्टर मर गए हैं सिवाय इसके, जिसे ना कोई मार सकता है और ना ही वो मर सकता है, क्योंकि bulgasal जो है, bulgasal के श्राप को तोड़ने के लिए 600 साल वो इसकी तलाश में था। फिर ड्रामा हमें 600 साल पहले ले जाता है, जहां कुछ लोग अपना गांव छोड़ के जा रहे होते हैं। उसमें से दो लोग मॉन्स्टर के बारे में बात करते रहते हैं। तभी देखते हैं कि वहाँ एक मॉन्स्टर इंसान को खा रहा होता है। ये लोग सब देख के डर जाते हैं, बट एक प्रेग्नेंट लेडी उसकी तरफ बढ़ती है और उस मॉन्स्टर को बोलती है मेरा बच्चा ले लो, बट वो मॉन्स्टर उसको खाने की बजाय चला जाता है। उस लेडी का हस्बैंड उसे चिल्लाता है कि क्या कर रही थी, तुम्हें भी खा लेता तो। बट वो बताती है कि ये बच्चे को श्राप दिया है, इसलिए जन्म नहीं होना चाहिए इसका, अगर जन्म हुआ तो bulgasal इसके ढूंढते ढूंढते हम सबको भी मार देगा। बट वो उसे शांत करवाता रहता है। रात में सब सोए रहते हैं। वो आदमी देखता है कि उसकी वाइफ नहीं है तो ढूंढने जाता है। वहां जाके देखता है कि उसकी वाइफ ने सुसाइड कर ली है। फिर सब गांव वालों में डर फैल जाता है ये देख के कि वो श्राप वाला बच्चा अपनी मरी हुई माँ से जन्म लिया है। तभी एक ओल्ड लेडी बोलती है कि ये बच्चे का जन्म नहीं होना चाहिए था, अब bulgasal इसका पीछा करता रहेगा। ये सब सुन के गांव वाले पूरा डर जाते हैं। वो बच्चे के हाथ में कट का निशान रहता है। फिर 10 साल बाद का दिखाता है जहां वही बच्चा गांव वालों से दूर रहता है एंड गांव वाले उसे देख के बुरा भला बोलते रहते हैं। तभी ये दोनों में से एक बोलता है कि मैं आता हूँ, रुको करके। थोड़ी देर बाद ये जाके उसे ढूंढता है, तभी उसके नाक से ब्लड आता है। इसका मतलब होता है कि bulgasal आसपास है। फिर वो देखता है कि पेड़ पे किसी ने उसकी बॉडी ऊपर खींचा। फिर ये पूरी गांव वालों को बताता है सब जो हुआ था। ऐसे ही हादसा गांव में हो ही रहा था। सबको शक था कि ये bulgasal का ही काम हो सकता है। तभी उस आदमी का बच्चा जाके उस बच्चे को मारता है और पूछता है तुमने ही bulgasal को बुलाया हो ना?
वो बच्चा डर के भाग जाता है। फिर जहाँ वो आदमी मरा था वहीं एक लेडी आके देखती रहती है। सुबह को गांव वाले देखते हैं कि bulgasal ने वो लोग के गांव में घुस के उसी आदमी की बीवी और बच्चे को मार दिया है। पूरा गांव वाला देख के डरा रहता है। तभी वो ओल्ड लेडी आके बोलती है कि bulgasal वो बच्चे की तलाश में यहाँ तक घुस गया है, जब तक उसे वो बच्चा नहीं मिलेगा तब तक वो हर एक का दरवाज़ा ठोकता रहेगा। फिर सब गांव वाले उस बच्चे को मारने के लिए उसके पीछे भागते हैं। फिर भागते भागते वो बर्फ़ में जाता है और पानी में गिर जाता है। बेचारा छोटा सा बच्चा गांव वाले की नफरत इतनी बर्दाश्त करता है। उस गांव में से बस एक ही आदमी उसको छुपके से खाना देता है, वो भी इसलिए क्योंकि उस बच्चे के बाप ने उसे एक बोतल शराब के लिए बेच दिया था। वो अपने बाप का हाथ भी पकड़ता है तो, तो उसका बाप उसे झिड़क के गिरा देता है। एंड ये सब वो पानी में डूबते डूबते सोचता है, तभी उसको कोई बचा लेता है एंड यहाँ वो आँख खोलता है। फिर अपने गुफा के बाहर जाता है तो उसे वही लेडी दिखती है। तभी फिर से गांव वाले आके उसका पीछा करते हैं, उसे चारों तरफ से घेर के मारने ही जाते हैं। तभी वो उस बच्चे को गले लगा लेती है और चाकू उसे लग जाता है। वो बच्चा रो रो के चिल्लाता रहता है। गांव वाले अब उसको मारने की ही जाते हैं। तभी दूसरा गांव का राजा आता है और पूछता है कि एक मासूम बच्चे को क्यों मार रहे हो। फिर वो ओल्ड लेडी आके पूरा बताती है bulgasal के बारे में, बट वो उसकी बकवास नहीं सुनता। राजा उस बच्चे को हल नाम देता है और उसे साथ ले जाता है। फिर ओल्ड लेडी चेतावनी भी देती है कि इसके साथ जो भी रहा है वो खून ही उगला है या फिर खून के आंसू ही रोया है। bulgasal का श्राप कोई नहीं हटा सकता जब तक ये बच्चा मर न जाए। बट राजा उसकी बात नहीं सुनता और चला जाता है। फिर ड्रामा हमें सत्रह साल बाद ले जाता है, जहां राजा किसी से अपने रिटायरमेंट की बात कर रहा होता है कि अगर रिटायर होऊंगा तो सारी जिम्मेदारी अपने बेटे हॉल को ही दूंगा। उसे सब बोलते हैं कि bulgasal का श्राप मिला है, बट देखा जाए तो दूसरे सब मॉन्स्टर उसे डरते हैं। राजा हॉल के साथ मिलके सारे मॉन्स्टर को मारता है। फिर वो लोग सब आखिरी मॉन्स्टर को मारने जाते हैं। वो मॉन्स्टर देवक्सिनी के जादू की वजह से सब सिपाही एक दूसरे को ही मारने लगते हैं। तभी हॉल उस मॉन्स्टर को भाला फेंक के मारता है, सब होश में आ जाते हैं। फिर वो मॉन्स्टर अपनी असली रूप में आके हॉल से लड़ता है। हॉल उसे मारता है। वो मरते वक्त बोलता है कि तुम्हारी आत्मा हमेशा याद रखूंगा और बदला लेके रहूंगा, बोल के मर जाता है। फिर हॉल अपनी जख्म की मरहम पट्टी करता है, तभी राजा आ जाता है। हॉल उनको बोलता है कि क्या मॉन्स्टर सही में बदला लेंगे मेरे अगले जन्म में, जिन्हें मैंने अभी मारा हूँ? राजा बोलता है अगले जन्म मेरा सगा बेटा बन के जन्म लेना, मैं रक्षा करूंगा तुम्हारी। फिर उसे सारी जिम्मेदारी लेने बोलता है, बट हॉल मना कर देता है और बोलता है मैं बस मॉन्स्टर सबको मारूंगा, एक आखिरी bulgasal मॉन्स्टर बचा है बस। राजा बोलता है bulgasal लोगों का खून पीता है और कभी मर नहीं सकता और न ही किसी ने उसको देखा है।
बस लोगों ने बातें बनाए हैं, इसलिए bulgasal को भूल जाओ। तभी एक आके बताता है कि हॉल का बच्चा जन्म लेते ही मर गया है एंड उसकी वाइफ हॉल को ही कोस रही थी कि तुम्हारे श्राप की वजह से ही हुआ है। हॉल अपने बच्चे को दफनाता है, तभी उसका बड़ा बेटा आता है जो बचपन से अंधा रहता है। वो बोलता है कि एक बार बच्चे को टच करने दो ताकि मैं उसे बाय बोल सकूँ आखिरी बार। फिर चलते चलते गिर जाता है। हॉल की तरफ हाथ भी बढ़ाता है बट हॉल उसका हाथ नहीं पकड़ता। उसे ओल्ड लेडी का श्राप याद आता है कि जो भी हॉल के साथ रहेगा वो खून के आंसू रोएगा। ये सोच के वो अपने रूम में जाता है जहां उसकी वाइफ उस पर हमला करती है। फिर पता चलता है कि राजा ने अपनी सगी बेटी की शादी हॉल से करवाई है। राजा की बेटी के पास पावर रहता है कि वो अगर किसी को टच करेगी तो उसका पास्ट देख सकती है। फिर हॉल उसे अपना हाथ देता है और बोलता है कि क्या दिख रहा है। वो उसके अतीत में वही लेडी को देखती है। हॉल बोलता है कि चलो bulgasal को मार के ये श्राप तोड़ते हैं ताकि उसका अंधा बेटा ठीक हो जाए। फिर वो लोग bulgasal की तलाश के लिए निकलते हैं। तभी देखते हैं कि वही गांव वाले एक बच्चे को मार रहे हैं उसकी बलि मॉन्स्टर को चढ़ाने के लिए। हॉल वो लोग को चिल्लाता रहता है। तभी वही ओल्ड लेडी आके बोलती है यही bulgasal को लेके आएगा इधर और हम सब मर जाएंगे। गांव वाले डर जाते हैं। हॉल बोलता है मैं bulgasal को मारने आया हूँ, अगर कोई रोकने की कोशिश किया तो सर कलंक हो जाएगा, बोल के चला जाता है। तभी गांव वाले सब सोल्जर पे हमला करते हैं ताकि वो लोग bulgasal को ना ढूंढ सके। लड़ाई में हॉल वही लेडी को देखता है तो उसके पीछे भागता है। उसको बोलता है तुम उस दिन नहीं मरी थी और नहीं उम्र बढ़ी है तुम्हारी, यानी तुम ही हो bulgasal. सभी सैनिक लोग उस लेडी पे हमला करते हैं, वो अचानक से गायब हो जाती है। हॉल लोग सब टेंट लगा के रुकते हैं। फिर रात में हॉल को उसी लेडी का सपना आता है तो उठ के देखता है उसका बेटा बोल रहा है कि फादर मुझे पसंद नहीं करते ना मेरी आंख की वजह से, मैंने कभी उनका फेस भी टच नहीं किया और ना ही कभी हाथ पकड़ा। उसकी माँ उसे समझाती रहती है। हॉल ये सब देख के bulgasal की तलाश में अकेले ही निकल जाता है कि जल्द से जल्द वो अपने बेटे को ठीक कर सके। वहाँ सैनिक के नाक से खून निकलने लगता है। फिर देखते हैं कि सामने से bulgasal आ रही है। देखने में वही लेडी लगती है। पूरे सैनिक लोग को मार के खून पीती है। हॉल वापस आके देखता है कि सब तहस महस हुआ है। फिर देखता है कि उसकी वाइफ ज़रूर जंगल की तरफ गई होगी तो जंगल में जाके ढूंढता है। यहाँ ये दोनों जाते रहते हैं, तभी bulgasal आ जाती है। फिर हॉल आके देखता है कि उसका बेटा आखिरी सांस ले रहा है और उसकी वाइफ मर गई है। उसका बेटा हॉल का फेस टच करने जाता ही है तभी मर जाता है। हॉल को बहुत पछतावा होता है कि काश उस वक्त उसका हाथ पकड़ लेता, अपने वाइफ के जैसा काश उस बच्चे को प्यार दे पाता।
तभी पीछे से वही लेडी मतलब bulgasal उसको चाकू से मारती है। हॉल मर जाता है। सुबह होते ही चाकू में कुछ अजीब सा होता है और हॉल अपनी आंखें खोलता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। आगे क्या करेगा हॉल देखने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर देखें। लास्ट एपिसोड में देखे थे bulgasal हॉल को मारती है तलवार से, बट हॉल मरने के बाद भी आंख खोलता है और दो तलवार से bulgasal को मारता है। फिर पूछता है कि मेरी वाइफ और बच्चे को क्यों मारे, अगर मारना ही था तो मुझे मारती। वो बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से ही हुआ है, मैं फिर से जन्म लूँगी ये निशान के साथ जो तुमने मुझे दिए हो। मतलब जहाँ हॉल उसे तलवार से मारता है वो चाकू का निशान। फिर उसके बाद bulgasal खाक बन के उड़ जाती है। फिर सारे सोल्जर आके देखते हैं कि bulgasal मर गई है, बट डरते भी रहते हैं कि हॉल घायल है तलवार से, बट तब भी बिंदास है। वो लोग को लगता है कि कहीं हॉल भी तो मॉन्स्टर नहीं बन गया। फिर हॉल अपने बॉडी से तलवार निकाल के अपने बेटे को लेता है, बट उसका खून दे के हॉल का मॉन्स्टर जागने लगता है। तभी एक सिपाही उसे तलवार से मारता है, बट कुछ भी नहीं होता। तो बाकी सब सिपाही लोग भी मारते हैं तलवार से। इतने सारे तलवार अपनी बॉडी में लिए हॉल बिंदास खड़े होके वो लोग को घूरता रहता है। फिर सिपाही जाके राजा को बताता है कि हॉल मॉन्स्टर बन गया है, उसने ही अपनी वाइफ और बच्चे को भी मारा है। फिर रॉयल कोर्ट से ऑर्डर आता है कि हॉल मॉन्स्टर को मार दो, अगर नहीं मारता तो जिंदा गाड़ दो। फिर सब उसे ढूंढने निकलते हैं। वहाँ राजा हॉल से मिलता है। राजा उससे पूछता है क्या तुम सही में bulgasal बन गए हो, क्या तुमने ही मेरी बेटी और बच्चे को मारे हो? वो बोलता है मार दो मुझे, मैं मर नहीं रहा हूँ, मैं पहाड़ से भी कूदा और खुद को तलवार से भी मारा, बट मर नहीं रहा हूँ, मैं सही में अमर मॉन्स्टर बन गया हूँ, मतलब bulgasal जो इंसान के खून पे जीता है। राजा बोलता है रॉयल कोर्ट ने तुम्हें मारने का ऑर्डर दिया है, इसलिए आखिरी बार पूछ रहा हूँ, क्या तुमने ही मारे हो मेरी बेटी को अपने हाथों से? वो बोलता है मेरी वजह से ही मरे हैं वो लोग, इतनी बेरहमी के साथ वो लोग को मारे और मैं कुछ नहीं कर पाया, मैं ही वो लोग के मरने का जिम्मेदार हूँ। राजा बोलता है कि चले जाओ यहाँ से, इंसान से दूर छुप के रहो। हॉल बोलता है क्या कर रहे हो आप, मैं bulgasal हूँ जो इंसान का खून पीता है। राजा बोलता है तुम इंसान हो, तुम्हारे पास इंसान का दिल है, इसलिए चाहे कुछ भी हो जियो अच्छे से, बोल के जाता है। तभी सिपाही लोग आ जाते हैं और बोलते हैं हम लोग ने सब सुन लिए, और राजा को तलवार से मारता है। हॉल का मॉन्स्टर बाहर आता है, फिर उसको उठा के पटक देता है। तभी राजा उसे रोकता है और बोलता है मॉन्स्टर नहीं बनना चाहते हो ना, इसलिए चलो मेरे साथ यहाँ से। हॉल राजा को लेके चला जाता है। हॉल राजा का खून दे के bulgasal बनने जाता है। तभी राजा उसे प्रॉमिस करने बोलता है कि कभी इंसान का खून नहीं पीना, हमेशा इंसान बन के रहना, बोल के मर जाता है।
फिर हॉल वो तीनों को दफनाता है। तभी वही ओल्ड लेडी आती है। हॉल बोलता है, जो तुम बोली थी हो गया सच वो, और कुछ शराब जो तुमने नहीं बताई हो। वो माफ़ी मांगती है और बोलती है, bulgasal गुस्सा मत करो। हॉल पूछता मैं bulgasal क्यों बना? वो बताती है कि bulgasal अमर होता है क्योंकि उसकी कोई आत्मा नहीं होती है। वो लेडी ने तुम्हारी आत्मा ले ली है, इसलिए तुम bulgasal बन गए हो और वो इंसान बन के मरी है और इंसान बन के ही पुनर्जन्म लेगी। हॉल भड़क जाता है और बोलता है, मेरी आत्मा चुरा के इंसान रहेगी और मुझे इस दलदल में छोड़ दी। अब चाहे कितनी बार भी क्यों ना जन्म ले, हर बार मैं अपना बदला लेके रहूँगा। कुछ साल बाद का दिखाता है जहां दूसरे देश के सिपाही लोगों को मार रहे हैं। उस लड़ाई के बाद हॉल मरे हुए जानवर का खून पीता है, अपने फादर से जो प्रॉमिस जो किया था। फिर हॉल वही लेडी का पेंटिंग बनाता है और फिर सारे गांव वाले शिफ्ट होते रहते हैं। तभी उसमें से एक आके बोलता है कि ये लेडी की ड्राइंग कहीं देखा हूँ। फिर हॉल वहाँ जाके देखता है, वो आदमी बताता है कि मैंने ही ये ड्राइंग बनाया हूँ। हॉल पूछता है कहाँ है ये लड़की? वो बोलता है मैंने मार दिया, ऐसा लगा मैं उसको मारने के लिए ही जन्म लिया हूँ। पता चला मेरे जैसे और लोग हैं जो इसकी आत्मा के पीछे थे। हॉल को मॉन्स्टर की बात याद आती है कि उसने बोला था कि हॉल की आत्मा याद रखेगा और बदला लेगा। फिर हॉल उसे बोलता है तुम लोग जो आत्मा के पीछे हो वो मेरी आत्मा है। तुम लोग पिछले जन्म में मॉन्स्टर थे और मैंने तुम लोग को मारा था, इसलिए अब तुम लोग बदला ले रहे हो। फिर वो हॉल पे हमला करता है। हॉल उसे पकड़ के मारता है और बोलता है अगले जन्म में वो लेडी के पीछे नहीं जाना, नहीं तो वापस मार दूंगा। मतलब हॉल ने सारे मॉन्स्टर को मारा था, इसलिए सारे मॉन्स्टर हॉल से बदला लेने चाहते हैं, उसकी सोल मतलब आत्मा को याद करके। बट वो लेडी bulgasal ने हॉल का आत्मा ले ली है और इंसान बन गई है, इसलिए अब सारे मॉन्स्टर वो लेडी के पीछे पड़े हैं। फिर ड्रामा 600 साल बाद का दिखाता है जहां हॉल एक डिटेक्टिव से जाके मिलता है और वो वही रहता है जो हॉल को छुप के खाना देता था पिछले जन्म में। हॉल उसको वही लेडी का फोटो देता है और बोलता है ढूंढने, एंड उसके बदले उसको गोल्ड भी देता है। फिर एक रेस्टोरेंट में एक लड़की अपने फ्रेंड के साथ खाती रहती है और बोलती है कि एक गाड़ी उसका पीछा स्कूल से कर रही है। उसके दोस्त उसकी बहन के बारे में पूछते हैं तो वो बताती है कि एक रूम में बंद रहती है बस। फिर वो लड़की घर जाती रहती है एंड वही गाड़ी उसका पीछा करता रहता है। फिर वो लड़की जल्दी से घर में जाके बताती है तो उसकी जुड़वा बहन संगयन समझ जाती है कि bulgasal आ गया है। तभी उसकी मॉम आती है घर में तो उनकी छोटी बेटी सीहू बताती है कि दोनों मुझे छोड़ के चले गए, मतलब दोनों बहन उसके, एंड वहाँ दोनों बस से जाते रहते हैं। तभी वही लड़की का हाथ कांपने लगता है। वो संयन को बताती है। संयन बस ड्राइवर को देखती है कि वो लोग को ही देख रहा है। फिर वो लोग बस से उतरते हैं तो वो उसका पीछा करता है। संयन उसे चाकू से डराती है और बोलती है पीछा मत करो। वो उसे धक्का दे के अब उसकी बहन के पास जाके बोलता है तुम्हारी आत्मा की स्मेल।
तभी सेंगन उसे चाकू से मारती है और भाग जाते हैं वो लोग। फिर एक घर में जाते हैं वो लोग। सेंगन बताती है कि वो मॉन्स्टर था, तुम्हारा हाथ कांपना मतलब तुम पिछले जन्म के मॉन्स्टर को पहचानती हो, ये तो कुछ नहीं है, इससे भी बुरा bulgasal है। मैंने बोली थी ना मास्क पहन के जाना बाहर, हम ट्विन से इसलिए पहचान लिया और हमें भागना पड़ रहा है। उसकी बहन भड़क जाती है और bulgasal की कहानी में विश्वास नहीं करती। फिर सेंगन वॉशरूम में अपने नेक के पास वही निशान देखती है जो उसे हॉल ने दिया था। फिर दोनों एक लेडी के घर जाते हैं। सेंगन को देख के वो लेडी रोती रहती है। फिर दोनों बात करते हैं। फिर सेंगन अपनी बहन को बोलती है कि मैं काम से जा रही हूँ, इसलिए घर पे ना कॉल करना और नहीं वहाँ जाना, नहीं तो तुम्हारी पूरी फैमिली मर जाएगी। मुझे ढूंढना होगा तलवार को जिसे bulgasal को हरा सकते हैं, वही तलवार जिसने मुझे 600 साल पहले मारा था, बोल के चली जाती है। फिर रात को वो अपने मॉम को कॉल कर देती है एंड वहाँ से जाती है। वो लेडी उसे रोकने की भी कोशिश करती है बट वो भाग जाती है धक्का देके। फिर अपनी मॉम के साथ घर जाती है। वो अपनी छोटी बहन सीयू के बारे में पूछती है। उसकी मॉम बताती है कि वो अपने फ्रेंड के यहाँ है। हॉल वो लोग को जाते हुए देख लेता है एंड यहाँ ये लोग सीढ़ी से जाते रहते हैं। तभी संयन आके बोलती मना की थी ना आने से। अपनी मॉम को भी बोलती कि मैं तुम्हारी बेटी नहीं हूँ, अगर जिंदा रहना है तो यहाँ से चले जाओ। तभी बिल्डिंग की लाइट ऑफ होने लगती है। फिर अचानक से दरवाज़ा पटकने की आवाज़ आती है और कोई आता रहता है। संयन ये लोग को लेके घर में जाती है। उसकी मॉम पुलिस में कंप्लेन करती है एंड संयन दीवार तोड़ के रास्ता बनाती है दूसरे घर का। तभी दरवाज़ा जोर जोर से खुलने की आवाज़ आती है। वहाँ दीवार तोड़ने पे भी दूसरा तरफ बंद रहता है। संयन बोलती है कि छुपे रहो, मेरा आखिरी मौका है, इसके बाद मेरा जन्म नहीं होगा। उसको कबर्ड में छुपने बोलती है और बोलती कि जिंदा रहना, किसी पे भरोसा नहीं करना और bulgasal को मारने का तरीका ढूंढना। एंड वहाँ दरवाज़ा जोर जोर से पटकता ही रहता है। वो पूछती है कि कैसे ढूंढूंगी, तो संयन बताती है कि तुम उसे पहचान लोगी, वो है। तभी bulgasal दरवाज़ा खोल लेता है एंड यहाँ संयन कबर्ड बंद कर देती है। फिर bulgasal उसकी मॉम और संयन को मार देता है। थोड़ी देर बाद ये कबर्ड से निकल के जाके देखती है कि उसने सबको मार दिया है। संयन उसे बोलती है कि भागो यहाँ से। फिर दिखाता है कि पुलिस आके देखती है कि घर में सिर्फ वही लड़की जिंदा है। पुलिस लोग उसे पूछताछ भी करते हैं बट वो कुछ नहीं बोलती। फिर हॉस्पिटल में उसे संयन की बात याद आती है एंड वहाँ bulgasal हॉस्पिटल में उसके रूम में जाता है, देखता है कि वहाँ कोई नहीं है। फिर वही लड़की अपनी छोटी बहन सीयू के साथ वही लेडी के यहाँ जाती है। फिर ड्रामा पंद्रह साल बाद का दिखाता है जहाँ हॉल उसकी तलाश में उसी घर में जाके पूछता है बट मालूम पड़ता है कि वो लोग शिफ्ट हो गए हैं। वहाँ वही लेडी दिखाता है जो हॉल को मारी थी एंड ये वही लड़की रहती है। अब उसका नाम हिंगजू रहता है एंड वो एक लॉन्ड्री में काम करती है। रात को वो वही अपने पुराने घर में जाती है जहाँ उसकी मॉम और सेंगन मरी थी।
वहाँ जाके वो सब याद करती रहती है। संगयन को सॉरी भी बोलती है कि उसकी बात का उसने भरोसा नहीं की। हिंगजू बोलती है कि जैसा तुम बोली थी वैसा ही कर रही हूँ, छुप के रह रही हूँ, बट मुझे याद नहीं आ रहा कि तुमने क्या बोली थी bulgasal को मारने का तरीके के बारे में। बोल के रोती रहती है। तभी उसे दरवाज़ा खुलने की वैसी आवाज़ आती है जैसा उस रात को आ रही थी। बाहर से हॉल ट्राई करता रहता है दरवाज़ा खुलने की एंड अंदर ये देख के डरी रहती है। एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। हिंगजू अपने घर जाती है एंड वहाँ हॉल भी पहुँचता है। वो दरवाज़ा ज़बरदस्ती खोल के अंदर जाता है बट उसे वहाँ कोई नहीं मिलता। उसे लगता है कि कोई आया था बट भाग गया है तो बाहर ढूंढने जाता है। तभी उसे दो पुलिस वाले आके उसका आईडी मांगते हैं क्योंकि किसी ने रिपोर्ट लिखाया है कि एक आदमी बंद बिल्डिंग में भटक रहा है। हॉल का आईडी देख के वो लोग चेक करने बोलते हैं पुलिस स्टेशन में क्योंकि कुछ ज़्यादा ही जवान दिख रहा होता है डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से। हॉल वहाँ की खिड़की से भाग जाता है। यहाँ हेंग जो डर के टैक्सी पकड़ के जाती है, दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं बट देखते नहीं हैं। हेंगजू देखती है कि उसका रबर वहीं घर में छूट गया है। हेंगजू जल्दी से घर आके अपनी छोटी बहन सीयू को कॉल करके बोलती है कि bulgasal आ गया है, इसलिए हमें यहाँ से शिफ्ट होना पड़ेगा क्योंकि मैंने अभी तक उसको मारने का तरीका नहीं ढूंढी हूँ। बट वो बोलती है कि मुझे अपने बॉयफ्रेंड से बात करनी है, इसलिए आज मैं घर नहीं आऊँगी, और मोबाइल बंद कर देती है। फिर दिखाता है पहले का जहाँ हेंगजू सीओ को लेके अपने घर से भाग रही थी। फिर सीओ को वो सारी सच्चाई बता देती है मॉम और सिंगन के बारे में, बट सीओ हेंगजू को ही दोषी मानती है कि उसकी वजह से ही मॉम और सिंगन को मार दिया है उसने। यहाँ हॉल अपने घर जाता है जो भूत बंगले से कम नहीं लगता। फिर हर फोन से हर डिटेक्टिव को कॉल करके पूछता है क्या वो लड़की मिली जिसको ढूंढने बोला था, बट वो लोग को कुछ नहीं मिलता। फिर हॉल हिंजू की ड्राइंग देख के अपनी बात याद करता है कि वो लड़की को ढूंढ के उससे वो अपनी आत्मा ले लेगा और उसे bulgasal बना के कुएं में डाल देगा। वो बोलता है कि इस बार मैं तुम्हें वो मॉन्स्टर सबसे पहले ढूंढ के अपनी आत्मा लेके रहूँगा। वहाँ हेंगजू 600 साल पहले तलवार के बारे में रिसर्च करती है कि कौन से तलवार से bulgasal मर सकता है। फिर वो सुबह एक शॉप में जाती है जहाँ पुराने ज़माने के सामान रखते हैं। हेंजू को जब भी मालूम पड़ता है कि पुराने टाइम का तलवार आया है तो जाती है चेक करने, क्योंकि उसको सेयन बोली थी कि तलवार देख के ही सब पहचान लोगी करके। बट वहाँ जाके एक तलवार देखती है बट वो तलवार भी नहीं रहता। बेचारी उदास होके बस स्टॉप पे रह, खड़ी रहती है। तभी उसका हाथ कांपता है, मतलब आसपास मॉन्स्टर है। तो आजू बाजू जल्दी जल्दी देखती है, उसे वही बस ड्राइवर दिखता है जो उसको ही देख रहा था, तो डर के भागती एंड वो उसका पीछा करके एक बिल्डिंग में घुसता है। हेंजू उसे बंद करके बोलती है कि मेरा पीछा मत करो। वो बोलता है कि तुम मॉन्स्टर को महसूस कर सकती हो, उस दिन बस में भी कर ली थी ना। वो बोलती है उस दिन से मेरा पीछा कर रहे हो। ये बोलता है हाँ, तुम्हारी आत्मा की स्मेल भूल नहीं सकता, मेरे जैसे और लोग हैं जो तुम्हारी आत्मा के पीछे है। वो बोलती है कि मेरा पीछा वापस करके दिखाओ, जान से मार दूंगी।
यहाँ हॉल जाके उसी डिटेक्टिव से मिलता है। वो एक क्रिमिनल का पेपर देता है जिसकी वजह से बहुत लोग गायब हो रहे थे, बट वो जेल से भी छूट जाता है। हॉल उसे देख के बोलता है कि यही कल्प्रिट है वो लोग के घूमने का, क्योंकि उसने ये पहले भी किया हुआ है। वहाँ वही कल्प्रिट जाता रहता है और पीछे से एक लड़का उसे मारने जाता है, क्योंकि उस कल्प्रिट ने उसके अनाथ आश्रम के एक बच्चे को किडनैप जो किया था। कल्प्रिट के गाड़ी का नंबर प्लेट से उसका पीछा करके वहाँ पहुँचता है। वो कल्प्रिट उसको मार के बेहोश करता है और कार की डिक्की में रख के जाता रहता है। तभी हॉल आके उसे बोलता है कि मैं तुम्हारे करतूत के बारे में सब जानता हूँ, तुमने ही वो सबको मारे हो ना जिनकी मिसिंग रिपोर्ट है, क्योंकि तुम पैदा ही उसके लिए हुए हो। वो bulgasal बन के उसको मारता है और वही घर में ले जाता है। फिर हेंगजू की फोटो दिखा के पूछता है कि इसको भी तुमने मारे हो क्या? वो बोलता मुझे याद नहीं है। हॉल उसे पूरा बताता है कि तुम लोग मॉन्स्टर थे, अब इंसान बन के इस लड़की के पीछे जा रहे हो। तुम लोग उसकी आत्मा स्मेल कर सकते हो, बट मैं उस आत्मा का मालिक हो के भी स्मेल नहीं कर सकता। तभी वो बोलता है कि यहाँ की स्मेल बहुत अजीब है। हॉल पूछता है यहाँ आई थी क्या वो? वो उधर इशारा करता है तो हॉल जाके देखता है तो उसे एक रेड रबर बैंड मिलता है। तो फिर वो उसको महसूस करता है तो उसे हिंजू का झलक दिखता है और वॉशिंग मशीन दिखता है। तभी पीछे से वो आके उसको चाकू से मारता है। हॉल उसका हाथ तोड़ देता है। फिर वो डिटेक्टिव के पास जाता है, वो उसके चेस्ट पे खून देख के डर जाता है और बोलता है कि पंद्रह साल से जिस क्रिमिनल का रिकॉर्ड देता हूँ वो गायब हो जाता है, तुम कुछ करते तो नहीं? हॉल बोलता है ऐसा है क्या, इत्तेफाक है ना। फिर बोलता है कि वो लड़की को ढूंढ सकते हैं, जहाँ लॉन्ड्री का काम हो वह जगह ढूंढो। वो बोलता है ठीक है। फिर वो एक पुलिस वाले को कॉल करके बोलता है एक नाइस डील है, मेरे साथ काम करो। वो फिर जाकर डिटेक्टिव से मिलता है। ये पुलिस वाला अब एक्स पुलिस बन जाता है क्योंकि उसको निकाल दिए हैं पुलिस से पंद्रह साल पहले एक केस की वजह से। फिर डिटेक्टिव उसको लड़की का फोटो दिखाता है और बोलता है कि इसको ढूंढना है। वो हिंजू की बचपन का फोटो देख के शौक हो जाता है क्योंकि पंद्रह साल पहले हिंजू की मॉम और सेंगयुन जो मरी थी उसका केस यही पुलिस वाला देखा था। उसने ही हिंजू से पूछताछ किया था। तब हिंजू बोलती है कि bulgasal आ रहा है। वो सुन के उसे बचपन का याद आता है जहाँ वो अपनी बहन के साथ भागता है। तब उसकी बहन भी बोलती है कि bulgasal है इधर, और वो मर जाती है। उसे शक होता है कि bulgasal ही होगा जो हिंजू को ढूंढने बोला है। तो डिटेक्टिव से पूछता है कौन बोला ढूंढने, बट वो नहीं बताता। वहाँ हॉल मेडिकल से बैंडेज लेके वही कल्प्रिट के कार से घर जाता है। फिर जख्म पे पट्टी लगा के अपनी वाइफ और बच्चे को याद करता है। तभी उसे डिक्की से आवाज़ आती है तो जाके देखता है। तभी वो लड़का हॉल को वही जख्म पे चाकू से हमला करता है। वो समझता है कि कल्प्रिट होगा। वो लड़का बोलता रहता है कि एम्बुलेंस बुलाते हैं, बट हॉल बोलता है कि चले जाओ यहाँ से।
फिर उसे डिटेक्टिव का कॉल आता है और बोलता है कि दो तीन दिन लगेगा ढूँढने में। तो हॉल बोलता है कि एड्रेस भेजो, मैं जाके खुद देखूंगा। और उस लड़के को बोलता है कि यहाँ वापस नहीं आना, नहीं तो जान से मार दूंगा। यह हंग जो सीईओ को कॉल करती रहती है बट लगता नहीं है। फिर एक लेडी से बात करती रहती है, उनके हाथ में चोट लगा रहता है तो हेंगजू उनका नाइट शिफ्ट करने को रेडी हो जाती है। तभी सीईओ कॉल करती है और बोलती है कि कुछ काम में उलझी थी इसलिए कॉल नहीं कर पाई थी। एंड वहाँ हॉल सारे लॉन्ड्री में हिंगजू के बारे में पूछताछ करता रहता है। यहाँ सारे वर्कर चले जाते हैं तो हिंगजू काम करने के लिए रेडी हो जाती है। वहाँ हॉल दूसरे लॉन्ड्री में जाके पूछता है तो वो उसकी फ़ोटो देख के बोलता है कि हाँ ये हिंगजू है, कुछ गड़बड़ की है क्या? मुझे लगा ही था, काम करने आई थी तो कॉन्ट्रैक्ट भी साइन नहीं की थी। हॉल पूछता है कि अभी भी काम कर रही है? वो बोलता है नहीं, सब चले गए, कल सुबह मिल लेना। तभी बाहर हिंगजू सफाई करती है तो वो बोलता है कि अंदर जाके करो और हॉल को बताता है कि दूसरी लेडी है। हॉल हिंगजू का एड्रेस मांगता है बट वो नहीं देता, फिर पैसा लेके मुंह अपना खोल देता है। फिर से दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। फिर वो डिटेक्टिव को कॉल करके वो एड्रेस देता है और बोलता है चेक करने को जाके। तभी हिंगजू से सामान गिर जाता है तो हॉल उसे उठा के देता है। वो फिर से गिरा देती है और बोलती है एक और बार हेल्प कर दो। हॉल उसकी फिर से हेल्प करता है। हेल्प के बदले हिंगजू उसे ड्रिंक देती है, वो मना करता है तो ज़बरदस्ती देती है और वो उसको ज़ख्म भी देख लेती है तो उसको बोलती है हॉस्पिटल जाने, बट वो बोलता है आदत हो गई है। फिर डिटेक्टिव कॉल करके बताता है कि वो एड्रेस गलत है, मैंने मैप में चेक किया हूँ, कोई घर नहीं है वैसा। हॉल बोलता है मैं खुद जाके चेक करूँगा और जाता है। वो हिंगजू का रबर बैंड हाथ में लगाया रहता है तो वो देख के उसे ध्यान में आता है कि जिस लड़की ने ड्रिंक दी थी उसके हाथ में भी सेम रबर बैंड था। तो गाड़ी घुमा के जाता है। यहाँ ये काम करती रहती है तभी उसके हाथ कांपने लगता है तो सीसीटीवी में देखती है कि वही बस ड्राइवर वहाँ है। तो भागती है जल्दी से एंड वो उसके पीछे भागता है। हिंजू को धक्का दे के गिरा देता है और बोलता है बोला था ना ढूंढ लूंगा वापिस। तभी हिंजू को सेंगियन की बात याद आती है और वो एक गुफा देखती है जहाँ कोई जा रहा होता है। एंड यहाँ दिखाता है कि हिंगजू ने उस बस ड्राइवर की बहुत पिटाई कर दी है। वो बोलता रहता है कि ऐसा कैसे कर सकती हो, कौन हो तुम? और फिर से उसे चाकू से मारने जाता है। तभी पीछे से हॉल आके रुकता है। दोनों फिर लड़ते हैं। हॉल की ताकत देख के हिंगजू शौक रहती है। फिर वो भाग जाता है। हिंगजू हॉल को रोकती है उसके पीछे जाने से। हॉल सोचता रहता है कि मेरा दुश्मन मेरे सामने है, अब जाके मेरा बदला पूरा होगा। बुलगजर बनता रहता है और चाकू रेडी रखता है। हिंगजू उसका फेस टच करती है जहाँ कटा होता है तो हॉल को हिंगजू का एक अलग ही झलक देखने मिलता है। तो कंफ्यूज होकर उसका हाथ पकड़ता है और बोलता है क्या दिखाई तुमने मुझे?
तभी उसे सीयू आवाज़ देती है एंड वो रहती है हॉल की वाइफ, मतलब हॉल की वाइफ और उसकी दुश्मन दोनों बहन हैं। हॉल ये देख के पूरा शॉक हो जाता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। में देखे थे हॉल की दुश्मन और उसकी वाइफ दोनों बहन हैं। ये देख के हॉल के तो सिटी पिटी गोल हो जाते हैं एंड उससे भी बुरा ये होता है कि सीओ को हॉल उतना कुछ पसंद नहीं आता है। फिर ये दोनों वहाँ से भाग के घर जाते हैं क्योंकि हिंजू को हॉल अजीब सा लगता है, बट उसका हाथ नहीं कांपता, मतलब मॉन्स्टर भी नहीं है। हिंजू बोलती कि कल ही हमें यहाँ से जाना होगा। फिर से शिफ्ट करने की बात सुन के सीओ भड़क जाती है क्योंकि उसके हिसाब से आज के ज़माने में bulgasal जैसा थोड़ी कुछ होगा। वो बेचारी तंग आ जाती है ये लाइफ से जिधर सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह भागना पड़े, उसकी वजह से हर जगह अपना नाम पहचान चेंज करो और कोई दोस्त मत बनाओ। वो बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और वो अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप कर ली है एंड वो अपने बच्चे को खुद पालेगी। हिंजू बोलती कि ठीक है मैं सब ठीक कर दूंगी, बट सीओ बोलती है तुम्हें सिर्फ भागना आता है, पहले भी और अभी भी। गुस्सा होके रूम में चली जाती है। वहाँ हॉल को कुछ समझता नहीं है और गुस्से में भी रहता है तो गाड़ी स्पीड में चला के एक्सीडेंट करवा लेता है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ वही ओल्ड लेडी बोलती है हॉल को कि तुम्हारी फैमिली का ये हाल तुम्हारी वजह से ही हुआ है, वो लोग तुम्हारे श्राप में आ गए थे और हर जन्म में तुम वो लोग से मिलोगे, मे बी एज अ दुश्मन और मे बी एज अ दोस्त, और वो फिर से तुम्हारे श्राप में आएंगे, तुम लोग का नाता इतना आसानी से ख़त्म नहीं होगा। फिर एक लेडी आके गाड़ी से उसे ले जाती है एंड वो वही ओल्ड लेडी रहती है। वो हॉल को जानवर का खून लाके देती है जिंदा रहने के लिए। हॉल बोलता है कि अब से डिलीवरी नहीं करने, इस बार उसे आत्मा लेके उसे कुएं में डाल दूंगा और तुम्हारी पीढ़ियों की जिम्मेदारी रहेगी उस कुएं की रक्षा करने की। फिर वो चली जाती है। तभी हॉल को आवाज़ आती है रूम में से, तो जाके देखता है कि वही लड़का है, तो उसे उठा के पटकता है। वो देखता है कि हॉल घायल था बट अभी ठीक है, तो कंफ्यूज रहता है। वो रूम में जाके सब देखता रहता है तो हॉल उसको पकड़ के बोलता है अगर मेरे बारे में किसी को बताए तो हाथ पैर तोड़ दूंगा। वो हॉल पे चढ़ के उसे ही धमकी देता है कि मुझे यहाँ रहने दो, नहीं तो वरना मैं तुम्हारे बारे में नेट पे सब डाल दूंगा। हॉल उसका हाथ पैर बांध के चला जाता है। फिर दिखाता है पहले का मॉन्स्टर जो बारिश में लोगों को मारता था एंड वो वही बस ड्राइवर रहता है। वो अपने जख्म पे पट्टी लगाता है। तभी उसके घर में डार्क होल नाम का आदमी हिंगजू के बारे में पूछता है। वो बताता है कि दूसरा आदमी बीच में आ गया था। डार्क होल बोलता है कि पंद्रह साल से प्रैक्टिस कर रहे हो ना, फिर से ढूंढो उसको। वहाँ दोनों बहन एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं। हिंजू सीओ को बोलती है कि दरवाज़ा नहीं खोलना, कोई भी आए तो, और खुद जाती है bulgasal को मारने का तरीका ढूंढने के लिए। यहाँ पुलिस वाला डिटेक्टिव से हॉल का नंबर लेके कॉल करता है एंड वो उठाता है वही लड़का मतलब डोयून।
पुलिस वाला बातों बातों में फंसा के उसे घर का एड्रेस ले लेता है। फिर उसके घर जाता है। दोयुन गुस्सा हो जाता है जब उसे मालूम पड़ता है कि पुलिस वाला झूठ बोल के घर तक पहुंच गया है। एंड वो डरा भी रहता है कि अगर घर के मालिक मतलब हॉल को पता चलेगा तो उसे नहीं छोड़ेगा। फिर पुलिस वाला पूरा घर छानबीन करता है। हिंजू की इतनी फोटो देख के वो समझ जाता है कि वही कल्प्रिट है। फिर उसे घर का एड्रेस मिलता है तो वो जाता है दोयुन को लेके, क्योंकि उसने ही हॉल की शक्ल जो देखा था। वहाँ घर में बस ड्राइवर जोर जोर से ठोक के घर में घुस जाता है। हॉल सीयू को बचा लेता है, बट सीयू जैसे ही हॉल को टच करती है तो उसे अजीब सा लगता है। फिर हॉल वो बस ड्राइवर का पीछा करता है। फिर ये लोग कार से आते हुए देख लेते हैं हॉल किसी को पीछा कर रहा है। वहाँ हॉल उसकी बहुत पिटाई करता है। फिर वो लाइटर की हेल्प से पानी गिराता है, क्योंकि पानी में वो मॉन्स्टर और भी ताकतवर बन जाता है। अब वो हॉल का मुकाबला टक्कर के साथ देता है। फिर उसे रस्सी से लटका के छोड़ देता है। वो वो समझता है कि हॉल मर गया है और बोलता है उसने बोला था कि तुम्हें फंसा के यहाँ बुला सकते हैं, वो लड़की की आत्मा हमारी है। फिर हॉल आंखें खोल के bulgasal बनता है और उससे पूछता है कौन है तुम्हारे साथ। वो बोलता है डार्क होल। इससे पहले और कुछ पूछता वो पुलिस वाला आ जाता है और बोलता है तुम ही हो ना जो हिंगजू को ढूंढ रहा है, और हथियार ढूंढता है। तभी हॉल वहाँ से गायब हो जाता है। ओके सो वो पुलिस वाला और कोई नहीं, हॉल का फादर रहता है, मतलब राजा जो पहले देखे थे। फिर पुलिस वाला बस ड्राइवर से हॉल के बारे में पूछता है। वो बोलता है कि यही लड़की को मारना चाहता है, मैं जानता हूँ कहाँ मिलेंगे वो लोग। वहाँ हॉल एक को कॉल करके हिंजू के बारे में पूछता है जो उसका पीछा कर रहा था। तभी एक आदमी आता है और उसे मार देता है। हिंजू नर्सिंग रूम में जाके वही लेडी से मिलती है जो वो लोग को अपने साथ रखी थी। वो लेडी वो लोग को बोलती है कि छुप के रहना और bulgasal के बारे में कभी बात नहीं करना। बट हिंजू आज उसे पूछती है bulgasal के बारे में, बट वो उसे देख के बोलती कि तुम हम सबको छोड़ के भाग गई थी, इसलिए bulgasal पीछे से आके हमारा घर जला दिया और मॉम डैड को भी मार दिया, बोल के चिल्लाने लगती है। नर्स आके उसे शांत करवाती है। वो सोते सोते बोलती है कि bulgasal को bulgasal के साथ मारो। फिर उसे सीईओ का कॉल आता है, वो सब बताती है और बोलती कि हॉल के बारे में कि मैंने उसे टच की तो अजीब सा लगा, वो इंसान नहीं है। हिंजू बोलती कि नज़दीक होटल में जाओ, मैं आती हूँ। फिर वो भाग के जाती है। तभी एक गाड़ी में हैंजा मुंडा आता है और वो लेडी के बारे में बोलता है कि कुछ बात करनी है, चलो रास्ते में छोड़ भी दूंगा। बट फिर वो देखती है उसके हाथ में खून लगा है तो भागती है एंड उसका वो पीछा करता है। हिंजू भाग के उसके कार में चली जाती है। वो पीछे से आके कार का कांच तोड़ता है। हिंजू बोलती है कि कौन हो तुम, क्यों कर रहे हो ऐसा।
वो बोलता है तुम्हें मारना होगा इसकी वजह से, और तलवार निकालता है। तभी पीछे से हॉल आके गाड़ी से उसे उड़ा देता है। फिर हॉल एंजू को ढूंढता रहता है। वो सामने से आके बोलती है तुम ही मेरा पीछा कर रहे थे ना इतने साल तक, तुम ही bulgasal हो ना, क्यों मुझे मारना चाहते हो? वो बोलता है याद नहीं है क्या तुम्हारी जुड़वा बहन को याद था सिर्फ कि तुमने मेरे साथ पिछले जन्म में क्या की थी? हिंदू चिल्ला के बोलती कि तुमने ही मेरी फैमिली को मारे हो ना, और चाकू से उसे मारती है। फिर दिखाता है पहले का जहाँ हॉल बस सियोंग को कुएं में रखना चाहता था, बट फिर आवाज़ सुन के जाके देखता है कि उसकी पूरी फैमिली को कोई और ही मार के भागा था। हॉल हेंगजू को वही समझाता है कि मैं मासूम को नहीं मारता, शायद कोई इंसान के रूप में मॉन्स्टर होगा। बट हेंगजू बोलती है कि नहीं, वो bulgasal ही था, उसकी ताकत इंसान जैसे नहीं थी। वहाँ पुलिस वाला दोनों को लेके वो बस ड्राइवर के बताए हुए रास्ते पहुँचता है। तभी वो रस्सी से पुलिस वाले को गला दबाता है। फिर बैलेंस बिगड़ने के कारण वो लोग के कार का एक्सीडेंट हो जाता है। पुलिस वाला उठ के बस ड्राइवर को ढूंढता है, तभी देखता है कि एक आदमी दूसरे को काट रहा है और फिर पुलिस वाले के नाक से खून निकलने लगता है। वो समझ जाता है कि ये bulgasal है एंड वो वही रहता है, इसलिए बोलते हैं कि कभी शक्ल पे नहीं जाना चाहिए। फिर पुलिस वाला बेहोश हो जाता है। यहाँ हॉल हेंगजू की बात सुन के समझ जाता है कि उसके सिवा एक और bulgasal है। वो फिर महसूस करता है कि वो कोई आ रहा है तो हेंगजू को भागने बोलता है और खुद के बॉडी से चाकू निकालता है। डार्क होल आके उससे पूछता है कि 600 साल के बाद अभी क्यों टपके हो, मैं तो उससे पहले से इस धरती पे हूँ। फिर दोनों bulgasal बन के लड़ते हैं। हॉल बहुत मार खाता है, बेचारा कमज़ोर जो रहता है क्योंकि वो इंसान का खून जो नहीं पीता। वो हॉल को काटता है और बोलता है मारूंगा नहीं क्योंकि तुम बस रास्ते में आ गए हो, मैं बस उसकी आत्मा को मारना चाहता हूँ, यह आखिरी बार है उसका, इसके बाद जन्म नहीं होगा। हॉल बोलता है वो आत्मा मेरी है। डार्क हॉल बोलता है मेरा भी उधार है, और उसे चाकू से मारता है। यह हेंगजू भागती रहती है, तभी पीछे से डार्क हॉल भी आता है तो उसके कान से खून निकलता है और वो गिर जाती है। वो उसे बोलता है कि आत्मा लेके इंसान नहीं बनना चाहिए था, बट आप पकड़ लिया हूँ, और उसे चाकू से मारने ही जाता है। तभी हेंगजू को उसकी बहन की बात याद आ जाती है। वो बोलती है कि ऐसे इंसान को ढूंढने जिसके हाथ में कट का निशान हो, वही है जिसे bulgasal को मार सकते हैं। हेंगजू समझ जाती कि कट निशान जिसके हाथ में था वो हॉल ही है। वहाँ दोयुन हेल्प करता है हॉल की, बट हॉल खुद ही चाकू निकालता है। हॉल के जख्म में दर्द होने लगता है। वो बोलता रहता है कि क्या किया तुम्हारी बहन ने, अगर मैं तुम्हारी आत्मा तोड़ नहीं सकता तो तुम्हें मार तो सकता हूँ, और उसका गला दबाता है। तभी पीछे से हॉल उस पर चाकू फेंक के मारता है। वो बोलता है कि फिर से मिलेंगे बोल के चला जाता है। फिर हॉल हेंगजू को उठाता है ताकि वो अपनी फैमिली का बदला ले सके। हेंगजू होश में आके बोलती है कि मेरी बहन ने तुम्हें ढूंढने बोली थी, एक इंसान जिसके हाथ में कट का निशान हो।
मतलब इतने दिन से हिंजू जिस तलवार को ढूंढ रही थी वो कोई एक्चुअल तलवार नहीं बल्कि हॉल। लास्ट एपिसोड में हमें मालूम पड़ा था कि हॉल ही वो तलवार है जिससे bulgasal को मार सकते हैं। हिंजू बोलती कि मेरी मदद करो और बेहोश हो जाती है। हॉल अपना बदला नहीं ले पाता। फिर उसे वो कार में रखता है, तभी दोयुन आके बोलता है मुझे भी ले चलो। हॉल पूछता है तुम यहाँ कैसे आए? वो बताता है पुलिस वाले के साथ आया था। हाँ वही है। हॉल देखता है जिंदा है तो एम्बुलेंस में कॉल करता है। फिर उनको वहीं छोड़ के चला जाता है। फिर एम्बुलेंस आके उनको उठाती है। वहाँ हिंगजू हॉल के घर में सोई रहती है। हॉल उसे देख के अपनी फैमिली के बारे में सोचता है और गला दबाने जाता है, बट फिर कंट्रोल करता है और अपने जख्म पे मरहम पट्टी करता है। यह हिंगजू नींद में पहले का देखती है कि जब वो बाहर आके देखी थी तो वो bulgasal और कोई नहीं डार्क होल रहता है। वो जब देखता है कि वो लोग जुड़वा है तो बोलता है कि ज़रूर तुम लोग की आत्मा भी अलग हो गई होगी, इसलिए तुम दोनों को मार दूंगा। बट फिर सिंगयंग बोलती है कि तुम इसको कभी नहीं मार सकते हो, यही सब कुछ ठीक कर देगी और तुम्हारा डार्क होल कभी नहीं जाएगा। फिर बोलता है ट्राई करके देखते हैं ना। फिर हिंजू को उठा के पटकता है और उसके सामने सिंगयंग को मारता है। बट फिर जब हिंजू को मारने जाता है तो उससे उसके होल में दर्द होने लगता है। फिर कोई आता रहता है तो वो डर के भाग जाता है। फिर हिंजू वहाँ हॉल को देखती है। फिर यहाँ वो आँख खोलती है। हॉल बोलता है इंसान जैसा सपना भी देख सकती हो। वो पूछती किधर हूँ मैं? हॉल बोलता है मेरा घर है, उसको तुम्हें मैं ले जाने नहीं दूंगा। वैसे तुम्हें मारना क्यों चाहता है? हिंजू बोलती कि मुझे नहीं मालूम, बट मेरी बहन को पिछले जन्म का सब याद था, उसने ही तुम्हें ढूंढने बोली थी ताकि तुम मेरी मदद कर सको मेरी फैमिली का बदला लेने में। हॉल बोलता तुम्हारी मदद, वो भी तुम्हारे बदले में, वो भी वो सब के बाद जो तुमने मेरी फैमिली के साथ की हो। बट उसे कुछ नहीं समझता है। तो हॉल बोलता क्या सही में याद नहीं है या फिर नाटक कर रही हो? हिंजू बोलती मेरी बहन को देखने जाना है, बट हॉल बोलता है उसे कभी नहीं देख पाओगी, बोल के दरवाज़ा लॉक कर देता है। वहाँ सीईओ होटल में हिंजू को फ़ोन ट्राई करती रहती है, तभी दरवाजे पे वही लेडी आती है, उसका नाम लीसुक रहता है। वो अंदर आने की कोशिश करती है बट सीईओ उसका गला दरवाजे से बंद करती है। फिर वो बोलती कि तुम्हें जानने वाले ने मुझे भेजा है, ये जगह सेफ नहीं है, इसलिए मेरे साथ चलो। सीईओ पूछती कौन है वो? वो बताती कि तुम बहुत पहले से जानती हो, उसने बहुत कुछ बताया है तुम्हारे बारे में। जब तुम लोगों को टच करती हो तो तुम्हें अजीब सा ख्याल आता है ना। याद है पहले भी देखे थे हॉल की वाइफ के पास एक पावर थी कि जब भी वो किसी को टच करती है तो उसका पास देख सकती है, एंड वही सेम पावर सीईओ के पास भी रहती है। उसे फिर ज़बरदस्ती ले जाती है। फिर हॉल कॉल करके सीईओ के बारे में कंफर्म करता है। फिर लीसुक उससे पूछती है कि अब क्या करोगे, तुम्हें पता नहीं था क्या दूसरा bulgasal भी है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ हॉल bulgasal के बारे में बात करता है तो राजा उसे बोलता है कि 400 साल पहले एक अफवाह थी कि एक bulgasal ने पूरे गांव वालों को मार दिया है, तब से बोलते हैं कि एक bulgasal है।
हॉल बोलता है कि पहले जानना होगा कि क्यों मारना चाहता है हिंजू को वो, फिर कुछ प्लान करना पड़ेगा। दो यून किचन के कबर्ड का जुगाड़ करता रहता है, तभी हॉल बोलता है मेरा घर तोड़ रहे हो क्या? बेचारा वो क्या तोड़ेगा, घर ही भूत बंगला जैसा है। हॉल बोलता है उसे यहाँ से जाने, बट वो बोलता है कि मेरे पास जगह नहीं है रहने की, तुम्हारे पास कुछ खाने को है क्या? और फ्रिज खोलता है, फिर ये देखता है तो हॉल उसे उठा के पटकता है। वो बोलता है कि भूख लगी है, तो हॉल उसे पैसा देता है खाने को लाने के लिए उसके और हिंजू के लिए। वहाँ पुलिस वाला, उसका नाम होयल रहता है, पुलिस स्टेशन में चिल्ला चिल्ला के बोलता है कि मैंने देखा एक आदमी दूसरे आदमी को काट रहा था, केस लिखो, बट उसकी कोई नहीं सुनता। फिर कैप्टन को भी सब बताता है जो उसके साथ पंद्रह साल पहले टीम में था, बट वो भी मॉन्स्टर ये सब बातें में विश्वास नहीं करता। वहाँ हिंगजू वॉशरूम का बहाना मार के जाती है, फिर उधर के खिड़की खोलने का ट्राई करती है ताकि वो भाग सके, बट हॉल उसे पकड़ लेता है और उसे बोलता है कि फालतू हरकत मत करो, जो पता है bulgasal के बारे में वो बताओ। वो फिर सब बताती है कि उसने ही मेरी फैमिली को मारा है और मेरी बहन ने बोली कि तुम ही उसे मार सकते हो। हॉल भड़का रहता है कि उसको उसके पिछले जन्म का कुछ याद नहीं रहता। फिर डार्क हॉल कॉल करके बोलता है कि मिलने। हॉल जाते वक्त दोयुन को बोलता है कि उस लड़की पे नजर रखने, उसे नहीं बात करने, मर्डर है वो। फिर वो जाता है होटल में डार्क हॉल से मिलने के लिए। दोनों इतनी बकवास करते हैं। फिर डार्क हॉल बोलता है कि तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ, तुम जन्म लिए थे ना bulgasal के श्राप के साथ, जानना चाहते हो उसने तुम्हें श्राप क्यों दी थी? बट उससे पहले उसकी आत्मा खत्म कर दो। हॉल पूछता है उसकी आत्मा के पीछे क्यों पड़े हो? वो बताता है कि ये डार्क होल उसका श्राप है, अगर आठ बार आत्मा को खत्म कर देंगे तो पुनर्जन्म नहीं होता। मैंने सात बार मार दिया हूँ, बट इस बार उसकी जुड़वा बहन ने कुछ की है शायद। जब भी उसे मारने जाता हूँ डार्क होल में से खून निकलने लगता है। हजार साल से ये इसका दर्द सह रहा हूँ, अगर वो चली जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा, इसलिए मेरा ये काम तुम कर दो, तुम्हारी दुश्मनी भी खत्म हो जाएगी। वहाँ हिंगजू दोयुन को बोलती है कि दरवाज़ा खोलने, बट वो हॉल से डर के दरवाज़ा नहीं खोलता। उसे बोलता है कि तुम मर्डर हो, अंदर ही रहो। हिंगजू सोचती ये क्या बोल रहा है, फिर बोलती है कि मेरी बहन सीयू से बात करवा दो कॉल पे। यहाँ हॉल उसको बोलता है कि जो आत्मा की बात कर रहे हो वो मेरी है, इसलिए मुझे उसे ख़त्म नहीं करना है बल्कि उसे वापस लेना है। डार्क होल बोलता है अगर ये रास्ता चुनोगे तो मैं उसे मार दूंगा, फिर वो फिर जन्म लेगी, मैं फिर मार दूंगा। अगर मैं आत्मा ख़त्म नहीं कर सकता तो उसे मारूंगा ताकि तुम अपनी आत्मा कभी ना ले सको। हॉल उठ के बोलता है कि बस इतना जान लिया हूँ कि तुम उसकी आत्मा ख़त्म नहीं कर सकते हो, इसलिए जाता हूँ। वो गुस्से से उस पर हमला करता है और कपड़े से ढक देता है। फिर बोलता है कि तुम्हें रिक्वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, जान नहीं हो ना मेरे से कमज़ोर हो तुम, इसलिए जीत नहीं सकते हो। अच्छा होगा कि वो लड़की को यहाँ ले आओ। वो कुछ भी बोलेगी उसका भरोसा मत करना क्योंकि वो सब झूठ बोल रही है और मेरा नाम इल्टे है, बोल के चला जाता है। वहाँ घर पे हिंग जो चिल्लाती रहती है पर दो यून नहीं सुनता। फिर वहाँ होयल पहुँचता है, वो घर में हॉल को ढूंढता है, उसे वहाँ कोई नहीं मिलता। फिर रूम में से आवाज़ सुनता है तो वो तोड़ के हिंजू को जाके मिलता है। मैं पुलिस था तुम्हारे फैमिली के केस का, तुम भाग क्यों गई थी, हम लोग हेल्प करते थे ना। बट हिंगजू बोलती है मुझे भरोसा नहीं है पुलिस पे। तभी हॉल भी आता है। होयल भावुक होके उससे लड़ता है। हॉल पूरी कोशिश करता है कि उनको ज़्यादा तकलीफ ना दे क्योंकि उसका फादर जो था पहले।
तभी होंजू आके बोलती है कि इसने मुझे किडनैप नहीं किया है, बल्कि ये मेरी मदद कर रहा है। फिर हॉल हिंजू को लेकर चला जाता है। हिंजू बोलती है कि सीओ से बात करने दो, बट हॉल बताता है कि सीओ तुम्हारे साथ रहेगी तो उसे भी खतरा है, इसलिए मैंने किसी को बोला हूँ उसकी रक्षा करने। हिंजू बोलती कि ठीक है, मैं तुम्हारा भरोसा करूंगी, बट प्लीज़ मेरी हेल्प करो वो bulgasal को मारने में। हम बहनें नॉर्मल लोगों के जैसा रहना चाहते हैं। वहाँ सीओ फ़ोन ट्राई करती रहती है बट नहीं लगता है। फिर उधर हॉल की फ़ोटो देख के डर जाती है और मौका देख के वहाँ से भाग जाती है। यहाँ हॉल हिंजू को लेके जंगल में जाता है, तभी उसको इल्टे का कॉल आता है। वो बोलता है कि कब लेके आ रहे हो उसको? हॉल बोलता है इंतज़ार मत करो, मैं तुम्हें वो लड़की कभी नहीं दूंगा। इल्टे उसे समझाता है कि उसकी आत्मा ख़त्म कर दोगे तो हम दोनों का फ़ायदा है, तुम और भी स्ट्रांग बन जाओगे मेरे जैसे। हॉल बोलता तुम्हारे जैसे? सोच के भी घिन आ रही है। वो बोलता है कि अगर उसका आत्मा लेके तुम इंसान बन गए तो तुम्हें ढूंढ के मार दूंगा, फिर कितनी बार भी जन्म लोगे हर बार ढूंढ के मारूंगा। हॉल बोलता मार देना, मेरा बदला तो पूरा हो जाएगा, बोल के फ़ोन रख देता है। इल्टे गुस्से में किसी को फ़ोन लगाता है। यहाँ हॉल हिंजू को बताता है कि ये कुआं मैंने उसके लिए बनाया हूँ जिसने मेरी फैमिली को मारा है। वो पूछती कि कौन ऐसा किया? फिर हॉल बताता है कि तुम 600 साल पहले bulgasal थी और तुमने ही मेरे परिवार को बड़ी बेरहमी के साथ मारी हो, बट उसे विश्वास नहीं होता। हॉल बोलता है याद नहीं है क्या, जब तुम्हारी आत्मा ले लूंगा तो तुम्हें सब याद आ जाएगा। अब जाके ये श्राप खत्म होगा और उसे चाकू से मारने ही जाता है। तभी लीसू आके बताती है सीओ के बारे में कि वो गायब हो गई है, शायद उसे कोई उठा के ले गया है। हॉल उसे चिल्लाता है और हिंजू को बोलता है कॉल करने। वो कॉल करती है तो एक आदमी उठाता है। वो बोलता है कि कब से मिलना चाहता था, डार्क होल बोला था कि अगर इसको उठाऊंगा तो तुम ज़रूर आओगे। फिर वो लोग जाते रहते हैं। होयल आके गाड़ी रोकता है और उसे पूछता है कहाँ लेके जा रहे हो इतनी रात को। हिंजू जल्दी से उसकी कार ले लेती है। हॉल हॉल बोलता है कि अकेले मत जाओ, जाल है बस, मैं बचाऊंगा उसे। हिंजू बोलती कैसे भरोसा कर लूं, कुछ देर पहले मुझे मारना चाहते थे तुम। होयल उसे पकड़ के बोलता मालूम था मुझे तुम ऐसी हरकत करोगे। हिंजू वहां से निकल जाती है। हॉल फिर सब उसको बताता है तो दोनों जाते हैं। फिर दिखाता है पहले का जहां राजा अपने लोगों के साथ मॉन्स्टर को पकड़ने जाता है। तभी पानी में से एक मॉन्स्टर आके राजा का हाथ उखाड़ लेता है। फिर हॉल उसे बचाता है। यहाँ हिंजू कॉल करती है, फोन की आवाज़ सुन के पानी में जाती रहती है, जाते जाते डूब जाती है। फिर हॉल उसको बचाता है और किनारे लेके जाता है। हिंजू हॉल को चिल्लाती कि तुम तो बोले थे सीयू सेफ है, उसके साथ क्यों हो रहा है ये सब। तभी इल्टे कॉल करके बोलता है देखा उसकी आत्मा खत्म नहीं की है, उसकी वजह से एक मासूम लड़की खतरे में पड़ गई ना। वो आदमी मॉन्स्टर है, तुमने उसे मारा थे इसलिए अब वो तुम्हारे आत्मा मतलब हिंजू के पीछे है। अगर तुम्हारी आत्मा खत्म हो जाएगी तो वो लोग रुक जाएंगे, इसलिए उसे यहाँ ले आओ, इससे पहले कोई और पकड़ ले। और याद रखो हम दोनों दुश्मन नहीं है, हमारा दुश्मन वो लड़की है। हिंजू बोलती है कि ले चलो मुझे उसके पास ताकि मेरी बहन बच सके।
बट हॉल बोलता है कि मैं तुम्हारी बहन को बचाऊंगा और तुम्हारी मदद भी करूंगा उसे मारने को, इसलिए उसे मारने का रास्ता ढूंढो। जब तक मैं उसे मार ना लूँ तब तक मैं तुम्हें इंसान रहने दूंगा, मतलब उसे आत्मा नहीं लेगा। और यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अब हॉल का मिशन बदला लेना नहीं बल्कि दूसरे bulgasal को मारना है। सो ये कैसे करेंगे दोनों मिलके नेक्स्ट एपिसोड में ज़रूर देखें।
हॉल अपना इरादा बदल देता है होंगजू को मारने का। अब वो सीयू को बचा के दूसरे bulgasal को मारेगा। ये लोग बात करते रहते हैं, तभी वहाँ से वही आदमी गुजरता है, बट हॉल के ढूंढने से पहले वो सीयू को लेके फुड़ हो जाता है। फिर उसको डार्क हॉल कॉल करके बोलता है कि सीयू को छूना भी मत, उसका इस्तेमाल करके बस हिंजू को पकड़ेंगे। यहाँ होयल हिंजू को बोलता है पुलिस की हेल्प लेने, बट वो मना कर देती है क्योंकि उस किडनैपिंग केस में bulgasal और मॉन्स्टर जो शामिल है। फिर हॉल होयल को बोलता है कि इस नदी के आसपास कोई केस है क्या लोगों के डूबने का जो अजीब सा हो। फिर वो जाके कैप्टन से पूछता है, उसे रिश्वत दे के वो बताता है कि एक अजीब केस तो था, एक नदी में लोग जो डूबे थे वो सबका एक पैर टूटा था, जैसे कोई मॉन्स्टर ने तोड़ा हो। फिर होयल वो लोग को जाके बताता है सब। हिंजू उसे समझाने की कोशिश करती है मॉन्स्टर के बारे में, बट उसे कुछ खास विश्वास नहीं होता है। फिर वो लोग उसके अड्डे पे जाते हैं जो वही नदी के पास था। फिर हॉल हिंजू को चाकू देता है इमरजेंसी के लिए, बट वो बोलती है कभी यूज़ नहीं की हूँ। तो हॉल बोलता पहले तो बहुत मारते फिरती थी इससे। वो गुस्से में चाकू ले लेती है। फिर वो लोग अंदर जाते रहते हैं, तभी सिक्योरिटी गार्ड आके बोलता है कि कोई नहीं है इधर, जाओ यहाँ से। तभी हिंजू कॉन्फिडेंट के साथ बोलती है कि अंदर ही है वो, क्योंकि उसका हाथ कांप रहा होता है। फिर वो लोग अंदर जाते हैं, उसके पीछे वो आदमी बोलता रहता है डाकोल ने धोखा दिया है बोल के स्विमिंग पूल में चला जाता है और जाके होयल का हाथ खींचता है। वो ऐसे दर्द के मारे चिल्लाता है जैसे उसका हाथ तोड़ ही दिया हो, जैसे पहले भी तोड़ा था। फिर हॉल आके बताता है कि वो सब सोच है पिछले जन्म का, आपका हाथ टूटा नहीं है। मौका दे के वो मॉन्स्टर गायब हो जाता है। यहाँ हिंग जो हर रूम में सीयू को ढूंढती रहती है, ढूंढते ढूंढते उसे वो मिल जाती है। तभी वो मॉन्स्टर भी आ जाता है और हिंजू को मारने की कोशिश करता है, उसका गला दबा के फिर उसका पैर खींच के। हिंजू उसे चाकू मार के भागती है और सीयू को लिफ्ट में भेज के खुद जाती है स्विमिंग पूल के पास। तभी वो कमीना मॉन्स्टर उसे पानी में खींचता है और मारने जाता है। तभी हॉल आके उसे लड़ता है और सीयू हिंजू को पानी से निकालती है और बोलती कि चलो यहाँ से, वो bulgasal अगर पानी से निकला तो तुम्हें मार देगा। वहाँ हॉल पानी में उससे लड़ता रहता है, उसे वो मारता है बट खुद भी बेहोश हो जाता है। तो पानी में नीचे जाता रहता है, तब जाके हिंजू उसे पानी से निकालती है। सीयू देख के बोलती है मर गया क्या?
तभी होयल आके बोलता है कि पुलिस आ रही है, तो हिंगजू बोलती है कि पुलिस के आने से पहले हमें जाने दो। फिर वो लोग हॉल को लेके निकल जाते हैं। हिंगजू सीयू को पूरा समझाती है कि यही तलवार है जिसे bulgasal को मार सकते हैं। फिर दोयन की मदद से हॉल को रूम में ले जाती है। वो बोलता है ज़रूर पानी बॉडी में घुस गया होगा, सीपीआर दो, बोल के खुद भाग जाता है। हिंगजू उसको सीपीआर देती है, उसे उठाने की पूरी कोशिश करती है, बट वो उल्टा ही थक जाती है। तब जाके हॉल आंखें खोलता है और बोलता है क्या कर रही हो? हिंगजू बोलती दिख नहीं रहा, जान बचा रही हूँ। हॉल उठता है तो उसे महसूस होता है कि उस मॉन्स्टर ने हॉल का पैर से हड्डी निकाल दिया है। हिंजू उसकी हेल्प करने जाती है, बट खड़ूस हॉल उसे भगा देता है। फिर वो अपनी बहन सीयू के पास जाके सॉरी बोलती है ये सब के लिए, और ये भी बोलती है कि अब से वो उसकी पूरी रक्षा करेगी। फिर आधी रात में हॉल अपने रूम से जाता है, देखता है कि उसके रूम के बाहर हिंगजू चाकू लिए बैठी है, क्योंकि उसे डर रहता है कि हॉल का कभी भी इरादा बदला तो वो हम लोग को मार ना दे। फिर हॉल लड़खड़ाते हुए खून लेने जाता है तो हिंगजू ही उसे लाके देती है। वो पीने जाता है बट हिंगजू को घिन आती रहती है, तो वो बोलता है मैं तो जानवर का ही पी रहा हूँ, तुम तो इंसान का पीती थी। वो बोलती है बस भी करो, मुझे लड़ना नहीं है जख्मी से। हॉल उसे पूछता है मुझे बचाई क्यों, वहीं छोड़ देती। वो बोलती है तुम्हारी मदद से ही उस bulgasal को मार सकते, इसलिए बचाई हूँ। वहाँ कैप्टन होयल से पूछताछ करता है कि कौन मारा वो आदमी को, बट होयल बस बात है यहाँ वहाँ घुमाता है। तभी कैप्टन को चीफ से कॉल आता है कि वो मॉन्स्टर ने सुसाइड किया है, इसलिए केस को बंद कर दो। एंड ये सब बातें वो इल्टे मतलब डार्क होल के घर में रह के बोलता है। इल्टे की सेक्रेटरी बोलती है कि इल्टे मीटिंग में है, जल्दी ही आएंगे। वहाँ इल्टे एक से सवाल करता है कि सीईओ को लेके क्यों नहीं आए, बट वो बोलता है जब तक मैं वहाँ गया था वो लोग चले गए थे। गुस्से के मारे डार्क होल bulgasal बन के उसे काटता है और अपनी सेक्रेटरी को बोलता है कि साफ करने। फिर चीफ से जाके मिलता है, तब पता चलता है कि पंद्रह साल पहले भी इसी चीफ ने हिंगजू के फैमिली का केस बंद करवाया था इल्टे के कहने पे। उसकी सेक्रेटरी बोलती है कि शायद हॉल और हिंगजू ने हाथ मिला लिए हैं। इल्टे बोलता है ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हॉल उससे मुझसे भी ज़्यादा नफरत करता है। वहाँ हॉल सोया रहता है, तभी हिंगजू आके उसका गला दबाती है। फिर पता चलता है कि वो सब हॉल का सपना रहता है। वो उठ के देखता है कि सब भूखे हैं और वो खुद बाहर नहीं जा सकता, तो लीसुक को कॉल करके बुलाता है। वो फिर सबके साथ खाती है। सीयू से पूछती है कि क्यों भाग गई थी शॉप से, तो वो बोलती है कि हॉल की उसने वहाँ फ़ोटो देखी थी, क्योंकि हॉल उसे उतना पसंद नहीं रहता है। फिर लीसुक हॉल को रूम में ले जाके बोलती है कि हिंजू को भी यहीं रखेंगे क्या सबके साथ? वो बोलता है कि हाँ, क्योंकि इल्टे उसके पीछे जो पड़ा है। वहाँ सी और दोयन दोनों लड़ते रहते हैं, तभी होयल आता है और हॉल को बोलता है कि मुझे भी साथ में काम करने दो bulgasal को पकड़ने में, क्योंकि कोई भी केस bulgasal से रिलेटेड होता है तो वो बंद करवा देता है, लोगों को मार के खुलेआम घूम रहा है। बट हॉल बोलता है कि अभी आप डिटेक्टिव नहीं हो, इसलिए हमारा साथ मत दो।
हॉल बोलता है मुझे उसे पकड़ के उसे कुछ पूछना है, बट वो हॉल को अपनी बहन के बारे में नहीं बताता। उसको हॉल पहले bulgasal लगता था, बट फिर हिंजू लोग उसके साथ रह रहे हैं इसलिए अपना शक थोड़ा सा कम कर देता है। तभी लीसुक आके उस पर चिल्लाने लगती है कि और बोलती है ये मेरा बेटा है, इसको कुछ मत बोलो। दोयोन उसे ले जाता है। लीसुक हॉल को बोलती है अपनी माँ को कुछ पैसे दे दो घर का सामान लाने के लिए। वहाँ होयल ये लोग से हालचाल पूछता है तो हिंजू बोलती है हमें हॉस्पिटल छोड़ देंगे क्या, चेकअप करवाना है। फिर सीयू आगे जाती है। हिंजू अपने पैर का जख्म देखती है जो उसको मॉन्स्टर ने पैर खींचते टाइम दिया था। फिर वो हॉल को बोलती है कि हॉस्पिटल जा रही हूँ, वहाँ से घर जाऊँगी अपनी मॉम और बहन की यादगार सामान लेने के लिए। बट हॉल मना कर देता है और बोलता है कि वो तुम्हारी फैमिली नहीं थे, बस किस्मत वाली थी जो वो लोग इस जन्म में तुम्हारी फैमिली बन गए। बट हिंजू जिद करती है तो हॉल बोलता है जब तुमने मेरी मदद मांगी इल्टो को मारने के लिए तब से तुम मेरी हो, अगर वहाँ जाओगी तो याद रखना इल्टे हाथ में चाकू लिए तुम्हारा इंतज़ार कर रहा होगा, तुम मेरे बिना कहीं नहीं जा सकती। वहाँ इल्टे वो लोग के घर जाके देखता रहता है, तभी उसे डायरी दिखती है जिसमें लिखा होता है bulgasal को मारने का। यहाँ होयल सीयू को लेके हॉस्पिटल जाता है। पीछे से लीसुक और दियोन मार्केट जाते हैं। हिंजू देखती है कि हॉल का पैर एकदम ठीक हो गया है तो उसे बोलती है कि चलो बात करते हैं कि इल्टे को कैसे मारेंगे। तभी उसकी नज़र उसकी पोर्ट्रेट पे पड़ती है, वो देख के वो शॉक हो जाती है। तभी वो गिर जाती है चलते टाइम। फिर हॉल उसकी जख्म पे पट्टी लगाता है। हिंजू बोलती है अब से जो बोलोगे वो करूँगी, मैं तुम्हें आत्मा दे दूँगी इल्टे के मरने के बाद, फिर तुम मुझे वो कुएं में डाल देना। और मैं ये सब इसलिए कर रही हूँ अपनी फैमिली का बदला ले सकूँ, ना कि इसलिए कि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, क्योंकि तुम्हारी कमज़ोरी जानती हूँ। अगर तुम्हें इतना चोट दे दूँ कि तुम बेड से हिल ना पाओ तो भाग सकती हूँ। हॉल बोलता है तो तुम्हें फिर से मैं ढूंढ निकालूंगा। हिंजू बोलती है सबूत क्या है कि मेरी आत्मा तुम्हारी है? तो हॉल बताता है कि सारे मॉन्स्टर को मैंने पिछले जन्म मार दिया था, इसलिए वो तुम्हारे पीछे पड़े हैं क्योंकि तुमने मेरी आत्मा ली हो। हिंजू बोलती है तो फिर सबूत क्या है कि मैं bulgasal थी? तो हॉल बोलता है जब मैं चाकू से मारा था तब तुम बोली थी कि उस निशान के साथ जन्म लोगी, तुम्हारी बहन की बॉडी चेक किया था, उसके पास निशान था। तभी हिंजू दिखाती है कि उसके पास कोई निशान नहीं है और बोलती है कि अगर मेरे पास निशान नहीं है तो मतलब मैं bulgasal नहीं थी ना। हॉल शॉक होके उसे पूछता है कौन हो तुम फिर? एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। सो क्या ये हिंजू वो नहीं है जिसे वो हॉल समझ रहा है? क्या हॉल बस उसकी शक्ल देख के उसे मारने वाला था? तो ये सब सवाल के जवाब के लिए नेक्स्ट एपिसोड ज़रूर देखें। चाकू का निशान नहीं रहता है। इस बात से शौक हॉल हिंजू को बोलता है कि चलो अब भी जाके पता करते हैं कि तुम bulgasal थी या नहीं। फिर घर में लीसुक और दियोन आके देखते हैं कि घर में कोई नहीं है। वहाँ हॉस्पिटल में होयल को मालूम हो जाता है कि सीईओ प्रेग्नेंट है तो उसे उसके बॉयफ्रेंड के बारे में पूछता है, बट जब सुनता है कि उसने ब्रेकअप कर दिया है तो उसको बहुत सुनाता भी है।
फिर वो bulgasal के बारे में पूछता है तो सीईओ बोलती है बस उसका नाम पता है, इल्टे है। फिर हिंगजू भी सीईओ को कॉल करके हाल खबर लेती है। हॉल उसकी फिक्र करके पूछता है ठीक है ना सीईओ? हिंगजू बोलती मेरी बहन की फिक्र तुम क्यों कर रहे हो? बट वो जवाब नहीं देता। फिर उसे वो जगह के बारे में बताता है कि 50 साल पहले ये घर में आग लगी थी और उनकी बड़ी बेटी तुम ही थी, मतलब हिंगजी का पिछला जन्म 50 साल पहले था, तब उसका नाम वायन रहता है। वो bulgasal से डर के मारे घर में ही पैक रहती थी। उसकी फैमिली वाले उसे बहुत परेशान थे, बट उसकी छोटी बहन गोबन उसे समझती थी। फिर अचानक एक दिन उस घर में आग लग गई। गांव वाले बोलते हैं कि वायन ने ही घर में आग लगा के भाग गई है। बस उसकी छोटी बहन बचती है गोबन, जो कि वही आंटी रहती है जिसने ये लोग को सहारा दी थी। अब जाके हिंजू को समझता है कि गोबन उसे वो उस वक्त बोल रही थी कि भाग के नहीं जाना चाहिए था, हमारे पेरेंट्स मर गए। हिंजू को विश्वास नहीं होता कि उसने अपनी फैमिली को 50 साल पहले मारी थी। हॉल उसे जंगल में ले जाता है और बोलता है कि इधर ही वायन का सामान मिला था, शायद इल्टे उसकी बॉडी ले गया होगा मार के। बट हिंजू को कुछ याद नहीं आता, बल्कि वो तो शौक में रहती है कि वायन अपनी जान बचाने के लिए अपनी फैमिली को क्यों मारेगी। हॉल बोलता है शायद इल्टे को बताने के लिए कि वो आग में मर गई है। हिंजू बोलती तब भी ऐसा करना कितना बुरा है। हॉल बोलता भूलो मत, तुम भी bulgasal थी, बट क्या मालूम बिना याददाश्त और बिना चाकू के निशान के साथ जन्म ली हो, बोल के चला जाता है। हिंजू चल नहीं पाती उसके पैर की चोट की वजह से, तो हॉल उसे उठा के ले जाता है और बोलता है यहीं रहेंगे जब तक तुम्हें कुछ याद ना आ जाए। यहाँ होयल इल्टे के बारे में पता करने के लिए कैप्टन के पास जाता है, बट उसे भी कुछ मालूम नहीं रहता। फिर होयल उसे पूछता है कि किसने केस बंद करने बोला था, क्योंकि मुझे लग रहा है वो केस के पीछे ज़रूर इल्टे ही का हाथ होगा। तभी वहाँ से चीफ जाता है, कैप्टन बताता है उसे सब, तो होयल उसका पीछा करके इल्टे के घर पहुंच जाता है। वहाँ अंदर घर में इल्टे बड़े बड़े लोग को बुला के बातें करता है। तभी उसे एक का कॉल आता है, वो बोलता है कि हॉल और हिंजू दोनों साथ में गए हैं। इल्टे बोलता है पता करने किधर गए हैं और क्यों गए हैं। वहाँ हॉल और हिंजू दोनों होटल में रहते हैं। रात में हिंजू वायन के बारे में सपना आता है तो वो रोती रहती है। उसे तड़पा देख हॉल को अच्छा लगता है। फिर सुबह हॉल उसे बोलता है कि वायन के बारे में उसके पड़ोसी से पूछेंगे, जिसे 50 साल पहले का याद रहेगा। वहाँ लीसुक ये दोनों को वॉशरूम साफ करने का काम देती है, बट दोनों लड़ते रहते हैं, अपनी दुख भरी कहानी सुना के बोलते हैं कि तुम करो तुम करो। तभी लीसुक आके अपनी कहानी सुनाती है कि एक एक्सीडेंट में उसने अपने पेरेंट्स को खो दी थी और शादी के बाद उसका हस्बैंड उसे चीट करके छोड़ दिया था। उसकी कहानी सुन के दोनों की बोलती बंद हो जाती है एंड दोनों मिलके साफ करने जाते हैं। फिर सीईओ लीसुक से पूछती है हॉल से वो कैसे मिली, तो वो बताती है कि एक्सीडेंट में हॉल ने उसको बचाया था, फिर अनाथ आश्रम में भी फाइनेंशियली सपोर्ट किया था। सीईओ बोलती है आपको खुद नहीं जानना क्या कि क्या हुआ था, हो सकता है ना हॉल झूठ बोल रहा हो।
मैं पिछले जन्म का देख सकती हूँ, आपका देख के बताऊँ क्या? वहाँ हॉल और हिंजू एक आंटी से पचास साल पहले का पूछते हैं तो वो आंटी बोलती है कि ये सब बातें मत करो और ना किसी से पूछो, नहीं तो गांव वाले तुम लोग को मारेंगे, चलो जाओ यहाँ से। हिंजू बोलती है कि वायन की बहन गोबन मेरी ग्रैंडमा है, इसलिए प्लीज़ जो पता है वो बता दीजिए। वो फिर बताती है कि उस एक्सीडेंट के बाद गांव में बहुत से घर जले। गांव की शमन बताती है कि वायन की आत्मा इस गांव में अभी भी है। वो लोग जले हुए घर को जाके देख जो हाल ही में ही जला था। हिंजू बोलती कि कौन घर को जलाया होगा, वायन को तो मरे पचास साल हुए हैं। हॉल बोलता है ज़रूर ये काम गपसंग का होगा, जो कि मॉन्स्टर है, वो लोगों को जला के मारती थी। हिंजू बोलती है फिर तो ज़रूर उसने ही आग लगाई होगी पचास साल पहले, मतलब वायन ने नहीं मारी अपनी पेरेंट्स को, चलो उसे ढूंढ के सच जानते हैं। वहाँ वो आंटी एक आदमी को हिंजू के बारे में बताती है कि वो पचास साल पहले के बारे में पूछ रही थी। यहाँ हॉल पहले का सोचता है कि जब वो वायन को ढूंढते ढूंढते गांव में आया था तब उसके घर में पहले से ही आग लगी थी। वो अंदर जाके चेक करता है, तब जाके वो एक छोटी बच्ची को बचाता है और उसे वायन की फ़ोटो दिखा के पूछता है तो वो बोलती है कि ये तो पहाड़ की तरफ गई है। हॉल जाता रहता है, तब जाके उसकी आंख में आता है और वो बोलती है उधर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, डार्क होल ने उसकी आत्मा ख़त्म करके मार दिया है, अगर उसे ढूंढना है तो आग का पीछा करो। हॉल शौक रहता है ये सब सुन के। फिर वो लड़की सेम बातें बोलती है जो ओल्ड लेडी बोली थी हॉल के बारे में 600 साल पहले कि उसको पैदा होते ही मार देना चाहिए था, तब जाके ये सब नहीं होता। सो वो लड़की और कोई नहीं लिसुक रहती है। वहाँ सीईओ भी लिसुक की मेमोरी में देखती है कि उसको हॉल ने आग से बचाया था। फिर हॉल उसे अनाथ आश्रम में भी डालता है। फिर वो रोते हुए मेमोरी में सीईओ से बात करती है कि तुम मेरी मेमोरी देख रही हो, मेरी मेमोरी ले लो क्योंकि बहुत दर्दनाक है वो। सीईओ पूरी शौक हो जाती है। उसको शांत करने के लिए लीसुक पानी लेने जाती है, तभी दोयन बोलता है सफाई कर दिया हूँ इसलिए थोड़ा बाहर से आता हूँ। यहाँ ये दोनों शमन के घर जाते हैं क्योंकि गांव वाले बोले हैं कि शमन का बेटा नहीं सबको बोला था कि वायन ने ही अपने घर जला के भाग गई है। और शमन के बेटे से पूछता है जो सामान लिए कहीं जा रहा था। पूछने पे वो बोलता है कि बहुत पुरानी बात है इसलिए याद नहीं है, बोल के चला जाता है। हिंगजा बोलती है कि ये मॉन्स्टर नहीं है क्योंकि उसका हाथ नहीं कांपता, बट फिर घर के अंदर की तरफ उसका हाथ कांपता है तो अंदर जाके देखती है कि गेपसंग बीमार पड़ी है। वो हिंजू को देख के बहुत शौक वाला खुश होती है। हॉल के पूछने पे वो बताती है कि पचास साल पहले उसने ही आग लगाई थी क्योंकि उसको डार्क होल ने धोखा दिया था। फिर उसके बाद से वो आग मजे लेने के लिए लगाने लगी। वो ये भी बोलती है कि जब उसके बेटे ने उसे हिंजू के बारे में बताया तो वो अपने बेटे को उसे जलाने के लिए भेजती है। ये सुन के हिंजू भागती है और हॉल को बोलती है कि पिछले जन्म में मैं अपने पेरेंट्स को नहीं बचा पाई, बट इस बार मासूम लोगों को ज़रूर बचाऊंगी।
फिर हॉल उसे तलवार दे के बोलता है कि उसके रूम के अंदर नहीं जाना, मैं आता हूँ। वहाँ वही होटल में जहाँ दोनों रुके थे, श्यामन का बेटा हिंजू के फोटो दिखा के पूछता है। फिर जब कंफर्म होता है तो होटल में आग लगाने जाता है, तभी हॉल आके उसे रोकता है। उधर वो मॉन्स्टर हिंजू को बताती है कि उसने 50 साल पहले उसका पीछा की थी, बट फिर डार्क होल उसे मार देता है। ये भी बोलती है कि उसे डार्क होल का सीक्रेट पता है। वहाँ इल्टे से मिलने दोयुन आता है क्योंकि इल्टे ने उसे हॉल पे नजर रखने बोला था। मतलब ये इल्टे का खबरी है जो वो लोग की सारी बातें इसको बताता है। इल्टे उसे बोलता है कि हॉल पे नजर रखने बोला हूँ ताकि हम लोग उसे हिंजू से बचा सके। दोयन बोलता है कि हिंजू के बारे में जैसा बोल रहे हो वैसा नहीं लगती है वो। इल्टे बोलता है कि अभी यादाश्त नहीं है उसकी, वो वही मॉन्स्टर है जो इंसान का खून पीती है। दोयन को जासूसी करना अच्छा नहीं लग रहा था, बट इल्टे बोलता है कि उसका छोटा भाई इस साल डिस्चार्ज हो जाएगा। इल्टे उसके बीमार भाई का इलाज जो करवा रहा था। ये सुन के वो फिर से जासूसी करने के लिए तैयार हो जाता है। वहाँ वो मॉन्स्टर डार्क होल का सीक्रेट धीरे से बोलती है, उसे सुनने के लिए हिंजू उस रूम में चली जाती है। यहाँ दोयन इल्टे को बोलता है कि तुम्हें हिंजू चाहिए तो बाकी लोगों को परेशान मत करो, सीईओ अच्छी है। वो बोलता है ठीक है। फिर जाते जाते दोयन को बताता है कि दोनों 50 साल पहले वाले गांव में गए हैं हिंजू की याददाश्त लेने। ये सुन के वो गपसंग का नाम लेता है। वहाँ वो मॉन्स्टर बोलती है कि डार्क होल की कमजोरी तुम हो, बोल के हिंजू का गला दबाती है। वो दर्द से तड़पती है एंड यहाँ डार्क होल भी दर्द से तड़पता है। वहाँ वो बोलती है कि 50 साल पहले डार्क होल ने तुम्हें चाकू से मारा था, बट दर्द उसे भी हो रहा था, ये कैसा कनेक्शन है तुम दोनों के बीच में। तभी हॉल आके उसे बचाता है और उस मॉन्स्टर को मार देता है। यहाँ इल्टे दर्द के मारे बोलता है अगर मुझे इस दर्द से छुटकारा पाना होगा तो उसे जल्दी से जल्दी मारना होगा। वहाँ हॉल उसे माउंटेन में ले जाता है और वायन की बॉडी का स्केलेटन दिखाता है जो कि उसे मॉन्स्टर के बेटे ने बताया था। हिंजू बोलती है कि इसने अपनी जान बचाने के लिए अपने परिवार को आग में छोड़ दी थी, मुझे इसके लिए ज़रा सा भी बुरा नहीं लग रहा। वो कंफ्यूज हो जाती है कि वो अब कौन है, जैसी अभी है वो या फिर वो भी वायन जैसी है। पहाड़ उतरते टाइम हॉल उसे अपने बैग पे लेके आता रहता है, तब जाके वो अपना नाम हिंजू को बताता है। हिंजू को फील होता है कि कैसे उसने उसकी जान बचाया था, तो उसे पीछे से टाइट पकड़ती है एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अब हिंजू के दिल में bulgasal हॉल के लिए थोड़ी थोड़ी फीलिंग जाग रही थी। इसके आगे क्या होगा ये जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर देखें। एपिसोड में देखे थे हॉल और हिंजू पहाड़ से उतरते हैं, फिर बारिश होने लगती है तो एक जगह रुकते हैं। हिंजू से पूछती है कि तुम मेरे से आत्मा लेके क्या करोगे? वो बोलता है फिर मर जाऊंगा क्योंकि और कुछ करने को नहीं रहेगा। हिंजू बोलती सिर्फ बदला लेना था और कुछ जो तुम्हें करना हो, क्योंकि मुझे तो बहुत कुछ करना है। पहले इल्टे को मार के सीईओ के साथ नॉर्मल लोगों की तरह जीना है, भागते नहीं रहना है।
हॉल बोलता है ये सब बोल के सिंपैथी लेना चाहती हो? वो बोलती नहीं नहीं। फिर सॉरी भी बोलती है कि उसकी वजह से हॉल को पिछले जन्म तकलीफ हुई थी। फिर वो लोग घर जाके देखते हैं कि अब हॉल का भूत बंगला रहने लायक हो गया है। वहाँ हॉल लीसुक से पूछने जाता है, तभी उसके आंग में आता है और वो बोलती है कि अभी जिसकी याददाश्त नहीं है, अगर उसकी याददाश्त आ जाए तो सब मारे जाएंगे, जैसे पिछले जन्म भी हुआ था। तभी होयल आता है, हॉल लीसुक से पूछता है उस बारे में जो उसने बोली थी, बट उसे कुछ याद नहीं रहता। होयल फिर वो दोनों को इल्टे की फ़ोटो दिखाता है और बताता है कि उसने इल्टे का घर ढूंढ लिया है। हॉल भड़क जाता है होयल के अकेले काम करने पे, जिससे उसकी जान को खतरा भी हो सकता है। हिंजू भी बोलती है कि इल्टे को जल्दी ही मार देंगे, बस तरीका ढूंढना होगा, इसलिए जब तक के लिए आप अकेले छानबीन मत करिए। फिर हॉल होयल से बाहर पूछता है कि bulgasal से इतनी नफरत क्यों है, बताओ मुझे। इतना पूछने पे होयल बोलता है कि दो पैक पे बताऊंगा। फिर दोनों पीने जाते हैं। होयल उसे बताता है कि पंद्रह साल पहले वो हिंजू के केस पे था, बट ज़्यादा छानबीन कर रहा था करके इसलिए उसे निकाल दिए। उसके बाद उसकी जूनियर छानबीन कर रही थी, बट फिर वो एक रूम में लटकी हुई मिली। सब बोलते हैं कि उसने सुसाइड की है, बट मुझे लग रहा है कि इसके पीछे भी इल्टे का काम है, क्योंकि तीन दिन बाद उसके बेटे का बर्थडे था, तो वो खुद को कैसे मारेगी। फिर हॉल देखता है कि उसका हस्बैंड उसके पिछले जन्म का फादर जैसा दिख रहा है। वहाँ सीईओ हिंजू को सब बताती है कि उसने लिसुक की मेमोरी देखी थी, उस मेमोरी में उसने बात भी की थी। फिर वो हिंजू को भी बोलती है कि तुम्हारी मेमोरी देखूँ क्या, बट वो मना कर देती है बहाना मार के। फिर हिंजू हॉल को जाके पूछती है लीसू की भविष्यवाणी के बारे में कि क्या वो सच हो जाएगा, अगर मेरी याददाश्त आ गई तो क्या मैं सबको मार दूंगी। हॉल बोलता है अभी के लिए कुछ नहीं बोल सकते हैं, इसलिए कुछ याद करने की कोशिश मत करो, मैं कुछ रास्ता निकालता हूँ। बट हॉल को तो वो फोटो खाई जा रही थी, तो सुबह जाता है उसको ढूंढने, देखता है कि अभी भी वो शराब पी के टल्ली है। फिर सुबह से शाम तक उसका पीछा करता है। फिर हॉल उसको घर छोड़ता है तो देखता है कि वो अपने बेटे को मार रहा है। तो हॉल अपना 600 साल पहले का बदला ले लेता है उसको सुना के कि पहले भी आपने अपने बेटे को दारू के लिए बेच दिए थे, कुछ तो इंसानियत रखो, बोल के चला जाता है अपने घर। वहाँ सुबह से हिंजू उसका इंतज़ार करती है लीसू की भविष्यवाणी के बारे में बात करने के लिए। वो बोलती है कि डर लग रहा है कि कहीं मेरी याददाश्त ना आ जाए और मेरी वजह से किसी को तकलीफ हो, और ये सब मैं किसी और से बात भी नहीं कर सकती हूँ तुम्हारे सिवा। हॉल की पहले से सटकी रहती है तो बेचारी को झाड़ देता है कि तुम्हारी वजह से पिछले जन्म मैंने सब अपने को खो दिया था, बट इस बार किसी को नहीं खोऊंगा, इसलिए कुछ मत करो। तभी सीईओ आ जाती है। फिर बाद में वो हिंजू से पूछती है कि क्या बोल रहा था हॉल, तो हिंजू बताती है कि पिछले जन्म में bulgasal थी और मैंने उसकी फैमिली को मारी हूँ। फिर उसके बाद उसकी आत्मा दो में डिवाइड हो गई है। संज्ञान को bulgasal के बारे में पता था बट मुझे कुछ याद नहीं है। लिसुक जिस भविष्यवाणी के बारे में बोल रही थी वो मेरे बारे में था, इसलिए मुझे डर लग रहा है कि कहीं मैं वायन जैसी ना बन जाऊं जो अपनी जान बचाने के लिए अपनी फैमिली को छोड़ दी थी।
सीओ से बोलती क्या बकवास है, नहीं हो सकता, क्या संगन सही में बुरी थी? इल्टे से तुम लोग बहुत अच्छे हो। फिर हिंगजू बोलती है कि मुझे कहीं जाना है हॉल से छुप के। फिर वो चली जाती है। वहाँ इल्टे दर्द के मारे पूरी रात जागता है। वो अपनी सेक्रेटरी को बोलता है हॉल से मिलना होगा, शायद वो भूल गया है कि 600 साल पहले क्या हुआ था। फिर वो अकेले ही निकल जाता है एंड उसका पीछा होयल करता है। उसका पीछा करते करते वो जंगल में चला जाता है। देखता है कि इल्टे की कार और एक ट्रक रखा है। तभी इल्टे आके बोलता है कि मेरा पीछा कर रहे हो? वो बोलता है नहीं नहीं, बीच रास्ते में ये गाड़ी थी इसलिए चेक कर रहा था। इल्टे बोलता ऐसा है क्या, बट ये रास्ते में आगे तो कुछ नहीं है, तुम मेरा पीछा मेरे घर से कर करके यहाँ पहुँचे हो ना। होयल वो ट्रक के ड्राइवर के बारे में पूछता है क्योंकि उसे डर लगता है कि कहीं इल्टे ने उसे काटा तो नहीं है। बट वो लोग फिर आके ट्रक हटाते हैं। इल्टे होयल को बोलता है कि चलो बात करते हैं। यहाँ हिंगजू बोगन से जाके मिलती है, वो आयन बन के उससे माफ़ी मांगती है कि उसकी वजह से मॉम डैड मर गए। बट बोगन बोलती है कि हम लोग में से कोई तुम्हारी बात नहीं सुना, तुम सबको बोली थी भागने के लिए कि bulgasal आ रहा है, बट कोई विश्वास नहीं किया। यह सब उस डार्क होल का काम है। बुल-, bulgasal जिसके हाथ में निशान है वो तुम्हारे पीछे 600 साल से पड़ा है क्योंकि वो समझता है कि तुमने उसकी फैमिली को मारी हो, बल्कि डार्क होल ने मारा था। सो ये रहता है सबसे बड़ा ट्विस्ट। वहाँ इल्टे और होयल बात करते हैं। होयल बोलता है क्या तुम मुझे भी खाओगे? bulgasal जो वो हॉल और इंजू के बारे में पूछता है बट होयल कुछ नहीं बताता। इल्टे बोलता है जब मालूम है कि मैं तुम्हें मार दूंगा तो बीच जंगल तक पीछा क्यों किए? फिर वो अपनी जूनियर के बारे में पूछता है तो इल्टे बोलता है मैंने नहीं मारा, मैं तो बस अपने आदमी को बोला छानबीन रोकने। फिर वो पूछता है अपने फादर के बारे में जो कि सीरियल किलर रहता है उस टाइम का। तो इल्टे बोलता है कि मुझसे क्या पूछ रहे जब तुम्हारे आसपास ही एक और bulgasal है। तो वो शॉक हो जाता है और बोलता है कौन है? इल्टे बोलता है कि तुम मेरा पीछे आए हो, ये बात किसी को बताए हो नहीं ना? ये सुन के होयल पूरा डर के मारे कांप जाता है। वो बोलता है कि मैं किसी को बिना वजह नहीं मारता और हॉल को बोलना कि मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकता हूँ बोल के जाता है। देखता है कि उसकी सिक्योरिटी पहुंची है क्योंकि उसने देख ली थी होयल उसका पीछा कर रहा था। इल्टे बोलता है कि उसको जाने दो, कुछ मत करना, फिर बोल के चला जाता है। होयल कांपता हुआ कार में बैठता है, तभी सिक्योरिटी उसकी कार ठोक देती है और हिंजू को कॉल लगाती है। वहाँ घर में हॉल हिंजू को ढूंढता है बट सीयू बहाना मारती रहती है कि सोई है। फिर हिंजू सीईओ को कॉल करती है। वो हॉल को बताती है कि होयल को देख सुनी ने किडनैप की है, वो तुम्हें बुला रही है मुझे नहीं, क्योंकि वो जानती है कि मेरी आत्मा का मालिक तुम हो।
देख सुनी जो रहती है वो पिछले जन्म की मॉन्स्टर रहती है। फिर हॉल जल्दी से वहाँ पहुँचता है। यहाँ दो यन इल्टे को कॉल करके बोलता है कि तुमने होयल को किडनैप की हो, तुम तो हिंजू के पीछे थे ना। वहाँ हॉल देखता है कि होयल लटका है तो रस्सी खोलने जाता है, तभी पीछे से सिक्योरिटी आके उसे जहर वाला इंजेक्शन दे देती है। होयल लड़खड़ाते हुए रस्सी के पास जाता है, वो फिर से उसे इंजेक्शन लगाती है। हॉल हिम्मत करके होयल को खोल देता है। सिक्योरिटी गुस्से के मारे उसका गला चाकू से काटती है। होयल उसे बचाने के लिए उसके सामने आता है। सिक्योरिटी अब होयल को मारने जाती है। हिल्टे आके सिक्योरिटी को गला काटता है और बोलता है, बोला था ना कुछ नहीं करने। फिर वो होयल का रस्सी खोलता है। होयल हॉल को घायल देख के हॉस्पिटल में कॉल करने जाता है, बट इल्टे उसे रोकता है और बोलता है अपने आप ठीक हो जाएगा क्योंकि ये भी bulgasal जो है मेरी तरह। होयल पूरा शौक होके वहां से भाग जाता है। यहाँ इल्टे हॉल को बोलता है कि मैंने तुम्हारी जान बचाया हूँ ताकि तुम मेरी मदद कर सको, हिंजू से ज्यादा क्लोज मत हो, अपना बदला याद रखो, उसने ही तुम्हें श्राप दी थी और तुम्हारी फैमिली को मारी थी, इसलिए मेरी मदद करो ताकि ये डार्क होल भर जाएगा। अगर उसकी याददाश्त आ जाएगी तो वो सबको मार देगी और मैं किसी को नहीं मारूंगा। देखे ना अभी होयल को भी बचाया, इसलिए प्लीज मेरी मदद करो। उसे अपनी बातों से पिघलाता रहता है। तभी वहाँ हिंजू पहुंचती है। हॉल बोलता है यहाँ क्यों आई, तुम्हें तो घर जाने बोला था ना। वो बोलती तुम्हारी फिक्र हो रही थी इसलिए आई हूँ। इल्टे बोलता है <laughs> देखो उसका चेहरा कितना मासूम वाला बनाई है, पिघलना मत क्योंकि उसने तुम्हारी फैमिली को मारी है और तुम्हें भी मारने की कोशिश की थी, एक दिन वो तुम्हें भी मार देगी। हिंजू बोलती नहीं ये सब गलत है, मैंने नहीं तुमने हॉल की फैमिली को 600 साल पहले मारे थे। हॉल शॉक हो जाता है। इल्टे बोलता है इसका भरोसा मत करो। एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। सो, जिस बदले की आग के लिए हॉल 600 साल तक भटक रहा था, अब मालूम पड़ा कि दुश्मनी कोई और ही है। सो, अब आगे क्या करेगा हॉल, जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर
देखे तो हिंजू बताती है कि हॉल की फैमिली को 600 साल पहले मारने वाला इल्टे मतलब डार्क होल है।
इल्टे बोलता है इसका भरोसा मत करो, झूठ बोल रही है ये, ऐसा मासूम चेहरा बना के झूठ कैसे बोल सकती हो। हिंजू कुछ बोलने जाती है तो इल्टे उसका गला दबाता है। वो बोलती है कि तुम्हारा सीक्रेट जान ली हो, तुम मुझे मारोगे तो तुम्हें भी तकलीफ होएगी। इल्टे बोलता है बट ये करने से तुम मर जाओगी और मैं जिंदा बच जाऊंगा। फिर पूरी ताकत लगा के उसका गला दबाता है। तभी पीछे से हॉल उसे इंजेक्शन देता है, वही जहर वाला, और बोलता है कि मैं सच जान के वापस आऊंगा। फिर होयल भी वापस आ जाता है, हॉल की मदद करके उसे ले जाता है। फिर ड्रामा दिखाता है हजार साल पहले का, जहां इल्टे नॉर्मल इंसान रहता है एंड उसका फादर होयल रहता है। वो सुनता है कि उसका फादर बोल रहा है कि वो अपने दूसरे बेटे के साथ गांव छोड़ के चले जाएगा और इल्टे को यहीं छोड़ देगा क्योंकि वो बहुत बीमार रहता है और ना ही ताकतवर रहता है। फिर उसकी वाइफ आके बोलती है कि दूसरा बेटा अभी तक नहीं आया है शिकार करके। ढूंढने पे उसे दूसरे बेटे की लाश मिलती है। इल्टे बोलता है कि इसको bulgasal ने मारा है, मैं जानता हूँ कहाँ है वो।
बल्कि ये खुद ही मारा रहता है। होयल को याद आता है कि कैसे हॉल ने उसकी जान बचाया था, इसलिए वो वापस आया था उसकी हेल्प करने के लिए। हिंजू कार में उसे समझाती कि हॉल इल्टे से अलग है। वहाँ दिखाता है कि जब इल्टे अपने सौतेले भाई को मार रहा था तब कोई उसे मारते हुए देख लेता है, तो फिर इल्टे वो लोग को मारने जाता है, फिर उसे हिंजू बुलगसल रोकती है। फिर इल्टे को जहर से लड़ने के लिए ताकत चाहिए तो वही ट्रक वाले का खून पीता है। यहाँ हॉल होश में आने के बाद पूछता है हिंजू को, तो हिंजू बताती है कि गोबन ने बताई है मुझे ये सब। तो हॉल बोलता है मैं जाके खुद सुनूंगा, बट उसकी हालत उतनी ठीक नहीं रहती है। तो हिंजू बोलती है कि मेरा खून पी ले लो, ऐसे तुम जिंदा नहीं रह सकते हो। बट हॉल होयल से किया हुआ वादा नहीं तोड़ता। वहाँ होयल सदमे के मारे पीता रहता है। फिर दिखाता है पहले का जहाँ होयल और उसकी बहन मिलकर खा रहे होते हैं, तभी उसका फादर जहर वाला दूध लाता है और बोलता है पीने। होयल उनके मुंह पे फेंक के अपनी बहन को लिए भाग जाता है। तभी bulgasal आता है और उसके फादर को मार देता है, क्योंकि वो लोगों के खाने में जहर डाल के मारता था। उसी में उसकी बहन भी मर जाती है। यहाँ हॉल होयल से मिलने आता है उसे थोड़ा समझाने के लिए, बट उसे डरा हुआ देख हॉल कुछ नहीं बताता। होयल सोचता है कि अब दोनों bulgasal में से कोई एक ने ही मेरी बहन को मारा होगा। फिर हॉल और हिंजू रात में गोबन से मिलने निकलते हैं, फिर एक जगह रुकते हैं। सुबह हिंजू देखती है कि अब उसका जख्म ठीक हो गया है, तो बोलती है कि bulgasal के अपने ही फायदे हैं। हॉल बोलता है ऐसा है क्या, थोड़ा रुको, ये जिंदगी तुम्हें ही मिल जाएगी। हिंजू बोलती नहीं नहीं आराम से देना। हिंजू खुश रहती है कि उस बेचारी से हॉल की फैमिली को मारने का इल्ज़ाम अब हट जाएगा। वहाँ इल्टे दोयन को बुलाता है मिलने। दोयन उसे थैंक यू बोलता है होयल को बचाने के लिए। इल्टे हिंजू पे बहुत भड़का रहता है कि वो उसके और हॉल के बीच में आ रही है, इसलिए दोयन को बोलता है कि हिंजू को लेके यहाँ आओ हॉल को बिना बताए, बट वो ये करने को तैयार नहीं रहता। तो इल्टे उसे इमोशनल ब्लैकमेल करता है ये बोल के कि तुम मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते, वो भी उसके बाद जो मैंने तुम्हारे और तुम्हारे भाई के लिए किया। हमें हिंजू को हॉल से अलग करना होगा, तुम उसे लेके आ जाओ, फिर उस घर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं तुम्हारा पूरा ख्याल रखूंगा। बेचारा सोचते हुए घर आता है। यहाँ उसे लीसू से माँ का और सीयू से बहन का प्यार मिलता है, तो उसका मन घर छोड़ के जाने का नहीं करता। वहाँ हिंजू गोबन से बातों बातों में पूछती है डाकोल के बारे में। फिर गोबन हॉल के हाथ में निशान देखती है तो डर जाती है और बोलने लगती है हिंजू को कि भागो यहाँ से, वो आ गया है तुम्हें लेने। बेचारा हॉल सच सुन नहीं पाता है, बट बोगन को डरा हुआ देख उसे यकीन हो जाता है कि वायन उसे डर के ही भागी होगी, मतलब उसने ही हॉल की फैमिली को मारी है। हिंजू का मुंह बन जाता है कि हॉल उसकी बातों पे भरोसा नहीं करता। वो बोलती है कि अगर वायन पे भरोसा नहीं है तो कोई और है क्या तुम्हारी फैमिली का इधर जो उस टाइम पे मरा था, क्योंकि सीओ उसका अतीत देख के बता सकती है कि क्या हुआ था उस टाइम।
फिर घर पे हॉल सीयू को बोलता है कि खुद का अतीत देख सकती हो क्या? हॉल उसे बताता है कि तुम्हारे पिछले जन्म में हम लोग मिले थे, इसलिए एक बार ट्राई करके देखो। फिर सीईओ ट्राई करती है पहले का देखने का, बट उसको कुछ नहीं दिखता। वो हिंजू से बात करती रहती है, तभी फिश की स्मेल आती तो फिर वो जाती है वोमिटिंग करने। फिर लिसुक और हॉल को भी मालूम हो जाता है कि वो प्रेग्नेंट है। फिर हॉल सीरियस में बैठा रहता है। लिसुक आके बोलती तुम्हें क्या शौक लगा है न्यूज़ से? वो बोलता है मैं सोच रहा हूँ काश आईचैन भी हमारे साथ रहता, मतलब उसका अंधा बेटा। लिसुक बोलती है कि मिस कर रहे हो क्या अपने बेटे को, ज़्यादा उम्मीद मत रखो, अगर मिलना होगा तो ज़रूर मिलोगे। मैं सीयू के लिए दवा लेने जा रही हूँ, तुम दोयन को देखो पूरा दिन रूम में बंद है, शायद कोई लड़की का चक्कर है। फिर वो दोयन से बात करने जाता है। दोयन उसे बताता है कि एक मेरा छोटा भाई है, वो बहुत बीमार है, इसलिए हॉस्पिटल में एडमिट है एक सपोर्टर की वजह से। अब वो सपोर्टर ने मुझे एक काम करने बोला है जो मुझे नहीं करना है, बट मना भी कैसे करूं। हॉल बोलता है अगर नहीं करना चाहते हो तो मत करो। उसे काम पूछता है कि क्या दिए है, बट दोयन उसे नहीं बताता, तो उसे खटकता है। तो डिटेक्टिव को कॉल करके बोलता है कि पता करने कि कौन सपोर्ट कर रहा है दोयन को। वहाँ पर होयल भी बैठा रहता है। फिर वो लोग जाते हैं वहाँ सीयू की खुशी के लिए। लीसु केक लाती है। हिंजू दोयन को भी बता देती है और बोलती है अब हमारी फैमिली में एक और मेंबर ऐड हो जाएगा। दोयन बोलता फैमिली, क्या हम लोग फैमिली है? वो बोलती है कि हाँ एक साथ रहते हैं तो मतलब फैमिली हुए ना। दोयन फैमिली वाला माहौल देख के इल्टे को कॉल करके बोल देता है कि वो काम नहीं कर पाएगा। बट इल्टे बोलता है कि अगर तुम उसे नहीं लाओगे तो मुझे आना होगा, फिर उस घर में दूसरे लोग को तकलीफ होएगी। याद है जब तुमने पहले मुझसे मदद मांगी थी, वैसे ही मैं तुमसे मदद मांग रहा हूँ, तुम्हारे कॉल का इंतज़ार रहेगा। फिर दोयन हिंजू को लेके बस स्टॉप जाता है। वहाँ हॉल से मिलने होयल आता है फिर और वो पूरा बता देता है दोयन के बारे में। यहाँ हिंजू दोयन से पूछती कि कहाँ जा रहे हैं, वो बोलता है कि इल्टे के पास, नहीं तो इल्टे इधर आ जाएगा तुम्हें लेने। हिंजू उस पर गुस्सा नहीं करती है, वो सबकी जान बचाने के लिए बोलती है कि मैं कहीं दूर चली जाती हूँ जहाँ इल्टे मुझे ढूंढ ना पाए। बट फिर दोयन उसे रोकता है और बोलता है कि हॉल को सब बताते हैं, वो कुछ ज़रूर रास्ता निकालेगा। तभी वहाँ हॉल पहुँचता है और दोयन से अकेले बात करता है। उसे बोलता है कि मुझे तुम पे शुरू से ही शक था, तुम bulgasal से डरे नहीं और एकदम फ्रेंडली रहे। क्या तुमने इल्टे की मदद की है सीओ और होयल को किडनैपिंग में? वो बोलता है नहीं नहीं, मैं बस तुम्हारे और हिंजू के बारे में बताया। हॉल बोलता है बेसहारा बेबस बन के घर में घुसे ताकि जासूसी कर सको। दोयन की बात ना सुन के उसे बोलता है कि यहाँ से चले जाओ और कभी वापस नहीं आना। दोयन बहुत सॉरी बोलता है बट हॉल उसकी नहीं सुनता और चला जाता है। यहाँ इल्टे उसे कॉल करके बोलता है कि कहाँ हो, जल्दी आओ, वेट कर रहा हूँ। दोयन बोलता है कि हॉल को पता चल गया है इसलिए कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। फिर अपने भाई के हॉस्पिटल का नाम पूछता है तो इल्टे बताता है कि तुम्हारा भाई मर गया है, उसको रेयर बीमारी हुई थी, तुम दुखी होते इसलिए तुम्हें बताया नहीं। मतलब इतने दिन से इल्टे उसको धोखा में रख के काम करवा रहा था। फिर वो कार लिए निकल जाता है। यहाँ हॉल बोलता है कि घर खाली करना होगा, हो सकता है इल्टे आता हो। दोयन का सुनने के बाद सीयू उसे कॉल करती है तो दोयन बोलता है कि उसका भाई मर गया है और उसे कुछ भी नहीं समझ रहा है कि वो क्या करे। फिर सीईओ हॉल को जाके बताती है कि दोयन का भाई मर गया है, उसको रेयर बीमारी थी और दोयन भी जन्म लेते ही अंधा था। इल्टे ने उसकी आंख की सर्जरी करवाया और वही उसके भाई का इलाज करवा रहा था, बट इल्टे ने उसको धोखा दिया है। ये सुनने के बाद हॉल समझ जाता है कि दोयन ही उसका अंधा बेटा है, मतलब आईचन है। एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। सो, अब हॉल अपने बेटे से मिलेगा या फिर पहले की तरह उसे दूर रहेगा, नेक्स्ट एपिसोड से ज़रूर जाने। कहते हैं हॉल दोयन को घर से निकाल देता है, तब उसे मालूम होता है कि दोयन ही उसका अंधा बेटा है आईचैन। वहाँ दोयन उदास होके जाता रहता है। तभी इल्टे की सेक्रेटरी आके बोलती, इल्टे से मिलना है, वो घर पे नहीं है, चलो मैं मिलाती हूँ। बट वो नहीं जाता, तो उसको बोलती कि अपने भाई से मिलना है, चलो मिलाती हूँ। यहाँ हिंजू भी समझ जाती है कि दोयन ही उसका अंधा बेटा है। फिर सीईओ बताती है कि उसने कॉल पे बोला था कि वो सच्चाई पता करने जा रहा है, तो हॉल समझ जाता है कि वो इल्टे से मिलने जा रहा है, तो होयल से उसके घर का एड्रेस लेके जाता है। तभी रास्ते में इल्टे कॉल करता है ये पूछने के लिए कि हॉल किधर है। हॉल बोलता है कि मैं तुम्हारे घर जा रहा हूँ। यहाँ इल्टे हॉल के घर पहुँचा रहता है। फिर वो सीईओ से जाके पूछता है तुम्हारी बहन है क्या, तो वो बोलती है कि नहीं, हॉल के साथ गई है वो। बट इल्टे को विश्वास नहीं होता, तो वो पूरा घर चेक करता है। फिर हॉल के रूम में जाके वो पोर्ट्रेट देखता रहता है। तभी अंदर से आवाज़ आती है जहाँ हिंग जो छुप के बैठी रहती है। फिर दिखाता है कि हॉल ये सीक्रेट रूम में हिंजू को बोलता है छुपने, बट वो अंधेरे वाले रूम से डरती है क्योंकि पंद्रह साल पहले वो कबर्ड में अकेले छुपी जो थी। फिर हॉल उसको डर कम करने के लिए उसके साथ अंदर जाता है और उसे समझाता है। यहाँ हॉल आता है और इल्टे को लेकर चला जाता है। हॉल बहुत भड़का रहता है कि इल्टे उसके घर में बिना परमिशन के घुसा था, तो गाड़ी तेज चला के ठोक देता है। फिर इल्टे को तकलीफ दे के पूछता है दोयन को ये सब में क्यों घसीटे, क्या तुम्हें पता था कि वो मेरा बेटा है, या शायद तुमने ही उसे मारा था इसलिए पहचान लिए। वो बोलता है हिंजू को इसलिए तुमसे दूर रखना है, तुम पे बुरा असर पड़ रहा है। हॉल उसे दोयन के बारे में पूछता है, इल्टे उसे हिंजू के बारे में पूछता है। तभी दोयन के नंबर से सेक्रेटरी कॉल करती है, बट वो हॉल को नहीं मिलने बुलाती है। वो दोयन को रख के बस हॉल को तरपाना चाहती है। फिर हॉल इल्टे से उसके सेक्रेटरी के बारे में पूछता है। इल्टे बोलता है कि 2001 का केस देखो, उसमें मिलेगा। फिर हॉल घर जाके बोलता है कि यहाँ से चलो, तुम लोग को सेफ जगह रख के दोयन को ढूंढने जाऊंगा। बट फिर हिंजू बोलती है कि बाकी लोग को भागने की ज़रूरत नहीं है, और वो अकेले हॉल के साथ निकल जाती है। हॉल जब उसको बताता है कि देख सुनी ने दोयन को किडनैप की है, तो फिर हिंजू बोलती कि मैं भी चलती हूँ तुम्हारे साथ ढूंढने, क्योंकि टाइम नहीं है।
वहाँ होयल कैप्टन से जाके 2001 के केस के बारे में पूछता है। इतना भीख मांगने के बाद कैप्टन उसे दे देता है। फिर ये तीनों केस में देखते हैं कि देखसुनु ने अपने पेरेंट्स को मार दी थी बचपन में ही, पर उसको गुनहगार नहीं समझते हैं क्योंकि देखसुनी लोगों का दिमाग को बदल देती थी। फिर उसने तीन साल पहले अपने सास ससुर को भी मार दी थी। उसका हस्बैंड उसका बहुत साथ दिया एंड वो जहाँ रहता है वही जंगल में 600 साल पहले देखसुनी भी रहती थी। अब हॉल को समझ जाता है कि उसने दोयन को वही जंगल में लेके गई होगी। वहाँ सिक्योरिटी दोयन को वही जंगल लेके जाती है। फिर वो दोयन को बोलती है कि इल्टे जब दर्द में रहता है ना तो वो कुछ बोल रहा था तुम्हारे बारे में। फिर उसे पानी देती है पीने। या हिंजू हॉल को बोलती है कि दोयन तुम्हारा बेटा है ना, तुम्हारी शक्ल देख के ही समझ गई थी। हॉल खुद को कोसता है कि दोयन के पास रह के भी वो उसको नहीं पहचान पाया। हिंजू उसे समझाती है बट हॉल बोलता है कि मेरे श्राप की वजह से वो हर जन्म अंधा पैदा हो रहा है, सब मेरी गलती है। तभी इल्टे कॉल करके बोलता है कि वो देखसुनी के हस्बैंड के पास जा रहा है। हिंजू के बारे में पूछता है बट हॉल उसे नहीं बताता और बोलता है पहले दोयन को ढूंढते हैं। फिर इल्टे जाता रहता है, देखता है कि रास्ते में होयल अपनी कार को ठीक कर रहा है बट होयल उसे देख के डर जाता है। वो बोलता है कि तुम भी दोयन को ढूंढने जा रहे हो तो चलो मेरे साथ। बेचारा होयल डर के मारे उसके साथ जाता है। इल्टे बोलता है कि आपको नहीं मारूंगा, भले दूसरों को मार दूं। होयल पूछते क्यों मुझे क्यों नहीं मारोगे, बट वो कुछ नहीं बोलता। सो, अगर आपको पता है कि इल्टे क्यों नहीं मारेगा होयल को तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर होयल बोलता है कि क्या सच में तुम दोयन को बचाने जा रहे हो? वो बोलता है तो क्या ये डेट लग रहा है, मुझे भी नहीं मालूम है कि मैं क्यों उसकी इतनी फिक्र कर रहा हूँ। वहाँ ये दोनों जंगल में जा पहुँचते हैं। फिर होयल कॉल करके बता देता है कि वो इल्टे के साथ है। यहाँ चलते चलते हिंजू का हाथ कांपता है तो होयल फिर सेक्रेटरी के पीछे भागता है और उसे दोयन के बारे में पूछता है। वो बोलती है कि मैंने तो बस उसे सुला दी हूँ, अपनी आंखों में दर्द दिखाओ दोयन के लिए। तभी सेक्रेटरी का हस्बैंड तीर से होयल को मारता है। फिर होयल बोलता है कि उसने ही अपने पेरेंट को मारा है ना, वो भी मॉन्स्टर है ना। तभी पीछे से हिंजू आती है। सेक्रेटरी अपने हस्बैंड को बोलती है कि ये रहा तुम्हारा गिफ्ट, ले लो उसे। वो फिर हिंजू के पीछे भाग के उसे तीर मारता है। यहाँ सेक्रेटरी हॉल को चाकू से हमला करती है। फिर दोनों फाइटिंग करते हैं। वहाँ वो हिंजू के पीछे भागता है और बोलता है कि तुम मेरा गिफ्ट हो मेरी वाइफ की तरफ से। उसने बोली थी कि अगर मैं वो लड़के को छुपा दूंगा तो मुझे गिफ्ट मिलेगा। लड़का सुन के हिंजू से पूछती है कि किधर है वो लड़का, बताओ, फिर चाहो तो मुझे मार देना। वो इतना बातें घुमा के बोलता है कि उसको मैंने अपने फादर के घर रखा हूँ, मेरी फेवरेट प्लेस है वो, उधर ही मैंने अपने पेरेंट्स को मारा था, अब तुम्हें भी मार दूंगा। बट तभी हॉल आके हिंजू को बचाता है और उसे मार देता है। फिर हॉल बोलता है कि देखसुनी भाग गई है। फिर हिंजू हॉल का तीर निकालती है। यहाँ देखसुनी लड़खड़ाते हुए गाड़ी में बैठती है बट गाड़ी में पहले से इल्टे रहता है। वो बोलते है ऐसी हालत में कहाँ जा रही हो? वो बोलती है कि दोयन को मारने, वो भी हॉल के वहाँ पहुँचने से पहले। इल्टे बोलता है तुम कहीं नहीं जा सकती हो क्योंकि मैं दोयन को बचाने आया हूँ। ये सुन के वो जोर जोर से हंसने लगती है और बोलती तुम बचाओगे?
मैंने आते टाइम उसे कुछ इंटरेस्टिंग बताई थी तुम्हारे बारे में, जिसके बारे में हॉल को कभी मालूम नहीं पड़ना चाहिए। उसको होश आता होगा, फिर वो अगर हॉल से मिला तो तुम्हारा क्या होगा? इल्टे ये सब सुन के गुस्से में उसको काटता है। वहाँ दोयन को होश आता है तो वो घर से निकल के हॉल को कॉल करता है और बोलता है कि मुझे लगता है कि मैं किडनैप हो गया हूँ, बट मुझे नहीं पता किधर हूँ मैं। तो हॉल बोलता टेंशन मत लो, मैं आ रहा हूँ। दोयन बोलता है कि मैं सेक्रेटरी के साथ आया था, उसने मुझे कुछ अतीत के बारे में बताई थी। तभी इल्टे आके आईफोन को एक हाथ से तोड़ देता है। फिर वो दोयन से पूछता है कि सेक्रेटरी ने क्या बोली? वो बोलता है कि कुछ नहीं, अजीब बात थी। उसने बोली तुमने 600 साल पहले मुझे और मेरी माँ को मारे थे, अजीब है ना? मतलब इल्टे ने ही हॉल की फैमिली को मारा था और इल्ज़ाम हिंजू पे लगाया था। वो उसे गले लगा के चाकू से मारता है। फिर वहाँ होयल पहुँचता है, पीछे से हॉल लोग। किस्मत का खेल भी देखो, जब दोयन उसके पास था तो वो उसे पहचान नहीं पाया, जब पहचाना तो वो उससे दूर था। अब वो जब उसको मिल गया है तो घायल पड़ा है। दोयन को ऐसी हालत में देख के हॉल को पहले का याद आता रहता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। सो, आगे हॉल क्या करेगा सच्चाई जान के देखने के लिए नेक्स्ट एपिसोड जरूर।
की कोशिश करता है, बस सच को हॉल से छुपाने के लिए। फिर दोयन को हॉस्पिटल में ले जाते हैं। वहाँ सीयू दोयन का सपना देखती है कि वो सबको छोड़ के जा रहा है। यहाँ हॉल बहुत ही दुखी रहता है। फिर वो होयल से पूछता है कि जब तुम वहाँ पहुँचे थे तो और कोई नहीं था क्या? वो बोलता है कि नहीं, कल्प्रिट पहले ही भाग गया था। अभी ध्यान दोयन पे देते हैं, वो जब ठीक हो जाएगा तो पता चल जाएगा कि कौन उसको मारा था। फिर सीओ कॉल करती है दोयन के बारे में पूछने के लिए। हिंजू उसे दोयन की हालत के बारे में नहीं बताती। यहाँ ये दोनों को घर सूना लगता है वो लोग सबके बिना। वहाँ होयल हिंजू को कुछ खिलाने ले जाता है। फिर उसे पूछता है हॉल दोयन को अपना बेटा बोल रहा है, ये क्या है? तो फिर हिंजू उन्हें सब समझाती है। फिर वो हॉल को कपड़ा देती है जो होयल नहीं लाया था। उसे बोलती है कि ऐसा मुंह लटका क्यों बैठे हो जैसे दुनिया ख़त्म होने वाली है। दोयन को जल्दी ही होश आ जाएगा, इसलिए टेंशन मत लो। बट हॉल को डर लगता है कि कहीं 600 साल पहले जैसा वापस ना हो जाए। हिंजू उसके हाथ पकड़ के समझाती है। तभी दोयन उठ के बोलते तुम दोनों हाथ क्यों पकड़े हो? फिर हिंजू जल्दी से नर्स को लेने जाती है। हॉल दोयन से पूछता है कि क्या इल्टे ने ऐसा किया है, बट क्यों मारा तुम्हें? फिर वो बोलता है कि मुझे मालूम पड़ गया था कि 600 साल पहले मुझे और मेरी माँ को इल्टे ने ही मारा था, इसलिए उसने मुझे मारने की कोशिश किया। ये सुन के गुस्से में हॉल इल्टे के पास जाता है, बट फिर हिंजू उसे रोकती है ये बोल के कि अभी तक तरीका नहीं ढूंढे हैं उसको मारने का, पहले दोयन को अच्छे से ठीक होने देते हैं। वहाँ इल्टे के लोग उससे बताते हैं कि दोयन की सर्जरी सक्सेस हुई है, अब वो बिल्कुल ठीक है। ये सुन के वो समझ जाता है कि हॉल को अब तक तो सब मालूम हो गया होगा। वो टेंशन में रहता है कि ये सब वो हॉल को कैसे समझाएगा। उसका आदमी जब पूछता है कि क्या करने का अभी, तो वो बोलता है कि कुछ मत करो, हॉल खुद ही आएगा मेरे पास, शायद मैंने दोयन को मारते टाइम हिचकिचाया होगा। वहाँ दोयन को घर ले जाते हैं। ये दोनों दोयन को देख के चिल्लाने लगती है कि हम लोग को क्यों नहीं बताए, संभाल के नहीं रह सकते थे।
फिर हॉल दोयन को बोलता है कि जो चाहिए बोलो। वो बोलता है मरने का भी फ़ायदा है, हम्म, सुपर कार चाहिए। हॉल बोलता है ठीक है लाइसेंस ले लो फिर दिला दूंगा। वो बोलता मैं तो मजाक कर रहा था, ठीक हो जाऊंगा ना तो फिशिंग करने चलेंगे, मैं अपने भाई के साथ जाने वाला था बट अब जा नहीं पाऊँगा। फिर हॉल को बोलता है कि क्या तुम मेरे लिए इल्टे को मार सकते हो? हॉल बोलता है कि अगर तुम नहीं भी बोलते तो भी मैं उसे मारने वाला था। फिर हॉल हिंजू का पोर्ट्रेट जला देता है क्योंकि वो पोर्ट्रेट बस वो रखा था कि याद रख सके कि किससे बदला लेना है, बट अब दुश्मनी बदल गया है तो इसलिए वो जला रहा है। फिर वो हिंजू को भी सॉरी बोलता है क्योंकि 600 साल तक वो हिंजू को कोस जो रहा था। हॉल बोलता है कि अब से मैं इल्टे को देखूंगा, उसको अब कुएं में डालूंगा क्योंकि मैं ही तलवार हूँ जिससे उसे मार सकते हैं, तुम लोग को छुपा दूंगा। बट हिंजू बोलती है कि मैं भी साथ दूंगी क्योंकि मुझे भी बदला लेना है उसे अपनी फैमिली का। तुम दोयन की सुरक्षा करना चाहते हो और मैं सीहू की। फिर सीहू हिंजू को ढूंढती रहती है तो देखती है कि बाहर दोयन रो रहा है। वो अजीब अजीब बातें सोचता है कि वो जो ये लोग के साथ उसने किया था उसके बाद उसका हक है क्या सोने का। वो अपने भाई को भी याद करता है। फिर सीहू उसे समझाती है कि तुम अकेले नहीं हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं। फिर अगली सुबह हॉल सबको लेके उस घर से निकल जाता है क्योंकि अब इल्टे को ये घर मालूम जो था। घर छोड़ने का गम सबसे ज़्यादा दोयन को रहता है। फिर हॉल उसको प्रॉमिस करता है कि एक बार सब ठीक हो जाएगा तो हॉल फिर से सबको इधर लेके आएगा। फिर नए घर में जाते हैं जो हॉल के भूत बंगले से बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। सी और दोयन तो फुल मज़े करते रहते हैं। फिर लिसुक हॉल को बोलती है कि कुछ खाने पीने का सामान लेके आओ। उसके साथ हिंजू भी जाती है। आते टाइम हॉल उसे कैरी बैग ले लेता है। तो हिंजू बोलती है कि तुम पहले जैसे मेरे साथ रहते थे वैसा नहीं रह सकते क्या? हॉल बोलता फिर मतलब ही जैसा रहूँ। वो बोलती नहीं और भाग जाती है। फिर वो लोग देखते हैं कि सब फिशिंग का मज़ा ले रहे हैं। फिर वो लोग मिले हुए वक्त को अच्छे से जीते हैं, बारबेक्यू करके सब खुश रहते हैं। दोयन होयल को बोलता है कि ड्रिंक पीने सिखाने, बट हॉल मना कर देता है ये बोल के कि अभी भी बच्चा है वो। दोयन बोलता है कि मैं बच्चा नहीं हूँ। सब हंसी मजाक करते रहते हैं। दोयन को ज़रा सा दर्द क्या होता है तो हॉल उसको रैप बना के देता है। ये देख के सब शौक हो जाते हैं। लिसुक बोलती है कि मुझे भी चाहिए। आ हॉल बोलता है हाथ नहीं है क्या? बेचारी का मुंह बन जाता है। फिर हॉल होयल को बोलता है कि जब मैं यहाँ से चला जाऊंगा तो प्लीज़ ये सब का ख्याल रखना। होयल बोलता है कि ऐसे बोल रहे हो जैसे मरने जा रहे हो। हॉल बोलता है कैसे मरूंगा, bulgasal जो हूँ। फिर वो दोयन को सुलाने जाता है तो दोयन बोलता है कि चलो इल्टे से बदला नहीं लेता, ना तुम लो ना मैं लेता हूँ, उसे छुप के रहते हैं ना एक साथ सब मिलके। वहाँ सीईओ हिंजू को बोलती है कि तुम लोग जब नहीं थे घर में तो घर सूना लग रहा था, बट अब अच्छा लग रहा है ना, सब साथ साथ में हैं। दोयन, लिसुक, होयल सब कितने अच्छे हैं ना। हिंजू बोलती हॉल को क्यों छाट दी, वो भी कितना अच्छा है, सबका ख्याल रखता है।
उसकी इतनी तारीफ करती है कि सीईओ को शक होने लगता है। वो हिंजू को पूछती क्या तुम हॉल को पसंद करती हो? वो बोलती कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं है। फिर वो सीईओ को सुला के हॉल के पास जाती है। दोनों प्लान बनाते हैं इल्टे के मारने का। हिंजू बोलती कि कल से सुकून की नींद सो पाएंगे ना। हॉल बोलता है कुछ ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हो, वो भी ऐसी सिचुएशन में। उसे हंसता देख हिंजू उसे वापस हंसने बोलती है। वो नहीं हंसता तो उसे पकड़ती है। फिर बोलती है लगता ज़्यादा ही पी ली हूँ मैंने। फिर हॉल उसे स्टोर रूम में ले जाता है कुछ सामान लेने के लिए। फिर हिंजू उसे पूछती कि दोयन को जो बोलने वाले थे बोले क्या? वो बोलता नहीं, उसको पहले का कहाँ से याद होगा, और अगर बोलूँगा तो अजीब लगेगा। हिंजू बोलती है कि मेरे पे प्रैक्टिस करो। वो फिर बोलता है कि मुझे बस इतना बोलना था कि उसको नफरत नहीं करता था, बस उसको प्यार करता था मैं। ये सुन के हिंजू बोलती कुछ अजीब नहीं है, सही है। फिर हॉल उसको बोलता है कि इस रूम में डर नहीं लग रहा? तो वो बोलती है कि नहीं, बड़ा सा रूम है ना इसलिए। वो फिर हिंजू को बाहर से बंद करके चला जाता है अकेले इल्टे से लड़ने। हिंजू कोशिश करती रहती है खोलने का, बट नहीं खुलता। वहाँ हॉल इल्टे को कॉल करके मिलने बुलाता है। फिर सुबह सीईओ हिंजू को रूम से निकालती है, वो जाती रहती है। तभी सीईओ उसे रोकती है और बोलती है कि वहाँ ऐसे जाओगी तो मर जाओगी, मैं तुम्हारे अतीत देखूंगी तो हम उसमें रास्ता ढूंढ सकते हैं इल्टे को मारने का। वहाँ हॉल इल्टे से मिलता है, उसको बोलता है कि बाहर की दुनिया आखिरी बार देख लो, क्योंकि अगली बार देखने नहीं मिलेगा। वो बोलता है तुम क्या मुझे कुएं में रखोगे, क्या प्लानिंग कर रहे हो, तुम्हें क्या लगता है मैं खुद से उधर चला जाऊंगा? हॉल बोलता है प्लान अभी बता दूंगा तो मज़ा थोड़ी आएगा। इल्टे बोलता है तुम्हारा प्लान पूरा चेंज कर सकता हूँ, तुम्हारी बॉडी से सिर निकाल के उधर कुएं में रख दूंगा, फिर सालों तक सिर्फ अपनी बॉडी देखते रहना। यहाँ सीईओ इंजू का अतीत देखती है, उसमें वो पंद्रह साल पहले का भी देखती है। फिर वो पचास साल पहले वायन को देखती है जो अपनी बहन गोबन को बोलती है कि मुझे bulgasal को मारना होगा। वो उसे दवाई देती है तो वायन ग्लास फोड़ देती है अपने हाथ से और बोलती है कि मुझे कुछ ऐसा करना होगा कि वो लोग एक दूसरे को मारे। वहाँ हॉल इल्टे को कुएं के पास ले जाता है। इल्टे बोलता है तुम्हें नहीं जाना क्या कि मैंने क्यों मारा तुम्हारी फैमिली को, पूछो तो क्यों। बट हॉल बोलता है कि एक मॉन्स्टर जो इंसान को खाता है उससे पूछूं कि उसने क्यों खाया। गुस्से में इल्टे दरवाज़ा बंद करता है, फिर सारी लाइट ऑफ करके हॉल को चाकू से मारता है और बोलता है कि अब बताता हूँ कि मैंने तुम्हारी फैमिली को क्यों मारा, हो सकता है उसके बाद तुम अपना इरादा बदल दो। हॉल बेहोश होने की एक्टिंग करके इल्टे को डार्क होल में ही चाकू से मारता है। उससे इल्टे दर्द के मारे तड़पता रहता है। फिर वो वहाँ से भागता है एंड हॉल उसका पीछा करता है। फिर से दोनों फाइटिंग करते हैं। इल्टे बोलता है कि बस करो, ऐसे करते रहोगे तो हम दोनों मर जाएंगे। हॉल बोलता है हम दोनों? वो बोलता है हाँ, वो यही चाह रही है हजार साल से bulgasal को मारने का।
फिर दिखाता है वायन, जहां वो बोलती है कि मुझे मजबूर करना होगा वो लोग को एक दूसरे को मारने के लिए। वो दोनों ही एक दूसरे का तलवार है। जब एक ही टाइम में दोनों अपने दिल पे चाकू से मारेंगे तभी दोनों bulgasal मर जाएंगे। यहाँ इल्टे भी बोलता है bulgasal कभी मर नहीं सकते हैं क्योंकि उनमें आत्मा नहीं होती, बट वो पैदा ही जोड़ी के साथ होते हैं। अगर एक जिंदा रहेगा तो दूसरा कभी मर नहीं सकता। वो दोनों एक ही टाइम पे मर पाएंगे। हॉल बोलता है कि वो तो तुमसे नफरत करती थी, बट मुझसे क्यों? इल्टे बोलते हैं वो तुमसे भी नफरत करती है, उसने ही तुम्हें शराब दी थी हज़ार साल पहले। बट तब भी हॉल उसे मारता है क्योंकि बस उसे अपने परिवार का बदला जो लेना था। इल्टे बोलता है कि 600 साल पहले मैंने तुम्हारी फैमिली को मारा और उसको भी तुम्हारे पास लाया ताकि तुम bulgasal बन सको, क्योंकि तुमने हज़ार साल पहले मुझे बोले थे तुम्हें bulgasal बनाने के लिए। सो मतलब ये तीनों का रिश्ता 600 साल पहले से नहीं, हज़ार साल पहले से है। यहाँ दोनों लड़ते लड़ते पानी में गिर जाते हैं। वहाँ सीओ हिंजू को जाने से रोकती है कि वायन ने बोली कि दोनों bulgasal को मरना होगा, हॉल पे उतना भरोसा मत करो। बट हिंजू जाए बिना भी रह नहीं पाती। वो जंगल में हॉल को ढूंढती रहती है, फिर खून से भरा चाकू देख के रोने लगती है। उसको लगता है कि हॉल मर गया है, बट तभी वहाँ हॉल पहुँचता है। वो बोलता है कि तुम्हें तो घर पे रहना बोला था ना, इधर क्यों आई? वो बोलती है कि जब सीहू ने बताई इल्टे को मारने के लिए तुम्हें भी मरना होगा तो मैं बहुत टेंशन में आ गई थी। अब बदला लेने से ज़्यादा तुम इम्पोर्टेंट हो गए हो मेरे लिए। सो ये इनडायरेक्ट प्रपोज रहता है कि हिंजू bulgasal हॉल को लाइक करने लगी है, बट अब अगर इल्टे को मारना है तो हॉल को तो मरना ही होगा क्योंकि दोनों एक दूसरे का तलवार जो है। सो नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि ये लोग क्या फैसला लेते हैं।
हिंजू हॉल को इनडायरेक्ट प्रपोज टाइप करती है। उसके बाद वो दोनों इल्टे को ढूंढते हैं जो पानी में से भाग गया था। हॉल बोलता है कि यही मौका है उसको पकड़ने का, क्योंकि अभी वो कमज़ोर जो होगा। फिर हिंजू हॉल को लेके एक जगह बैठती है क्योंकि हॉल थोड़ा सा घायल जो रहता है। फिर उसे प्रॉमिस लेती है कि इल्टे को मारना नहीं, बस उसे कुएं में बंद कर देना, तुम इल्टे के साथ मरना नहीं। फिर सीओ से कॉल करके हालचाल पूछती है और उसे वार्न भी करती है कि हॉल पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना। फिर सीओ घर में आके सबको बता देती है कि इल्टे को मारने के लिए हॉल को भी मरना होगा। ये सुन के सब टेंशन में आ जाते हैं। फिर दिखाता है हज़ार साल पहले का, जहाँ हॉल घायल पड़ा है एंड उसको इल्टे बोलता रहता है कि मुझे प्लीज़ बताओ तुम्हारे जैसा बनने के लिए क्या करना होगा, क्योंकि फिर मुझे मरते टाइम तक बीमार रहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना। तभी हॉल इल्टे के बॉडी में डार्क होल बनाता है। यहाँ इल्टे जंगल में सूखी मछली जैसा पड़ा रहता है। वहाँ हॉल हिंजू को अपने पास ही सुलाता है ताकि रात में उसकी सुरक्षा कर सके। फिर सुबह उसके लिए नूडल्स भी बनाता है। जब वो शौक से खाती रहती है तब हॉल उसे घूरता रहता है और पूछता है कि तुमने जो जंगल में बोली वो सब क्या था, क्या तुम मुझे लाइक करती हो, बट क्यों?
अब ये सवाल का जवाब हिंजू कैसे दे पाती, वो तो लड़खड़ाती रहती है। फिर बोलती कि कुछ हुआ था क्या 600 साल पहले, क्यों ऐसा पूछ रहे हो? वो बोलता है कि मुझे आज तक किसी ने भी पसंद नहीं किया, यहाँ तक कि मेरी खुद की वाइफ ने भी नफरत की है। ये सुन के हिंजू चाकू ला के देती है और बोलती है कि मुझे ये नहीं मालूम कि मैं तुम्हें क्यों लाइक करती हूँ, बस मैं नहीं चाहती कि तुम मरो, इसलिए मैं तुम्हें आत्मा दे के bulgasal बन जाऊंगी। हॉल ये सब सुन के शौक रहता है। वो बोलता है तुम मरोगी क्या फिर इल्टे के साथ? वो बोलती है कि वही सही होगा क्योंकि शुरू से मैं bulgasal जो थी। हिंजू इतना कुछ बोलती है बट हॉल चाकू रख देता है और बोलता है कि ये सब मत सोचो और आराम करो। फिर सुबह हॉल बैठ के इल्टे की बातें सोचता रहता है हजार साल पहले वाली। हिंजू आके उसे समझाती है कि उसका भरोसा मत करो, हो सकता है कि वो इस बार भी झूठ बोल रहा हो। फिर हॉल बोलता है कि मैंने बहुत बार सपना देखा हूँ कि तुमने मुझे यहाँ चाकू से मारी हो। इल्टे भी बोल रहा था कि ये सब हजार साल पहले शुरू हुआ था, 600 साल पहले नहीं। उसको ही सब याद है, मुझे भी पता करना है कि तुमने मुझे शराब क्यों दी थी। वहाँ सिया और दोयन टेंशन में रहते हैं कि हॉल अब क्या करेगा। होयल आके उन लोगों को समझाता है, तभी हॉल और हिंजू वहाँ पहुँचते हैं। फिर लिसुक हॉल को अकेले में बात करके उसे चिल्लाती है कि क्या करने की सोच रहे हो, हाँ अभी ही उसकी आत्मा लेके उसको bulgasal बना दो, यही प्लान था ना तुम्हारा, फिर क्या हुआ? हॉल बहाने मारता रहता है कि सीओ के पास बस वही है, अगर हिंजू को कुछ हुआ तो वो दुखी हो जाएगी। लिसुक बोलती है कि मेरे लिए भी सिर्फ तुम ही फैमिली हो, तो तुम्हें कैसे मरने दूं, प्लीज मत मरो। वहाँ हिंजू सीओ को बोलती है कि हजार साल पहले का मेमोरी देखने के लिए। फिर वो देखती है पचास साल पहले का, जहाँ वायन बोलती रहती है कि मुझे दोनों bulgasal को मारना होगा। तभी लिसुक आके बोलने लगती है कि अतीत में मत देखो। वो फिर से सीईओ से बात करती है कि अतीत में मत देखो, अगर पूरी याददाश्त आ जाएगी तो सब मारे जाएंगे, इसलिए जाओ यहाँ से। बेचारी सीईओ पूरी डर जाती है। फिर हॉल और हिंजू वापस से निकल जाते हैं, बट लीसू गुस्से के मारे वो लोग अलविदा नहीं बोलती। तो सीईओ से जाके बातें करती है, तभी लीसू के आंग में आता है और वो बोलती है कि वो दोनों को वापस से नहीं मिलना चाहिए, अब फिर से सब चीज़ें दोहराएगी। यहाँ हिंजू हॉल से पूछता है कि इल्टे ने उसे क्या बोला, बट वो नहीं बताता। फिर रात में हॉल इल्टे के घर छुपके से घुसता है। फिर उसके रूम में फोटो फ्रेम दिखता है जिसमें हॉल bulgasal मॉन्स्टर के बारे में रहता है। हॉल फ्रेम निकाल के देखता है तो शॉक हो जाता है, क्योंकि इल्टे हजार सालों से बस bulgasal की जिंदगी नहीं जी रहा था, बल्कि हॉल और हिंजू के भी पूरी इंफॉर्मेशन जमा कर रहा था। फिर उसका सेक्रेटरी आता है तो हॉल उसे पूछता है कि इल्टे के बारे में, बट उसे भी मालूम नहीं रहता। हॉल कॉल भी करता है तो इल्टे नहीं उठा पाता। फिर हॉल हिंजू को लेके पहाड़ जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि अगर इल्टे घर नहीं आया होगा तो ज़रूर वो पहाड़ में ही छुपा होगा, क्योंकि इतना खून जो बहा था।
फिर हॉल हिंजू को चाकू दे के खुद चला जाता है जंगल में। वहाँ हॉल उसे जंगल में ढूंढ लेता है उसकी रिंगटोन सुन सुन के। देखता है कि इल्टे मुर्दे जैसा पड़ा रहता है। इल्टे पूछता है कि क्या मुझे ख़त्म करने आए हो? वो बोलता है कि हाँ, बट उससे पहले मेरे सवाल का जवाब दो कि हज़ार साल पहले एग्जैक्टली हुआ क्या था, उसने मुझे शराब क्यों दी थी? इल्टे बोलता है कि अगर जवाब सुनना है तो इंजू को मार के उसकी बॉडी ला के दो। हॉल बोलता है कि बहुत कर लिया उसका पीछा, अब उसे जाने दो। वो बोलता है पता भी है हजार साल पहले उसने तुम्हारे साथ क्या की थी? हॉल बोलता है कि भले वो कैसी भी हो हजार साल पहले, बट इस जन्म की हिंजू को तो बचाना चाहता हूँ। इल्टे बोलता है वही गलती कर रहे हो जो हजार साल पहले भी किए थे, वही तुम्हारा एक तरफा प्यार। क्या थके नहीं हो क्या? कुछ भी कर लो, एट द एंड वो तुम्हें मार ही देगी। अगर उसको चुनना चाहते हो तो वही सही। अब मैं तुम्हारे सारे लोग को मार दूंगा, तुम्हारी वाइफ, फादर और बेटा। इसलिए अगर ख़त्म करना है तो जल्दी ख़त्म करो क्योंकि तुम्हारे पास टाइम नहीं है। हॉल बोलता है कि बहुत टाइम है, बट वो बोलता है कि नहीं है क्योंकि मैंने अपने एक आदमी को बुलाया हूँ। मुझे लगा ही था कि तुम हिंजू को साथ में लेके आओगे क्योंकि उसको कभी अकेला जो नहीं छोड़ते। ये सुन के हॉल जाता रहता है, बट इल्टे उसे रोक के बोलता है कि मत जाओ, मेरे पास ही रहो, मुझे ख़त्म कर दो, यही मौका है ना, उसको छोड़ो। बट हॉल भाग के जाता है। वहाँ एक पुलिस वाला हिंजू को आके बोलता है कि गाड़ी को इधर मत पार्क करो। हिंजू बोलती है कि अभी चले जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तभी वो बोलता है बाहर निकलो, तुम हिंजू हो ना। वो पूरा डर जाती है। तभी पुलिस वाला चाकू निकाल के उसे मारने जाता है। फिर वहाँ हॉल पहुँच के देखता है कि हिंजू डर के बैठी है क्योंकि उसने पुलिस वाले को चाकू से मारी जो थी। वहाँ पुलिस वाला इल्टे को रिपोर्ट देने जाता है तो इल्टे उसका ही खून पी के अपना ताकत वापस ले लेता है। यहाँ हॉल हिंजू को लेके घर आ जाता है। एक मौका जो था इल्टे को पकड़ के कुएं में डालने का, वो भी चला जाता है। फिर हॉल हिंजू की मरहम पट्टी करता है। तभी सीओ कॉल करती है हाल खबर लेने के लिए। वो हॉल को बोलती है कि हिंजू को धोखा नहीं देना, अपना और उसका ख्याल रखना। फिर फिक्र के मारे होयल को बोलती है कि चलो ना उधर जाते वो घर में, बट होयल साफ मना कर देता है कि इल्टे अभी भी जिंदा है तो यहाँ रहना सेफ रहेगा। दोनों जिद करते रहते हैं तो लिसुक भी बोलती है कि बहुत हुआ यहाँ रह के फिक्र करना, पैक करो चलते हैं। ये दोनों खुशी खुशी जाते हैं, होयल की बात कोई नहीं सुनता। वहाँ हिंजू सो के उठती है तो हॉल उसका अच्छा ख्याल रखता है। तो हिंजू बोलती है कि दोयन के टाइम भी तुम यही किए थे, हम बीमार रहते हैं तो तुम अच्छा ख्याल रखते हो, लगता है मुझे और बीमार रहना पड़ेगा। हॉल बोलता है कि वैसे भी अच्छा ख्याल रखूंगा, इसलिए बीमार मत पड़ना। फिर हिंजू कपड़ा चेंज करती है, देखती है तो उसके बाल में खून लगा है तो धोने जाती है। तभी हॉल आके उसकी हेल्प करता है। फिर हिंजू उसे हजार साल पहले का पूछती है कि इल्टे ने उसे क्या बताया। वो बोलता है कि उसने बोला कि तुम मुझे ख़त्म करोगी, बट जाने दो, जितना याद है उस पर ही भरोसा करते हैं।
उसकी बात क्या मालूम झूठी हो। हिंजू बोलती है कि मैं भी वही करूँगी, वायन की बात नहीं सुनूंगी और तुम पे भरोसा करूँगी। फिर हॉल जाता है फर्स्ट एड बॉक्स लेने। यहाँ हिंजू अपनी चोट का निशान देखती है जो कि सेम जगह पे रहता है जैसे संज्ञान को था। हिंजू उस जख्म को टच करती है तो उसे याद आता है कि कैसे हॉल ने उसी जगह पे उसको चाकू से मारा था, तभी वो निशान आया था। वो ये सब याद करके डर जाती है। फिर उसे याद आता है कि कैसे हॉल ने गांव वाले सबको मार के स्माइल दे रहा है। यहाँ हॉल आके उसे संभालता रहता है, तभी हिंजू कैंची उठा के उसे मारती है। हॉल पूछता है कि क्यों की ऐसा, वो पूछती कौन हो तुम, एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। सो, क्या था वो जो हिंजू को याद आया? क्या हॉल सही में इतना बेरहम है कि गांव वालों को मार के हंसेगा? सारे सवाल का जवाब नेक्स्ट एपिसोड देख के जाने।
हिंजू को पहले का याद आता है जिसकी वजह से वो हॉल पे हमला करती है। फिर हॉल बोलता है कि क्यों किया ऐसा, वो बताती है कि उसको कुछ याद आया है जिसमें वो लोगों को मार के हंस रहा था, इसलिए तब की हिंजू उसे चाकू से हमला करती है। तभी हॉल अपने हाथ से रोकता है, इसलिए उसके हाथ में चाकू के कट का निशान है। ये सब सुन के हॉल बोलते हैं मैंने जो सपना देखा था वो अलग था, उसमें तुम लाशों के बीच में खड़ी थी। तभी वहाँ ये पलटन पहुँचती है। ये लोग को देख के हॉल को इल्टे की बात याद आती है कि अब वो सबको मार डालेगा, किसी को भी नहीं छोड़ेगा। तो फिर सबको बोलता है यहाँ से जाने, बट कोई तैयार नहीं रहता। लिसुक बोलती मैं ही सबको लेके आई हूँ, तुम्हारी फिक्र हो रही थी। हॉल बोलता कौन बोला फिक्र करने, पता भी है क्या तुमने मेरी फैमिली को खतरे में डाल दी हो। लिसुक बोलती तुम्हारी फैमिली मतलब मैं तुम्हारी फैमिली नहीं हूँ। हॉल सबको अंदर आने बोलता है। फिर लिसुक अपना पूरा सामान पैक करके जाने लगती है। उसको बोलते भी है कि नहीं जाने, नहीं तो इल्टे पकड़ लेगा, बट वो बोलती मुझे क्यों पकड़ेगा, मैं उसकी फैमिली थोड़ी हूँ। सीओ और दोयन उसे बहुत मनाते रहते हैं। वहाँ होयल हॉल को समझाता है कि ज़्यादा गुस्सा नहीं करने। फिर हॉल उसको सब बताता है इल्टे के बारे में, बट अभी ये लोग वापस नहीं जा सकते क्योंकि हो सकता है कि इल्टे के लोग नज़र रख रहे हो। एंड हॉल भी बाहर नहीं जा सकता क्योंकि वो सबकी रक्षा जो कर रहा है। तो होयल बोलता है कि मैं पता करता हूँ कि इल्टे किधर होगा, मुझ पर भरोसा करो। वहाँ दिखाता है एक आदमी जिसका नाम मिनसू रहता है, जो लोगों को मार के उसको ज़मीन में गाड़ के प्लांट लगाता है। उसकी हेल्प लेने इल्टे आता है। वो बोलता है हज़ारों साल से मैंने वो सब कुछ किया ताकि ये डार्क होल भर सकूं, बट आखिर में हॉल ने मुझे रिजेक्ट कर दिया, अब मैं उसको तबाह कर दूंगा। फिर वो डील करता है मिनसू के साथ कि वो हिंजू को रख सकता है, बस उसे उसके बदले में इल्टे की हेल्प करना होगा। यहाँ हॉल होयल को समझाता है कि अगर इल्टे का पता चले तो मुझे फ़ोन करना, डायरेक्ट उसके पास नहीं जाना। फिर होयल चला जाता है। तभी हिंजू आती है तो हॉल उसे सब बताता है कि इल्टे को ढूंढने जा रहे हैं। हिंजू बोलती है कि उसको ढूंढने से पहले सोचे हो क्या कि कैसे उसे कुएं में डालोगे। हॉल बोलता है कि अब वो प्लान काम नहीं आएगा, उसे ढूंढ के वहीं जाके ख़त्म करना होगा। हिंजू बोलती मना क्यों ना उसके साथ मरने की बात नहीं करने के लिए, और कोई रास्ता ढूंढो। हॉल बोलता है अभी थोड़ी देर पहले मुझे मारने वाली थी और अभी मारने से मना कर रही हो।
फिर हिंजू उसे सॉरी बोलती है। हॉल बोलता है कि तुम्हें कुछ और याद है और मुझे कुछ और याद है, बट मेरे हाथ का निशान देख के तो यही लग रहा है कि तुम्हारी याददाश्त सही है। और अभी जो तुम्हें निशान हुआ है वो वायन और संगन को था, इसलिए वो लोग को पहले का याद था। अब हो सकता है कि तुम्हारी याददाश्त भी जल्दी आ जाएगी और तुम मुझसे नफरत करने लगोगी वायन जैसे। वो बोलती है मैं नहीं करूँगी। फिर सीयू और हिंजू दोनों बात करते रहते हैं। हिंजू जब बताती है कि उसको पहले की मेमोरी याद आई थी थोड़ा सा, तो वो बोलती है कि पहले की मेमोरी याद मत करो। लिस-, लिसुक भी अतीत देखने के लिए मना कर रही थी, हो सकता है कि कुछ हुआ हो तुम लोग के बीच में, इसलिए अगर याद भी आए तो किसी को नहीं बताना। फिर हिंजू उसे समझा के सुला के जाती है। बाहर हॉल उसे मिलता है तो उसके जख्म पे मरहम पट्टी करता है। हिंजू बोलती है 600 साल पहले इधर ही चाकू से मारे थे और अब मरहम पट्टी कर रहे हो। वो बोलता है हिसाब बराबर हो गया ना। फिर मरहम पट्टी करते टाइम जब दोनों का हाथ टच होता है तब हिंजू को कुछ और याद आता है, जहां वो देखती है कि हॉल और हिंजू दोनों एक साथ बैठे हैं। फिर हिंजू के पास दो बच्चे रहते हैं जो हॉल को देख के डरते हैं। फिर हॉल हिंजू से पूछता है कि तुम उसको अपना बच्चा समझती हो ना, मुझे डर लग रहा है कि तुम कहीं मुझे छोड़ के ना जाओ। ये सब याद आता है तो वो शौक कम कंफ्यूज हो जाती है। फिर जाती रहती है तो गिरती है तो हॉल उसे संभालता है। तभी फिर उसे याद आता है कि उसने हॉल को हाथ पे चाकू से मारी थी। फिर उसके बाद जब हॉल घायल रहता है तब इल्टे आके उसे ले जाता है। वो देख के हिंजू और भी शौक हो जाती है, बट वो हॉल को ये सब नहीं बताती। बट वो उससे पूछती कि इल्टे ने तुम्हें ऐसा क्या बोला था जिसकी वजह से तुम सोच में पड़े थे। हॉल उसे भी नहीं बताता। अब हिंजू हॉल से डरने लगती है। तभी होयल कॉल करके बोलता है कि बहुत दिन से इल्टे अपने घर भी नहीं गया है, इसलिए अब उसकी नाम की दूसरी प्रॉपर्टी चेक करता हूँ। फिर होयल उसकी दूसरी प्रॉपर्टी में जाके देखता है, वहाँ उसे मिनसू मिलता है। उसे वो जब वो पूछता है इल्टे के बारे में तो वो बोलता है कि यहाँ कोई नहीं आया है। बट होयल को कुछ खटकता है तो कैप्टन को बोलता है उसकी डिटेल निकाल के देने। तभी वो कार के पास आके बोलता है गाड़ी रिवर्स नहीं करना, नहीं तो पैर खराब हो जाएगा। कैप्टन मना कर देता है तो होयल वहाँ से चला जाता है। यहाँ कैप्टन को एक पुलिस वाला चलने बोलता है। फिर वो देखता है कि चेयरमैन कुछ तो ऑर्डर दे रहा है। वहाँ ये दोनों बातें करते रहते हैं, तभी हॉल आता है। सीईओ वो लोग को प्राइवेसी दे देती है। फिर हॉल बोलता है कुछ बोलना है। फिर वो बोलती है कि मैंने बहुत सोची हूँ, अभी भी टाइम है, अपनी सोल मतलब आत्मा ले लो। बट वो मना किया रहता है। हॉल बोलता है कि तुमने मुझे लोगों को मारते हुए देखी हो, इसलिए डर लग रहा है कि कहीं मैं वापस से ये सब ना कर दूँ। बट मैंने कभी मासूम को नहीं मारा हूँ, सिर्फ मॉन्स्टर को मारा हूँ, क्योंकि मैं भूला नहीं हूँ कि मैं इंसान था और हमेशा याद रखूँगा। और अगर तब भी भरोसा नहीं हो रहा है तो थोड़ा रुको, इल्टे को ढूंढ के उसके साथ चला जाऊँगा, फिर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर दोयन आके होयल को बोलता है कि लीसुक से सॉरी बोलो, वो अभी भी गुस्सा है, खाने को बाहर भी नहीं आ रही है। फिर वो बाहर भी आती है तो दोनों बात नहीं करते हैं। तभी हिंजू बोलती है कि पुलिस की गाड़ी आ रही है। पुलिस आके ये दोनों को ढूंढते हैं सारे मॉन्स्टर के मर्डर के लिए। जब तक लीसू पुलिस को बातों में फंसाती है तब तक हॉल और हिंजू दोनों पीछे के रास्ते से भाग जाते हैं। इन लोगों को यकीन हो जाता है कि पुलिस को इल्टे नहीं भेजा होगा ताकि हॉल घर से बाहर जाए और वो घर के लोगों पे अटैक कर सके। ये लोग वेट करते हैं कि जब पुलिस जाएंगी तो ये लोग घर जा सकेंगे। वहाँ घर में जब वो लोगों को कोई नहीं मिलता तो सीयू और दोयन को लेके जाते रहते हैं एज अ विटनेस, बट लीसुक चिल्लाती रहती है तो उसे भी ले जाते हैं। कैप्टन बोलता रहता है कि ये सब नहीं चलता है, बट वो उसकी नहीं सुनता। बाद में ये लोग घर आके देखते हैं कि कोई नहीं है उधर। वहाँ वो लोग को सुनसान रास्ते में ले जाते रहते हैं। जब कैप्टन पूछता है कि क्या चल रहा है ये सब, तो वो बताता है कि कोई केस नहीं था, ये तो टारगेट थे, चेयरमैन से ऑर्डर आया है। वहाँ चेयरमैन इल्टे को बोलता है कि तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया हूँ, हर बार हेल्प किया हूँ, इसलिए आने वाले इलेक्शन में हेल्प करना, और अगर नहीं करे तो तुम्हारी सच्चाई दुनिया को बता दूंगा। इल्टे गुस्से के मारे उसे काट देता है। यहाँ ये दोनों वो तीनों को फ़ोन ट्राई करते रहते हैं बट नहीं लगता। फिर हॉल होयल को कॉल करके कैप्टन से पूछना बोलता है। फिर जब होयल कैप्टन से पूछता है वो नहीं बताता, बट तभी मिनसू आके बोलता है गाड़ी रिवर्स नहीं लेना नहीं तो पेड़ खराब हो जाएगा। एंड ये होयल सुन लेता है और वो समझ जाता है और जल्दी से वहाँ जाता है। हॉल लोग भी जाते रहते हैं। तभी हिंजू को इल्टे कॉल करके बोलता है कि मैंने वो लोगों को किडनैप इसलिए किया हूँ ताकि तुम हॉल का असली चेहरा देख सको। तुम्हें मालूम है तुम उसे मारना क्यों चाहती थी? क्योंकि वो भी मेरी तरह है। फिर हॉल मोबाइल लेके उसे धमकी देता है कि किसी को कुछ मत करना। इल्टे फ़ोन रख के सीईओ के पास जाता है, पीछे से मिनसू भी आता है। इल्टे बोलता है कि अगर सीईओ को मार दोगे तो फोटो वाली आ जाएगी। वो उसे मारने जाता है। उसे बचाने के चक्कर में दोयन और लीसुक बहुत मार खाते हैं। दोयन इल्टे से भी रिक्वेस्ट करता है कि कुछ मत करने, छोड़ देना हम लोग को, बट वो नहीं सुनता। लीसुक फिर मिनसू को मारती है, वो उसे उठा के पटक देता है। तभी उसके आंग में आता है और वो बोलती है कि एक बुरी आत्मा आएगी डार्क होल में से, एक बुरी आत्मा जो अपने फादर का खून पिएगा, वो आ रहा है डार्क होल बंद करने। इल्टे ये सब सुन के गुस्सा हो जाता है, वो जाके उसको काट देता है। फिर वहाँ होयल पहुँचता है, वो हॉल लोग का वेट करता है। फिर वो देखता है कि अंदर से इल्टे निकल के चले जा रहा है। अंदर सीईओ लोग लीसू को संभालते हैं। वो बोलती है कि भाग जाओ, इससे पहले वो लोग वापस ना आ जाए, बोल के मर जाती है। फिर अंदर होयल आता है, लीसू को देख के वो शॉक हो जाता है। फिर वहाँ हॉल लोग पहुँचते देखते हैं कि होयल घायल पड़ा है, लीसू की डेथ हो गई है और सीयू और दोयन गायब है। हॉल लीसू की डेथ से बहुत दुखी रहता है। ऊपर से पुलिस लोग आके उसे अरेस्ट करने लगते हैं तो हॉल वो लोग को मार मार के पूछता है कि किधर गए हैं वो लोग। हिंजू उसे रुकने बोलती है, बट हॉल बोलता है कि अब मैं सबको मार दूंगा जो मेरी फैमिली को नुकसान पहुंचाएगा। हॉल का ये रूप देख के उसे वो वाला हॉल याद आता है और इल्टे की बात भी कि वो भी इल्टे जैसा है। हिंजू बोलती कि तुम इल्टे जैसे नहीं बन सकते हो, क्या तुम वही हॉल हो जिसे मैं जानती हूँ? क्या तुम्हें इंसान बन के नहीं रहना?
हॉल गुस्सा करता रहता है एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। क्या हॉल का अब असली रंग बाहर आ रहा है इल्टे जैसा, या फिर उसमें अभी भी इंसानियत बची है? जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड। हॉल अपनी हैवानियत दिखाता है मासूम कैप्टन पे हाथ उठा के। हिंजू उसे बहुत समझाती है कि इल्टे जैसे मत बनो, उसे शांत करवाती है। इतना बोलने पे वो होश में आ जाता है। फिर उसे मालूम होता है कि मिनसू वो दोनों को लेके गया है। वहाँ गाड़ी में सीओ और दोयन एक दूसरे को हौसला देते रहते हैं कि कुछ नहीं होगा, बस हमें कैसे भी भागना होगा इधर से। या हॉल लोग मिनसू के बारे में पता करते हैं कि कहाँ गया होगा लेके वो। फिर कैप्टन पुलिस स्टेशन से उसके बारे में डिटेल निकालता है क्योंकि होयल को खटका जो था उसे देख के। फिर मालूम होता है कि वो सीरियल किलर है जो लोगों को फुसला के मारता है, बट अभी वांटेड है। हॉल बोलता है कि अगर इधर छुप के बैठा था तो हो सकता है कि अपने घर गया हो, तो वो जाता रहता है। हिंजू बोलती है कि लीसुक का क्या, उसे ऐसी ज़मीन पे छोड़ देंगे? वो बोलता है वैसे भी मर गई है, पहले दूसरों को ढूंढते हैं। होयल बोलता है कि तुम लोग जाओ, मैं इधर रहता हूँ लीसुक के साथ। वहाँ दोयन की हालत ख़राब होती जा रही थी चोट की वजह से, बट मिनसू गाड़ी तक नहीं रोकता। फिर आगे देखता है कि एक ट्रैक्टर ख़राब पड़ा है एंड उसका ड्राइवर ठीक करना चाह रहा है। मिनसू जाता है हेल्प करने, तभी सीओ बॉटल की कांच से हाथ की रस्सी खुलवाती है दोयन से, फिर दोनों भाग जाते हैं। मिनसू से जब नहीं हो पाता तो वापस जाता रहता है। देखता है कि वो लोग गायब हो गए तो गुस्से के मारे वो ड्राइवर को मार देता है। ये लोग जान बचा के भागते हैं। दोयन की हालत बहुत ख़राब रहती है, बट सीओ कैसे कैसे उसे लेके एक जगह पे छुप जाती है। जब उसका हाथ पकड़ती है तब वो देखती है पहले का जहाँ वही दोनों bulgasal से बच रहे थे। तब सीओ उसको बोलती है कि अपने फादर को जाकर बुलाओ, वो ज़रूर आएंगे। सीओ वो सब देख के शौक रहती है। तभी वहाँ मिनसू पहुँचता है। दोयन बोलता है कि अलग-अलग रास्ते जाते हैं ताकि वो कंफ्यूज हो जाए। फिर सीओ को भेज के मिनसू को अपने पास बुलाने लगता है, बट सीओ बोलती है कि तुम्हें मेरी बहन चाहिए ना, मुझे मार दो, फिर उसे कुछ मत करो। फिर दोयन को बोलती है कि जाके हॉल और हिंजू को ढूंढो। वहाँ हॉल लोग पहुँच के देखते हैं कार, तो उधर ढूंढने लगते हैं। हॉल को ढूंढते ढूंढते दोयन घायल पड़ा मिलता है। वो, वो बेहोश की हालत में बोलता है कि सीईओ को वो लेके चला गया है। वहाँ वो सीईओ को लेके जाता रहता है, बट हिंजू को देख के खुश हो जाता है। फिर उसको मारने जाता है। हिंजू बोलती कि जब तुम लोग को मेरी ज़रूरत थी तो दूसरों को क्यों तकलीफ दी है, बोल के उसे चाकू से मारती है। बट उस हट्टे कट्टे को उस छोटे चाकू का क्या ही फर्क पड़ता, वो हिंजू को चाकू से मारने जाता है। तभी हॉल आके उसे मारता है। हॉल उसे देख के समझ जाता है कि वो भी मॉन्स्टर है पहले का, जो लोगों को मार के पेड़ पे लटकाता था।
तभी वो हॉल की आंख पे चाकू से हमला करता है, फिर उसे बहुत मारता है। बट हॉल मरने वाला कहाँ था, आग बंद होके भी उसे मारता रहता है। हिंजू उसे रोकती है कि बस करो, मर गया है। फिर वो पूछता है कि दोनसल किधर है, जो कि उसकी वाइफ का नाम रहता है, मतलब सीओ। फिर सीओ होश में आके दोयन के बारे में पूछती है, फिर लीसुक का बोल के रोने लगती है। फिर हिंजू होयल को कॉल करके बताती है कि अब दोनों सेफ है। होयल यहाँ के डिटेक्टिव को वार्निंग देता है कि यहाँ जो हुआ उसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताना, वरना अंजाम बुरा होगा। फिर लीसुक को बोलता है कि तुमने बहुत अच्छा काम की वो दोनों को बचा के, अभी आराम करो। वहाँ हिंजू हॉल की आंख पे पट्टी लगाती है। फिर दोनों जाते हैं जंगल में जहाँ उसने कैप्टन को बांधा था। हॉल उसे पूछता है इल्टे के बारे में, बट कैप्टन बोलता है मुझे नहीं मालूम, मैं तो खुद पहली बार उसे मिला हूँ। हॉल उसे मोबाइल दे के बोलता है कि इल्टे कांटेक्ट करे तो मुझे कॉल करना और होशियारी नहीं करना अगर तुम्हारी फैमिली को सुरक्षा देखना चाहते हो तो। हॉल उसका डिटेल निकाला रहता है जब उसने होयल के साथ उसे देखा था, क्योंकि 600 साल पहले उसने ही राजा को मारा था। हॉल बोलता है कि तुम मेरी फैमिली को नुकसान पहुंचाए थे, बट इस बार नहीं पहुंचाने दूंगा, बोल के उसे खोल देता है। फिर जब हिंजू उसे पूछती कि क्या बोले तुमने, तो वो बोलता है कि मैंने उसे धमकी दिया हूँ उसकी फैमिली को मारने का। वो बोलती है फिर तुम इल्टे से कैसे अलग हुए? वो बोलता है कि इल्टे को ढूंढने के लिए कुछ भी करूँगा, भले उसके जैसा बनना क्यों ना पड़े। वहाँ जंगल में इल्टे लीसू की भविष्यवाणी के बारे में सोचता रहता है। फिर दिखाता है हजार साल पहले का, जहाँ हॉल इल्टे की बॉडी में डार्क होल बनाता है, ये बोल के कि अभी के लिए तुम्हारी आत्मा ले रहा हूँ ताकि मैं इंसान बन के मरूँ। अगली बार जब मेरा जन्म होगा इस हाथ के चोट के निशान के साथ तो मुझे ढूंढ के bulgasal बना देना, और अगर ऐसा नहीं करोगे तो डार्क होल कभी बंद नहीं होगा और हमेशा दर्द में रहोगे, बोल के चला जाता है। तब से इल्टे डार्क होल की वजह से दर्द में है। यहाँ हिंजू लोग घर आ जाते हैं। दोयन बहुत ही दुखी रहता है लीसू की डेथ की वजह से कि सुबह तक तो सब ठीक था, फिर अचानक क्यों हो गया ऐसा। फिर सीओ और हिंजू बात करते हैं। वो, वो लोग को लगता है कि हॉल भी बहुत दुखी होगा लीसू का देख के, बट दिखा नहीं रहा है। सीओ बोलती कि तुम हॉल को देखो, मैं दोयन के साथ रहती हूँ। फिर हिंजू हॉल के पास जाती है और बोलती है लीसू का फनरल रखेंगे, बट वो बोलता है कि हमारे पास टाइम नहीं है जो मरे हैं उनके बारे में सोचने के लिए। वैसे भी वो मेरी फैमिली नहीं थी, मैं उसको इसलिए पास रखा था क्योंकि वही शमन ने 600 साल पहले गांव वालों को मुझे मारने बोली थी। हिंजू बोलती कि अपने आप से झूठ मत बोलो, नहीं तो बाद में पछतावा होगा। बट वो बोलता है सच बोल रहा हूँ, मैं bulgasal बनना चाहता था, इसलिए मैंने इल्टे को हजार साल पहले बोला मुझे bulgasal बनाने के लिए। हम दोनों एक ही साइड में थे उस वक्त। तुम दोयन और सीओ को लेकर यहाँ से चले जाओ क्योंकि थक गया हूँ तुम लोग की रक्षा करते करते। वो हिंजू की बात ज़रा सा नहीं सुनता और बोलता है मैं यहीं रह के इल्टे को मारूंगा, इसलिए तुम लोग जाओ।
फिर हिंजू ना चाहते हुए भी दोयन और सीयू को लेके निकल जाती है। फिर होयल हॉल को कॉल करके बोलता है कि लीसुक का केस संभाल लिया हूँ झूठ बोल के, अभी घर आता हूँ। हॉल उसे बोलता है कि यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं है, बोल के रख देता है। हॉल सबको अपने आप से दूर कर देता है। वहाँ होयल को कैप्टन कॉल करके बोलता है कि हेल्प करने, तो वो वहाँ जाता है उसे मिलने, बट कैप्टन की जगह उधर इल्टे पहुँचता है। उसे देख के होयल पूछता है कैप्टन किधर है, क्या तुमने उसे भी मार दिया? वो बोलता है नहीं नहीं, मैं बिना वजह नहीं मारता, लिसुक को तो इसलिए मारा ताकि हॉल को भड़का सकूं। ये सुन के होयल डंडा उठा के उसे मारने जाता है। तभी वो बोलता है कि तुम्हारे फादर लोगों को जहर दे के मारते थे ना, वो इंसान नहीं थे। मॉन्स्टर के बारे में तो पता ही होगा, और ये भी पता होगा कि मॉन्स्टर को कौन मारता है। होयल समझ जाता है कि उसके फादर एंड उसकी बहन को मारने वाला इल्टे नहीं हॉल है। होयल ये सब सुन के शॉक हो जाता है। इल्टे बोलता है कि पता है उसने तुम्हारे फादर के साथ साथ तुम्हारी बहन को क्यों मारने छोड़ दिया? क्योंकि उसे फ़र्क नहीं पड़ता, बस उसे अपनी फैमिली का बदला लेना रहता है, हजार साल पहले भी और अभी भी, बोल के चला जाता है कैप्टन के पास। वो बोलता है कि होयल को तकलीफ नहीं दोगे ना? इल्टे बोलते हैं नहीं दूंगा, बल्कि वो मेरे ही साइड हो जाएगा एंड हॉल अकेला छूट जाएगा पहले की तरह। वहाँ ये लोग जाते रहते हैं। दोयन जब पूछता है कि हॉल कब आएगा, तब हिंजू वो लोग को सब बताती है और बोलती है कि अब मुझे भी नहीं पता हॉल कौन है। फिर वो हॉल की बातें सोचती रहती है कि उसने ही इल्टे को बोला था bulgasal बनाने। फिर सोचती है कि हॉल उसे बताया था कि उसे अकेले रहने की आदत हो गई है, बचपन में उसके फादर ने उसे छोड़ दिया, फिर जब bulgasal बना तब भी अकेला था। वहाँ हॉल लीसू को इतना याद करता है कि उसके साथ बिताए पल याद करता रहता है कि कैसे वो हर छोटी बात पे उसे चिल्लाती थी, कैसे जब भी वो दुखी थी तो हॉल ने कभी उसको झूठा दिलासा तक नहीं दिया। फिर लीसू का बचपन जब उसे बोलता है कि मुझे अनाथ आश्रम में नहीं रहना, क्या मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, एक तुम ही हो जो मुझे फैमिली जैसे लगते हो। बट हॉल चिल्ला के बोलता है कि तुम क्यों बार बार आ रही हो, तुम तो मेरी फैमिली भी नहीं हो, तुम तो मुझे मरवाना चाह रही थी 600 साल पहले, फिर अभी क्यों? जो दर्द लीसू के लिए बयान नहीं कर पा रहा था वो उसे अंदर ही अंदर खाया जा रहा था। फिर वो चाकू निकाल के खुद को तकलीफ देने जाता है, तभी उसे हिंजू आके रोकती है। वो बोलती कि क्या कर रहे हो, हमारे साथ चलो। तब हॉल अपना सारा दर्द बाहर निकालता है कि लीसुक हमेशा मेरे साथ रहना चाहती थी, बट उसे रहने नहीं दिया। वो मेरी बेटी जैसी थी और मेरी बेटी मर गई है, मैं चाह के भी रो नहीं पा रहा हूँ, इसलिए सीने का ये बोझ हल्का करना है। हिंजू उसे हग करके बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी ये दर्द कम करने में, मैं तुम्हें और तुम्हारी फैमिली को भी बचाऊंगी इल्टे से, इसलिए चलो मेरे साथ। हॉल को अब थोड़ा अच्छा लगता है एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।
अब आगे देखते हैं कि हॉल लीसुक का बदला इल्टे से कैसे लेता है एंड होयल अब किस तरफ रहेगा सच सुनने के बाद। जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड।
कहते हिंजू हॉल को अपने साथ ले जाती है। फिर से वो लोग नए वाले घर जाते हैं। वहाँ जब दोयन को लीसुक का कपड़ा मिलता है तो दोनों उदास हो जाते हैं। फिर सीयू उसे समझाती है कि अभी हार नहीं मान सकते हैं, हिम्मत से काम लेना होगा। वहाँ हिंजू हॉल की आँख की मरहम पट्टी करती है। हॉल जब पूछता है कि वापस क्यों आई, मुझे वहीं छोड़ देती, प-, पता है ना मैं इल्टे के साइड था पहले। वो बोलती मुझे मालूम है, मैंने मेमोरी में देखी हूँ, बट अब फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तुम्हें चाह के भी छोड़ नहीं पाई। फिर हॉल उसे पहाड़ दिखाता है जहाँ 600 साल पहले गांववासी रहते थे। वो बोलता है कि यही पहाड़ से सब शुरू हुआ था और यही पहाड़ में मैं bulgasal बना था। तुम्हें यह सब बताना था और आखिरी बार खुद भी आना था यहाँ। वो हिंजू को ये पहाड़ दिखाता है ताकि उसे सब याद आ जाए और वो भी नफरत करने लगे हॉल से और उसे ना रोके इल्टे के साथ मरने से। हॉल अब पूरा फैसला ले लेता है इल्टे के साथ मरने का। हिंजू उसे समझाती है और बोलती कि मेरी फैमिली के बाद सिर्फ तुम पे भरोसा की हूँ, जब तुम पास नहीं होते तो अधूरा जैसा लगता है, अब तुम अपनी फैमिली को भी नहीं खो सकते हो। सीयू और दोयन ही तुम्हारे वाइफ और बेटे थे ना पहले। वो बोलता हाँ, इसलिए इल्टे को मारने का और मन कर रहा है क्योंकि वो लोग को वापस नहीं खो सकता, इसलिए अगर मैं चला जाऊंगा तो उनका ख्याल रखना। फिर वो लोग घर में जाते हैं, सब खाते रहते हैं। हॉल होयल को कॉल करता है बट होयल अभी भी वही सोचता है कि उसने ही उसकी बहन और फादर को मारा है, इसलिए वो नहीं उठाता। फिर पुलिस स्टेशन जाता है, कैप्टन से जाके पूछता है इल्टे के बारे में, बट वो नहीं बताता। यहाँ ये लोग शॉपिंग करते हैं। फिर दोयन फोटो प्रिंट करवाता है जो वो लोग बारबेक्यू करते टाइम लिए थे। वो दुकान के ओनर वही गांव वाला रहता है जो पहले हॉल को मारने वाला था। फिर वो दूसरे गांव वालों को भी वहाँ देखता है। फिर दोयन स्कूल के बच्चों को गौर से देख रहा था तो हॉल उसे बोलता है कि ये सब जब ख़त्म हो जाएगा तो स्कूल जाना। वो पूछता है कि क्या तुम्हारे घर से जा सकता हूँ? हॉल को लीसुक की बात याद आती है तो उसे बोलता है कि हाँ ज़रूर, हम सब साथ में रहेंगे ना। फिर वो लोग घर जाते हैं, सीयू वो लोग की हेल्प करती है। ये तीनों को साथ में देख के हिंजू को बहुत खुशी होती है। वहाँ होयल रात भर पीता रहता है। फिर उसके पास कैप्टन आके उसे बताता है कि कमिश्नर बहुत दिन से गायब है, उनने ही ऑर्डर दिए थे हॉल के घर जाने का, तो हो सकता है कि उनको इल्टे नहीं मारा हो। वो होयल को गन देता है ताकि वो इल्टे को ख़त्म कर सके, क्योंकि उसे डर रहता है कि कहीं उसके भी इस्तेमाल करके इल्टे उसे भी ना मार दे। यहाँ ये दोनों पहाड़ जाते हैं। हॉल चाहता है कि पहाड़ देख के हिंजू को कुछ याद आए, बट हिंजू चाहती है कि सब चीज़ को वापस पहले जैसे करना। वो हॉल को बोलती है आत्मा लेके अपनी फैमिली को खुद संभालो, मेरे पे थोपो मत, मैं शुरू से bulgasal थी वही बन जाऊंगी। बट हॉल तैयार नहीं रहता है तो उसे वो धमकी देती है कि अगर अभी मैं मर गई तो मेरी जान बचाने के लिए तुम्हें मुझे bulgasal बनाना ही होगा आत्मा लेके। बट हॉल उसे रोकता है और बोलता है कि मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता क्योंकि पूरी ज़िंदगी भर मैंने सिर्फ तुम्हारे बारे में ही सोचा हूँ।
जब बचपन में तुम गांव वालों से बचाई थी तब एंड तब भी जब तुमने मेरी आत्मा लेके मुझे bulgasal बनाई। बदला के लिए 600 साल तक सिर्फ तुम्हारे बारे में ही सोचा था, बट अब सच पता चल गया है, इसलिए अब किसी को मारने का मन नहीं है। उसे समझा के घर पे पट्टी लगाता है। सीओ ये देख के पूछती है तो ये लोग पूरा बताते हैं। सीओ पूरा भड़क जाती है कि, कि लीसुक के बाद सीख नहीं लिया हो क्या, उसको मारने से पहले कोई और रास्ता निकालो ताकि सब जी सके। तभी वहाँ होयल आता है, वो बताता है ये दोनों को कि इल्टे जंगल में है जहाँ कुआं है। हॉल बोलता है कि इल्टे चाल चल रहा है, कैसे भी करके उसे कुएं में डालना ही होगा। तभी दोयन आता है वो लोगों को खाने पे बुलाने के लिए। सब खाने पे बैठते हैं तो सीयू बोलती है कि मैं लीसू का सारा काम करूंगी, हॉल को डिलीवरी दूंगी और उस कुएं की सुरक्षा भी करूंगी जिसमें इल्टे रहेगा। मेरा बेबी आने वाला है तो मुझे हिंजू की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए प्लीज़ खुद को इल्टे के साथ मारने का प्लान मत बनाओ। फिर दोयन भी बोलता है तो वो लोग बोलते हैं कि ठीक है, हम लोग कुछ रास्ता निकालते हैं जिससे हम सब जिंदा रहे। फिर हॉल जो खाना नहीं खाता था वो सबके साथ खाना खाता है, क्योंकि ऐसे मौके फ्यूचर में और भी जो मिलेंगे। फिर वो लोग सब निकलते हैं। सीयू होयल को बोलती कि ज़रा ये दोनों पे नज़र रखना, ये दोनों कुछ करना बैठे, और आप तीनों वापस आइएगा, आते टाइम हेयर कलर लाइएगा ताकि आपको जवान बना सकूँ। फिर दोयन उसे वो फोटो भी देता है। वहाँ ये दोनों जंगल में पहुँचते हैं। हॉल दिंगजू को बोलता है कि इल्टे को कुएं में बंद करने के बाद मुझे इंसान बनना है ताकि इंसान जैसा रहूं, बुढ़ा हूं और अपने बेटे से पहले मरूं। वो बोलती कि हाँ चलेगा, अगर bulgasal बनूंगी तो ताकतवर भी बन जाऊंगी, फिर सीयू और दोयन की सुरक्षा भी कर सकती हूँ और तुम्हें ढूंढने आऊंगी तुम्हारे अगले जन्म में। वो बोलता ठीक है चलो आज ना मर के साथ में वापस जाते हैं। फिर वो लोग कुएं के पास जाते रहते हैं। हिंजू होयल को समझाती कि, कि अगर हॉल का दिल घायल रहा तो इल्टे के दिल पे गोली नहीं चलाना, नहीं तो हॉल भी मर जाएगा। वो बोलता मतलब दो bulgasal के दिल पे मारेंगे तो दोनों मर जाएंगे ना, ठीक है। वहाँ अंदर कुएं के पास इल्ट इंतजार करता है। यहाँ बाहर हॉल समझाता है वो लोग को कि मैं अं-, कि मैं अंदर इल्टे के साथ लड़ के उसे बाहर बुलाऊंगा। तभी होयल उसको गोली मारेगा और इंजू उसे इंजेक्शन देगी जो उसकी सिक्योरिटी लेके घूमती थी, ताकि इल्टे पूरा कमज़ोर हो जाए, फिर उसे कुएं में डाल सकते हैं। हॉल फिर से होयल को बोलता है कि इल्टे को फटाक से गोली मारना बट उसके दिल पे नहीं मारना। फिर वो अंदर जाता है। इल्टे बोलता है कि अब बाजी पलट गई है, पहले तुम्हें मुझे डालना था कुएं में, अब मैं तुम्हें डालूंगा। क्या बात है, पहले से चेंज लग रहे हो, मालूम है यहाँ आके मरोगे तब भी आ गए, क्या मेरे से लड़ने का इतना शौक है? हॉल बोलता लड़ने नहीं बात करने आया हूँ, सॉरी जो भी तुमने बोले थे वो सब सही था, तुमने मेरी फैमिली को मारा ताकि मैं bulgasal बन सकूँ, जो कि मैंने ही बोला था बनाने, बट बट मैं बस तुम्हें कोसता रह गया, इसलिए सॉरी। उसे बाद में फंसाता है, फिर चाकू से हमला करता है। अब इल्टे भी पलटवार करता है। इल्टे उसे चाकू से मारता है और उसे काटता भी है और, और उसे बोलता है पता भी है मैंने तुम्हें हजार साल पहले बचाया था।
फिर तुम क्यों कर रहे हो ऐसा? अब बस हुआ, थक गया हूँ ये लड़ाई से। अब तुम्हें कुएं में डाल दूंगा, फिर जिंदगी भर के लिए पछताना तुमने मुझे धोखा दे के वो हिंजू का साथ दिए थे। रुको, उसे तुम्हारे सामने ही मारता हूँ। वो बाहर जाता है हिंजू के पास, तभी साइड से होयल उस पर गोली चलाता रहता है और फिर उसके दिल पे भी गोली मारता है। हिंजू बोलती कि क्या कर रहे हो, दिल पे क्यों मार रहे हो? वो बोलता है कि दोनों bulgasal को मारना होगा। फिर वो जाके हॉल पे निशाना लगाता है, बट हिंजू उसके सामने रहती है और बोलती है कि हॉल को क्यों मार रहे हो, उसने कितनी बार हमारी जान बचाया है। होयल भी याद करता है कि कैसे हॉल ने उसकी जान बचाया था तो वो गोली नहीं चलाता, बट तभी दोनों के नाक से खून निकलता है। इल्टे ने अभी अभी हॉल का खून पिया था इसलिए वो जल्दी ठीक हो गया था। फिर जल्दी से हिंजू जाती है उसे इंजेक्शन देने, बट इल्टे उसे रोकता है। तभी होयल उस पर गन चलाता है और हिंजू को बोलता है भागने, बट इल्टे अपनी बाप को चाकू से मारता है और रोते हुए बोलता है कि कोई रास्ता नहीं छोड़े आपने। हिंजू रोते रोते वहां से भाग जाती है। इल्टे होयल को मारने के बाद हॉल को कुएं में फेंक देता है। पीछे से उसे होयल पकड़ के बोलता है कि तुम हिंजू के पीछे नहीं जा सकते। वो बोलते है बस हुआ, हर बार बीच में क्यों आ जाते हो, हजार साल पहले भी, छह सौ साल पहले भी और अभी भी, बस हुआ, अभी आराम करो। फिर वो जाता है हिंजू के पीछे। वहाँ हिंजू सोचती है कि ऐसे मैं अकेले नहीं जा सकती, मुझे इल्टे को मारना होगा और सबको साथ में लेके जाना होगा। वहाँ इल्टे उसे ढूंढ लेता है। यहाँ होयल हॉल को बोलता है कि तुमने मेरे फादर को मारे क्योंकि वो मॉन्स्टर था, बट मेरी बहन को वहाँ ऐसे क्यों छोड़ दिए, तुम उसे बचा सकते थे ना। मैंने ज़िंदगी भर बदला लेने का सोचा बट अब ले नहीं पाया। इल्टे हिंजू के पीछे भागा है, हमें उसे बचाना होगा। तुम अगर मेरा खून पियोगे तो लड़ सकते हो उससे, मैं वैसे भी मरने वाला हूँ। सीओ को बोलना कि अगली बार मेरा बाल कलर कर देगी। अब जो वादा होयल ने हॉल से करवाया था 600 साल पहले, अब वो खुद ही तोड़वाता है। वहाँ इल्टे हिंजू के पास बढ़ता रहता है। यहाँ हॉल होयल का खून पीता है। तभी वहाँ इल्टे के डार्क होल में से भी खून निकलने लगता है। लिसु की भविष्यवाणी सच हो रही थी कि एक बुरी आत्मा जो अपने बाप का खून पिएगा वो आ रहा है डार्क होल बंद करने। अब हॉल वो bulgasal बन गया है जो इंसान का खून पिया है। फिर दिखाता है हजार साल पहले का, जहां उस टाइम के हॉल bulgasal को होयल, सीयू और दोयन तीनों चाकू से हमला करते हैं। वो हॉल bulgasal इससे पहले कुछ करता वो हिंजो खुद के दिल पे चाकू से मारती है और बोलती है कि नफरत करती हूँ तुमसे। हॉल बोलता रहता है कि ऐसे मैं नहीं मर सकता हूँ, मैं वापस आऊँगा और जो लोग ने मुझे मारा है उसका खून पीऊँगा। और हिंजू को बोलता है कि मैं तुम्हें भी ढूंढूंगा क्योंकि तुम मेरी हो। एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। सो लास्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होता है हॉल, इल्टे और हिंजू के साथ। क्या दोनों bulgasal मर जाएंगे या फिर हॉल अब इंसान का खून पी के इल्टे के साथ रहेगा। जानने के लिए शुरुआत होती है हजार साल पहले से, जिधर हम देखते हैं कि एक पेरेंट्स अपने बच्चों को गुफा में भेज देते हैं उनकी सुरक्षा के लिए, बट एक सैनिक उस बच्चे को ढूंढ के मारने जाता है। तभी bulgasal हिंजू वो लोग को बचाती है। वो छोटे बच्चे को हंसता हुआ देखती है तो उसे अच्छा लगता है।
फिर हॉल आता है तो वो बच्चे उसे डर के छुपती रहती है। फिर हिंजू वो बच्चों को एक घर में भेजती है जिसमें लिसुक रहती है। लिसुक वो दोनों बच्चों को अंदर ले लेती है। वो बच्चों से हिंजू इतना अटैच हो जाती है कि वो लोग को दूर से देखती रहती है। फिर दिखाता है पाँच साल बाद का, जहाँ वो छोटी लड़की और कोई नहीं छोटी सीयू रहती है। वो अपने भाई और लिसुक के साथ जंगल में काम करती रहती है। तभी एक मॉन्स्टर आता है जो इंसान को खाता है। वो उसके भाई को पकड़ के ले जाता रहता है। फिर वो जब हिंजू को देखता है तो वो भाग जाता है। वो छोटा बच्चा हिंजू को थैंक यू की जगह छोटा सा फूल देता है। हिंजू के लिए तो ये सब नया रहता है तो उसे अच्छा लगता है। फिर वो खांसता है तो सीयू बताती है कि बचपन से ही वो खांस रहा है, ठीक ही नहीं होता, बोल के चली जाती है। फिर हॉल हिंजू को बोलता है कि तुम उसे अपने बच्चों जैसा समझती हो ना, मुझे डर है कि तुम मुझे छोड़ के चली जाओगी। वो बोलती कि तुम्हें छोड़ के कैसे जाऊंगी, क्योंकि इस धरती में हम दो ही bulgasal जो हैं। फिर आधी रात में हॉल उठ के देखता है कि हिंजू गायब है। वहाँ हिंजू वो छोटे बच्चे के लिए जड़ी बूटी जाके वो लोग के घर के दरवाजे पर रख के जाती रहती है, बट सी उसे देख लेती है और उसे याद भी आ जाता है कि हिंजू ने ही उसकी गुफा में मदद की थी। फिर लीसुक आती है तो उसे जाने बोलती है क्योंकि उसे लगता है कि वो bulgasal होगी। बट फिर सीयू सब बताती है कि वो मॉन्स्टर नहीं है, उनने ही हमारी मदद किए थे। हिंजू bulgasal जो रहती है वो बोल नहीं सकती थी, सिर्फ दूसरे bulgasal से मन में बात कर सकते थे, इसलिए वो वो लोग को कुछ बता नहीं पाती। लीसू को लगता है कि हिंजू जंगल में अकेले रहती है और सीयू भी उसे बोलती है कि हमारे साथ रहो ना, तो हिंजू वो लोग के साथ रहने को तैयार हो जाती है। वहाँ हॉल बहुत गुस्सा में रहता है कि हिंजू उस इंसान के लिए उसे छोड़ के चली गई। या हिंजू वो दोनों बच्चों का ख्याल रखती है, वो बस ये दोनों बच्चों को अपनी आंखों के सामने बड़ा होते हुए देखना चाहती थी। फिर वो चली जाती हॉल के पास, बट वहाँ हॉल अकेले गुफा में हिंजू का इंतज़ार करते करते दस साल बीत जाता है। फिर हमें मालूम होता है कि वो दोनों बच्चा सीयू और दोयन है। फिर हिंजू वो लोग के साथ जाती है जंगल में काम करने। ये लोग जब पेड़ देखते रहते हैं तभी कुछ आवाज़ सुनते हैं, जाके देखते हैं कि एक आदमी दूसरे आदमी को पत्थर से मार रहा है एंड वो आदमी और कोई नहीं इल्टे रहता है। वो जब आवाज़ सुनता है तो दोयन को तीर से मारता है, फिर दोनों को चाकू से मारने जाता है तो हिंजू उसे bulgasal बन के रोकती है। फिर वो लोग दोयन की मरहम पट्टी करते हैं तो लीसुक सीओ को बोलती कि हिंजू भले रक्षा करती है हमारी फैमिली की, बट वो इंसान नहीं है पक्का, एटलीस्ट हमारी भलाई के लिए वापस चले जाना चाहिए उसे। बेचारी हिंजू बाहर से सब सुनती है। वहाँ इल्टे अपने फादर जो कि होयल रहता है उनको बात करते हुए सुनता है कि इल्टे बीमार रहता है, इसलिए वो अपने दूसरे बेटे को ज़्यादा पसंद करते हैं जिसे इल्टे ने जंगल में मारा था। फिर उसकी वाइफ से खबर मिलती है कि दूसरे बेटे शिकार करके वापस नहीं आया है, तो वो अपने आदमियों को भेजता है।
जंगल में ढूंढने के लिए। यहाँ सीयू हिंजू का हाथ पकड़ के बोलती कि पता था तुम bulgasal हो, क्योंकि वो उसकी मेमोरी पढ़ नहीं पाती, क्योंकि bulgasal में आत्मा जो नहीं होती। बट वो बोलती है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम bulgasal हो या कोई मॉन्स्टर, तुमने हमें बचाई थी और अभी परिवार हो। फिर उसे प्रॉमिस भी लेती कि कभी कोई इंसान को तकलीफ नहीं पहुंचाना। वहाँ होयल अपने दूसरे बेटे की लाश देखता है, वो पूछता है कि ये किसने किया। तब इल्टे बोलता है कि ये bulgasal ने किया है, मैंने खुद अपने आंखों से देखा हूँ जंगल में और मुझे पता है कि कहाँ है वो। फिर होयल अपने आदमियों के साथ इस घर में हमला करता है। वो फिर कंफर्म करने के लिए हिंजू का हाथ काटता है, बट वो जल्दी ही ठीक हो जाता है तो सारे गांव वाले भी शौक हो जाते हैं। होयल फिर उसे चाकू से मारता है। हिंजू चाहती तो एक पंच में होयल को सुला देती, बट सी उसे किया हुआ वादा वो निभाती है। होयल और कैप्टन दोनों हिंजू को चाकू से मारते रहते हैं, बट वो कहाँ मरती। तो वो बोलता है कि इसका सर कलंक करके ज़मीन में गाड़ देते हैं। फिर फिर वो घर को भी आग लगाने का हुक्म देता है और हिंजू का सर काटने जाता है, बट तभी सबके नाक से खून बहने लगता है। सब कमज़ोर हो जाते हैं, हिंजू बेहोश हो जाती है। फिर जब आँख खोलती है तो देखती है कि लीसू के लिए दोनों रो रहे हैं। दोयन सीयू की गर्दन का चोट संभालता है। वो सब देख के हिंजू bulgasal को भी रोना आ जाता है। फिर वो देखती है कि हॉल पूरे गांव वालों को मार डेविल वाला स्माइल दे रहा है। तो हिंजू गुस्से में उसे चाकू से मारती है जो उसके हाथ में लगता है। वो पूछती है कि तुमने क्यों मारे सबको? वो बोलते हैं कि ये बेवकूफ़ इंसान तुम्हें तकलीफ पहुंचा रहे थे, अब सब खत्म हो गया, इसलिए चलो मेरे साथ। बट वो अपने कदम पीछे ले लेती है। तभी होयल, सीयू और दोयन तीनों उसे चाकू से मारते हैं। वो गुस्सा हो जाता है कि तुम जैसे इंसान की हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की, इसलिए वो श्राप देता है। होयल को श्राप देता है कि जिस हाथ से मुझे मारे हो वो टूट जाएगा। दोयन को देता है कि कभी अपनी आंख से देख नहीं पाओगे। सीयू को देता है कि कभी बच्चे को जन्म नहीं दे पाओगी। वो बोलता है कि अब तुम तीनों को मार दूंगा, तुम जब फिर से जन्म लोगे तो फिर से ढूंढ के मारूंगा, और ये श्राप तब तक नहीं खत्म होगा जब तक मैं मर न जाऊं। फिर वो इससे पहले वो लोग को और मारता, हिंजू अपने दिल पे ही चाकू से मारती है और बोलती है कि नफरत करती हूँ तुमसे। तो वो बोलता है कि क्या की तुमने, मैं ऐसे नहीं मर सकता, मैं वापस ज़रूर आऊँगा और सबका बदला भी लूँगा और तुम्हें भी ढूंढूंगा क्योंकि तुम मेरी हो। फिर थोड़े देर बाद इल्टे वहाँ पहुँचता है। वो देखता है कि हॉल इतना घायल होने के बाद भी जिंदा है, तो उससे पूछता है क्या मैं तुम्हारे जैसा बन सकता हूँ। होयल उसको चिल्लाता रहता है और बोलता है कि उसके पास मत जाओ, बट वो उसे अपने साथ ले जाता है। उसके बाद तो पता ही है हॉल इल्टे की बॉडी में डार्क होल बनाता है ताकि वो इंसान के रूप में ही सही जिंदा रह सके।
लास्ट एपिसोड में देखे थे कि हॉल होयल का खून पी के ताकत वापस ले लेता है, इसलिए इल्टे कमज़ोर हो जाता है। तभी हिंजू उसे इंजेक्शन देती है और कुएं के पास देखती है कि होयल मर गया है, तो वो बहुत रोती है। वो उनको अकेला छोड़ के भाग गई थी, इसलिए सॉरी भी उनको बोलती है। फिर वो उनको बोलती है कि अभी काम पूरा करके आती हूँ। वहाँ हॉल वही गुफा में जाता है जहाँ वो हजार साल पहले रहता था। वहाँ इल्टे उसका इंतजार करता रहता है। वो हॉल को बताता है कि bulgasal बनने के बाद वो गुफा में आया था, बट हिंजू उसे अंदर आने नहीं देती। वो कई साल हॉल का इंतजार करती है, बट उसे खुश होने को भी नहीं बोलती है, क्योंकि वो बस इंतज़ार इसलिए करती है ताकि वो तुम्हें वापस मार सके, क्योंकि उसे डर रहता है कि कहीं तुम वापस दोयन और सीयू को ना मार दो। तुम्हें तो मेरा शुक्र अदा करना चाहिए क्योंकि मैंने तुम्हें उसे बचाया हूँ। उसके चेहरे पे लगा हुआ खून देख के हॉल उसे पूछता है कि किसका खून है। वो बताता है कि गुफा में आते टाइम उसने लोगों का खून पिया था। अब वो अपना खून बहाता है ताकि हॉल उसका खून पी के उसके जैसा ही बन जाए। bulgasal जब एक इंसान का खून पी लेता है तो उसे लत लग जाती है। उसी बात का फायदा उठाता है। वो हॉल को बोलता है कि मेरा खून पी के हजार साल पहले जैसा हॉल बन जाओ, जो अकेले पूरे गांव को तबाह किया था। चलो पहले जैसे bulgasal बन जाओ और ये डार्क होल से छुटकारा दिला दो। बट हॉल बोलता है कि कभी वो bulgasal नहीं बनूंगा जो तुम बनाना चाहते हो, मुझे इंसान बन के ही रहना है। वो बोलता है ऐसा है तो फिर मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, और उसे मारता है। बट तभी पीछे से हिंजू उस पर हमला करती है। वो हिंजू को मार के बोलता है तुम भी तो हॉल को मारना चाहती थी, फिर अभी दिखावा क्यों कर रही हो उसे बचाने का? मैंने बोला था ना हम दोनों एक जैसे हैं। वो बोलती है कि हॉल तुम्हारे जैसा नहीं है, वो अलग है। इल्टे बोलता है कि अगर तुम नहीं होती तो हॉल मेरा होता था, मुझे तुम लोग को मिलने ही नहीं देना चाहिए था। बोल के उसको नाखून से मारता है और काटने जाता है, बट तभी हॉल उठ के उसे काटता है और उसका सारा खून ले लेता है। फिर उसके दिल पे चाकू से हमला करता है। अब वो पूरा कमज़ोर हो जाता है। हिंजू उसे वापस इंजेक्शन दे देती है ताकि वो हिल ना सके और हॉल को बोलती है कि आखिरकार हमने कर दी है, चलो इसको कुएं में बंद करें। बट हॉल वहाँ से चला जाता है। इल्टे बोलता है कि अब उसने खून पी लिया है, इसलिए अब वो पहले जैसा हॉल कभी नहीं बन सकता। हिंजू उसे ढूंढते हुए जंगल में जाती है। तब हॉल अपने दिल को चाकू से मारता है। हिंजू बोलती है ये क्या किया तुमने, जल्दी मेरी आत्मा ले लो। बट वो बोलता है कि बहुत देर हो गई है, अब मैं वापस पहले जैसा नहीं रह सकता और जब तक मैं जिंदा रहूंगा तब तक दोयन और सीयू पे शराब भी रहेगा। मुझे माफ़ कर देना जो मैंने हज़ार साल पहले किया था। मैं बस गुस्सा था क्योंकि मुझे लगा था कि तुम मुझे छोड़ के चली गई हो। बट अगर मैं अभी चला जाऊंगा तो सीयू, दोयन, लिसुक और होयल अपने अगले जन्म में ठीक रहेंगे। वो बोलती कि मैं तुम्हें ढूंढती रहूंगी, इसलिए अगले जन्म ज़रूर लेना और मुझे याद रखना। तभी वो खाक बन के उड़ जाता है।
फिर कुछ देर बाद हिंजू सीईओ को कॉल करके बुलाती है। वो लोग जंगल पहुंचते हैं। फिर जब सब कुछ सुनते हैं तो वो लोग सब रोने लगते हैं। फिर घर जाते टाइम हिंजू की हालत ख़राब हो जाती है और वो अपनी चोट के बारे में भी किसी को नहीं बताई रहती है। तो फिर वो सीयू का हाथ पकड़ के उसे सब दिखाती है, श्राप सब के बारे में और होयल किधर है वो भी। फिर उसे बोलती है कि बड़ी फैमिली बनाना और अच्छे से जीना, बोल के अपना दम तोड़ देती है। उसके बाद सीयू और दोयन अकेले पड़ जाते हैं। वो लोग पुराने वाले घर चले जाते हैं। दोयन बोलता है कि इस घर में रह के वो दोनों का इंतज़ार करते हैं, वो दोनों ज़रूर दूसरा जन्म लेके आएंगे। फिर दिखाता है आठ महीने बाद का, जहां सीयू का बच्चा जन्म ले लिया है। दोयन फिर से स्कूल जाने लगता है। फिर छः साल बाद सीयू अपनी छोटी सी बच्ची के पीछे भागती रहती है। फिर दस साल बाद दोयन बताता है कि उसको शादी करनी है। फिर ऐसे ही साल बीतते बीतते सीयू और दोयन की बड़ी फैमिली हो जाती है। फिर पचास साल बाद सीयू को गुड न्यूज़ मिलती है कि हिंजू मिल गई है, मतलब उसका पुनर्जन्म हुआ है। वहाँ दिखाता है कि हिंजू को कोई एक लेटर में वो घर की फ़ोटो भेजता है। वो देख के उसके आंसू निकल जाते हैं। फोटो के पीछे एड्रेस होता है तो वो वहाँ जाके देखती है। फिर वो उधर हॉल को देखती है तो डर के भागने लगती है। जाते जाते वो प्लांट से टकराती है तो हॉल उसे बचाता है। उसी चक्कर में उसका हाथ कट जाता है तो हिंजू फर्स्ट एड बॉक्स लेती है। फिर उसके पास जाती है तो हॉल पूछता है क्या हम पहले मिल चुके हैं। वो लोग को एक दूसरे पहचाने पहचाने जो लगते हैं। फिर यही ड्रामा ख़त्म हो जाता है। ये एंडिंग देख के बोल सकते हैं कि ये ना तो ये हैप्पी एंडिंग थी और ना ही सैड। सो कैसा लगा आपको bulgasal के बदला का सफ़र, कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग थ्रिलर से भरा ड्रामा देखने के लिए drama shot thriller को Subscribe ज़रूर करें और बेल ज़रूर बजाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ड्रामा में, जब तक के लिए बाय, टेक केयर।